वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं वेर शुकला आपका दोस्ट इजुकेटर गाइड और मिंटर हाजीर हुआ आपके साथ इंडिया के लार्जेस इन्वेटिव लेंडिंग प्रेटफॉर्म अनकेडमी के साथ इससे पहले कि हम अपनी क्लास शुरू करें हूं क्लास से जुड़े विशयर विशयर से जुड़े टॉपिक की तरफ चले चंद बाते हैं जसा कि हर क्लास की शुरुवात में हम अगेटमी से रेलेटेट करते हैं तो आज की घ्लास की हम यहीं सब्स्रूरू करेंगे अनकेडमी क्रैक यूपी प्सी अन्यूपी ज्यूपी प्रेश् एक्जाम औरिएंटेट थो स्ट्रेटिक अनल्सिस आई विल हेल्प स्टुडेंट्स अचीव दियर गोल्स डाउनलोड दानकेडमी एप नाउन यूज पूट टू अनलोड करके पूर्ड करते हुए आप फ्री प्लाइन को अनलोड कर सकते हैं न सिर्फ फ्री प्लाइन को बल उसे एक्जाम को सेलेक्ट करें जिसकी तैयारी करना चाहते हैं उससब्सक्राइब करें और जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं आपके सपने हमारे हो जाते हैं और फिर आथ आप हमारे साथ यात्रा आगे जारी रख सकेंगे इस वक्त अनकेडमी प्लेटफॉर्म पर नियू अनॉंस्मेंट की गई है यूपी प्यसी और यूपी ट्रिपल सी के लिहाज से इसके तहट अगर आप 24 मंस का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो आपको थ्री मंस का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट दिया रहा है और अ प्लेटफॉर्म पर फत्य यूपी प्यसी सीशक से स्कॉलर्शिप टेस्ट भी ऑगनाईस किया जा रहा है यह स्कॉलर्शिप टेस्ट प्रतेक रविवार को सुबह ग्यारा बज़े आयू जीत होता है इसके तहट अगर आपकी पहली रैंक हुई तो आप 100% स्कॉलर्शिप प्लस सब्सक्रिप्शन पर सिकंड से थर्ड रैंक होने की स्थिति में आप 50% स्कॉलर्शिप के हगदार होंगे और रैंक अगर चौती से 25 भी हुई तो 25% स्कॉलर्शिप के हगदार होंगे टेस्ट पैटन की बात करें तो टेस्ट में जीएस के डेर सो मल्टीबल नहीं होगा मैक्समम मार्क्स 200 डूरेशन और पेपर टू आर्स का होगा हर गलत उत्तर के लिए 1-3 के मैनस मार्किंग का प्रावधान भी किया गया है आईए प्लस फीचर्स की कुछ खोबियां रेखें लर्न लाइप फॉम दा कमफर्ट आफ यूर होम यहां आप अपने मन पसंदीदा सिक्षक से अपनी कंफर्ट जोन में रहकर अपने घर से तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं अनलिम्टेड एकसेस टू आल कोर्सेस प्लस फीचर से जुड़ते ही आपकी पहुंच अनलिम्टेड लाइव और रिकॉर्ड़ेट कोर्स तक हो जाती है टॉप एजु यानि पढ़ने पढ़ाने के दौरान किसी विशे से चुड़े किसी टॉपिक विशेस को लेकर अगर किसी तरीकी शंका है तो उसका समाधान भी प्लेटफॉर्म पर पस्तूत है लाइव टेसरीज की जाती है जिसके जरी आप इस बात का मुल्यांकन कर सकते हैं कि आपकी त डेडिकेटेड बैच का खुधियान में रख करके प्लस टेसरीज लॉंच की गई है सुबह दस बजे प्रतेक दिन आयोजीत होने वाले इस टेसरीज में अलग-अलग विश्यों को डेडिकेटेड टेस्ट भी उपलब्द हैं और फुल लेंग जीस टेस्ट भी आप अपनी प्रात्मिक्ता और आशञक्ता के हिसाब से जुड़ सकते हैं लग सिर्सक से यू पीप सी PCS मेंस टेस्रीज लॉंच की गई है प्लस सब्सक्राइबर के लिए प्लस सब्सक्राइबर अपनी मेंस के एक्जाम की तैयारी के लिए इस टेसरीज का इस्तवाल करें और अपनी सब्जेट को ध्यान कर रख करके जोहें इस से जुड़ सकते हैं प्रारम सिर्षक से कंप्लीट कोर्स फॉर लोवर PCS 2021 लॉंच किया गया है 15 जुलाई से और अगर अभी तक आपने इस बैच को जोईन नहीं किया और लोवर PCS एक्जाम देने का इरादा बना रखा है तो जल स से जल्द इन्रोल करिए और इस बैच को जोईन करिए जिससे कि आपका सफर आसान भू सके विजेपद सिर्षक से हिंदी और से रैटिंग बैच कोर्स भी चलाया जा रहा है 17 जुलाई से 33 सिर्षक से UPPSC Prelims 2021 बैच कोर्स 20 जुलाई से यनि आज से स्टार्ट हो रहा है और अगर आपका इरादा भी UPPSC Prelims क्रैक करके अपना सफर आगे बढ़ाने का है तो ये बैच आपके लिए बहुत ही कारगर होने वाला है UPPSC 2022 को ध्यान में रख करके लक्ष सीर्षक से 1 एर का Pre-Cum Means Batch कोर्स भी चलाया जाएगा 21 जुलाई से कल से स्टार्ट होने वाले इस बैच में जल से जल खुद को इन्रोल करें क्योंकि अगर आपका लक्ष UPPSC 2022 में अपने लिए एक अदर सीर्षक सुरक्षित करने का है त सब्सक्रिपशन लेने के स्टतिमें सब्सक्रẹप्शन फ़ एकजाम सो प्लीज सब्सक्राइब नव अगर आप किसी भी तरीके का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो प्लेटफॉर्म की तरब से आपको 10% चूट की सुधा भी दी जाती है यह चूट आप हासिल कर सकते हैं मेरे रिफरल कोड को यूज करके मैं रिफरल कोड इस पीवे देस्टेन जी हैं एस पीवे देस्टेन रिफरल कोड को यूज करने के स्तिती में जैसे टोयल मंस की फीज जो 7000 है यह आफ्टर 10% डिसकाउंट 6300 हो जाएगी और टू यह की पर कॉमबो सब्सक्रिप्शन ऑन यूँर डिमांड प्लेटफॉर्म पर आपकी डिमांड के मद्दे नजर सूपर कॉमबो सब्सक्रिप्शन लांच किया गया है जिसके तहत अब घर बैठे बीपीए सी और यूपीपीए सी की की कम्प्रेशन अनकेटमी के साथ कर सकते हैं अगर अगर अभी तक आपने अनकेटमी प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें और अपने सपनों की यात्रा जो है अगे बढ़ाईए शुरू करते हैं अपना सब्जेक्ट भारती इतिहास्युम्रास्ट्री आंदोलन सुबह के वक्त में हम इस लॉट को लेकर जुड़े हैं वे सब्जेक्ट को भारती इतिहासयुम्रास्ट्री आंदोलन जी हाँ MCQ के तुरू जो है हम इस बात को जानने का प्रयास करेंगे इसको आप प्रिप्रेशन थ्रू MCQ भी कह सकते हैं और एनालसिस थ्रू MCQ भी कह सकते हैं इस बात का अध्यम विश्लेशन करना हमारा मकसद है कि जो कुछ भी हमने पढ़ा है उसमें से कितना हम हासल कर प रखेंगे और तमाम महातुपूर्ण प्रश्णों की स्रिंखला से परचीत होंगे वह प्रश्ण जो या तो प्रिवेस येर में पूछे जा चुके हैं या फिर जो है आफ संभावित एक्जामस में पूछे जाने के उनकी गुंजाईश है आईए शुरू करें सबसे पहला प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए रॉबर्ट क्लाइब बंगाल के पृथम गवर्नर जनरल थे विलियम बेंटिक भारत के पृथम गवर्नर जनरल थे दो स्टेटमेंट दिया जा रहा है और आप से पूछा जा रहा है सब्सक्राइब के पृथम गवर्नर थे पृथम गवर्नर देखे प्लासी के युद्ध के बाद कि लाइव कि इंग्लैंड चले गए थे जो उन्होंने मिर जाफर को गद्दी पर आसीन कर दिया इंग्लैंड चले गए इसके बाद वो बकसर के युद्ध की समाप्ति के बाद यानि 1764 में बकसर का युद्ध हुआ था 1765 में इंग्लैंड से वापस आते हैं वापस आये और इस बार वो बंगाल के गवर्नर बन कर आये थे बंगाल के गवर्नर के तौर पर आते ही उन्होंने जो पहला काम किया उन्होंने इलहाबाद की दो संधियां की थी इन संधियों के पीछे मकसद था उनका कि बकसर के युद्ध में पराजित शक्तियों से संबंधों को स्थापित कर लिया जाए और ये ते कर लिया जाए कि आगे इनके साथ कैसे विवार करना है और इनको जो है किस तरीके से आगे चलना है इलहाबाद की संधी की बात अगर करें तो इलहाबाद की दो संधी हुई इलहाबाद की पृथम संध और इलहाबाद की दुती संधी इलाहाबाद की पृत्थम संधी इन्होंने की थी मुगल बादशा, शाह आलम दुतिये से और इलाहाबाद की दुतिये संधी इन्होंने आवद के नवाब सुजाउद दौला के साथ की थी मुगल बादशा साहलम दुतिये से की गई लाहाबाद की पृत्थम संधी के पढ़नाम सुरूप ही इस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उडिसा के संयुक्त छेत्रों की दीवानी प्रदान कर दी गई थी यानि राजस संबंधी छेत्र तो यह तो तैह हो गया कि रॉबर्ट लाइब बंगाल के पृत्थम गवर्नर जनरल नहीं थे यह बंगाल के पृत्थम गवर्नर थे जनरल नहीं इस तरीके से यह स्टेटमेंट गलत हुआ और विलियम बैंटिक भारत के पृत्थम गवर्नर जनरल एकदम सही है विलियम बैंटिक फारत के पुर्थम गवर्नर जनरल थे यानि पूछा जाये कि कौन सा है स्टेटमेंट सही है तो जवाब होगा केबल तो अच्छा पर ये भी जान लीजे कि बंगाल का पुर्थम गवर्नर जनरल अगर रॉबर्ट क्लाइब नहीं था त बंगल का पुरथम गवर्नर जनरल तो ले जलते हैं यह चैंद के को उन स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था तो जब कलका स्युंप से स्थापना हो रही है तो इस समय बंगाल के गवर्नर जनरल थे वारेन हैस्टिंग्स कलकत्ता में इस याटिक सोसाइटी की अस्थापना 1784 में हुई है और इसकी अस्थापना की थी विलियम जून्स ने विलियम जोन्स ने और इस समय जो है बंगाल के गवर्नर जनरल थे वारेन हेस्टिंग्स नेक्स्ट रिंग फेंस की नीद या सुरच्छा प्रकोस्ट की नीद दोनों अलग-अलग नाम है तो और दोनों का ताथ पर एक ही है का संबंध किस से है अगर हम रिंग-फेंस की नीद की बात करें तो इसका संबंध है वारेन हेस्टिंग्स से जिन्होंने रिंग-फेंस से या सुरच्छा प्रकोस्ट की नीद का पालंग किया था नमलिकित में से किस पर ब्रिटिस संसन में महाभयोग इंपीच्मेंट का मुगदमा चलाया गया था तो हम सभी जानते हैं कि वारेन हेस्टिंग्स को उनके गवर्नर जनरल रहते हुए भारत में किये गए कारियों के परड़ाम सुरूब ब्रिटिस की संसत पर उनपर महाभयोग का मुगदमा चलाया गया और इस मुगदमा इसको नंद कुमार अभियोग के तोर पर भी हम याद करते हैं इस महाभियोग को हाला कि आगे चल करके जो है बिटिस संसद ने ये स्वेकार किया कि भारत में गवर्नर जनरल की हैसियत से वारेन हैस्टिंग्स के कार वो पूर्टा जो है सामराज्य के हित में थे इसलिए उनको इस महावियोग से मुक्त भी कर दिया गया पर आप एक बात हमेशा याद रखेंगे कि भारत का एकमात गवर्नर जनरल जिसको भारत में अपने कारियों के संपाधन की द्रिश्टि से ब्रिटिस संसद में महावियोग जिस पर चलाया गया वो था वारेन हैस्टिंग्स नेक्स्ट नेमलखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत की प्रसंविदा बद यानि सिविल सेवा का स्रजन किया जो कालांतर में भारती सिविल सेवा के नाम से जानी गई तो अगर हम प्रसंविदा बद सिविल सेवा की बात करें, तो भारत में प्रसंविदा बद सिविल सेवा के जनक के तौर पर हम याद करते हैं Lord Cornwallis को, किसे Lord Cornwallis को, अगला प्रश्ट है Lord Cornwallis से ही related, पूछा जा रहा है इनकी कबर कहां इस्तित है, तो हमें पता है कि भारत के जो है ऐसे वाइसरा हैं, जिनकी कबर इस्तित है, गाजीपूर में, उत्तर प्रदेश के गाजीपूरी लाके में, उत्तर प्रदेश के गाजीपूर जिले में Lord Cornwallis की कबर इस्तित है, नेक्स्ट, अगला प्रश्ट हैं, अंग्रेजी भारती सेना में, चर्वी वाले कार्थूसों से चलने वाली Enfield Rifle, कब सामिल की गई, जी हाँ, Enfield Rifle जो की भारती सेना में सामिल की गई थी, इसको सामिल किया गया था, पुरानी, ब्राउन बैस राइफल के अस्थान पर, राइफल के अस्थान पर, इससे पहले जो है, ब्राउन बैस राइफल इस्तिमाल होती थी और उसको रिप्लेस करके लाई गई इस नई Enfield Rifle में लगने वाले कार्तूसों के नौब पर तुवर और गायड की चर्वी का लेप हुआ करता था, जिसको लेकर के भारत में जो है, दो प्रमुक संप्रदाएं हिंदू और मुस्लिमों ने भिरोद चताया, और उन्होंने विद्रोव के शुरुवात की, इस Enfield राइफल का प्रियोग करना शुरू किया गया था, दिसंबर 1856 में, जिहां दिसंबर 1856 में, अगला प्रश्म, भारत के प्रथम सुतंता संगराम का मुखित तातकालिक कारण था, देखिए, लौड डल होजी की हडपनित, जिहां ये भी एक कारण है, लेकिन तातकालिक नह ठीक है, नेक्स्ट, मंगल पांडे की घटना हुई थी, मंगल पांडे की घटना हुई थी, बैरकपुर में, तसल बैरकपुर शामनी में, उत्तर प्रदेश के, बलिया जिले के निवासी, मंगल पांडे, जो की 34 वी रेजीमेंट के सिपाही थे, इन्होंने चर्वी लगे कार्तूसों के प्रियोग से इंकार कर दिया, और जमको इनको इस बात के लिए विवश्च किया गया, तो इन्होंने विरोध जताते हुए, मेजर सार्जेंट, और जनरल हिोसन की, गूली मार कर हत्या कर दी, और प्रणाम सुरूप इन्हें बंदी बना लिया गया, इनके मुगदमे की सुनवाई हुई, और इनको जो है फांसी दी गई, ठीक है, कहां के रहने वाले थे, उत्तरप्रदेश के बलिया जिले के, और बैरकपुर की 34 वी रेजीमेंट के सिपा कारण क्या था, जन आक्रोश, स्थैनिक असंतोस, इसाई मिश्नरी का प्रवन, बिटिस सामराज की नीद, अगर इन सभी कारणों में देखें, तो जो अहम कारण है, मुखे कारण, उथा बिटिस सामराजवादी नीद, जिसके तहत उन्होंने जो है भारत के सभी वर्गों का शोशन किया, और लगबख सभी वर्ग जो है, अंग्रेजों के शोशन के खिलाफ आवाज उठाने के लिए तक पर हुए, शुरुवात सैनिक होने की, लेकिन फिर उसमें क्रिसानों का, मजदूरों का भी समर्थन हासिल किया, छोटे जमिदारों ने भी अपना समर्थन इस तरह से 1857 की क्रांति का प्रमुक कारण हम देखेंगे, बिटिस सामराज जवादी नीथ को, नेक्स्ट, 1857 की क्रांति सरपर्थम कहां से प्रारम हुई, लखनव, जहांसी, मेरट, सही जवाब है, मेरट, हम सभी जानते हैं कि 10 अप्राइल 1857 को मेरट में, च्छावनी मे सैनिकों ने विद्रो किया, बक्त खां के नित्रत्तों में, और उसके बाद वो जो है, वहाँ के अस्त्रशास्त्रों को अपने कबजे में ले करके, दिल्ली के और पलाइत हो जाएंगे, और एक अगले दिन ही वो दिल्ली पहुँचेंगे, 11 माई 1857 को मेरट में पहला 1857 के संग्राम को राश्ट्री अस्तर पर प्रिशारित करने का उन्होंने प्रयास किया, नेक्स्ट, पहुँचकर लाल के लिए पर कबजा कर लेते हैं, 1857 के स्वाधिनता संग्राम का प्रतीक था, वैसे तो इस बात पर विवाद है कि 1857 के संग्राम को प्लैंड तरीके से आगे बढ़ाया जा सका, लेकिन फिर भी कहीं कहीं इस बात का साक्ष मिलता है, और विपिन चंद्रा इस बात का जिक्र करते हैं, और कमल और रोटी लेकर जाया करते थे और इसको देने के साथ ही, यह मेसेज कन्वें हो जाया करता था कि विद्रो के लिए तयार हो जाएका, इस तरह्छे संग्राम का जो प्रतीक था उसे कमल और रोटी के दोर पर हम देख सकते हं। नेक्स्ट भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल हमें पता है कौन थे रॉबर्ड क्लाइव वर्रेंट हेस्टिंग्स लॉड्ड में ओ लॉड्ड जलोजी जी नहीं भारत के प्रथम गवर्नर जनरल के तौर पर हम जिसे याद करते हैं वो है लॉर्ड विलियम बैंटिक ठीक है तो दिये गए विगल्पों में जहें उप्यूत विकल्प नजर नहीं आ रहा और जवाब होगा लॉर्ड विलियम बैंटिक यह सुरच्छा प्रकोस्ट के नीद तो सुरच्छा प्रकोस्ट के नीद, यह रिंग और फिर्न्र की नीद संमंदी थै वारिन हिस्टिंग्ज्स से निमलिकित में से किस ने बंगाल में द्वैद शासन पडाली को समाप्त किया बंगाल में द्वैद शासन पडाली लागू की गई थी 1765 में जब उन्हें दीवानी प्राप्त हो गई थी इस्ट इंडिया कमपनी को रॉबर्ट कलाइब के द्वारा की गई लहाबाद की पृत्रम संदी के तहर तब लागू हुआ था बंगाल में द्वैद शासन या ड्वैल आरकी यानी शासन विवस्ता एक और शासक दो एक तरफ इस इंडिया कंपनी जो दिवानी पर नियंतरन रखती थी और दुसरी तरफ कड़कुतली नवाब था और दुसरी तरफ कड़कुतली नवाब मौजूद है और इसके अधीन हुआ करता था निजामत का कार इस तरह से एक शासन विवस्ता में दो शासकों की मौजूगी दोएद शासन कहलाती ही यह जो है 1765 से लागू होकर के बंगाल में 1772 तक कायम रही और वर 1772 में वारेन हैस्टिंग्स के जरिये जो कि गौवर्नर जनरल हुए इनके जरिये जो है अब यह भारतियों की मदद से राजा सुवसूली नहीं बलके इस अंडिया कंपनी के एथिकारियों की मदद से राजा सुवसूली करेंगे ठीक है तो इस तरीके बारेन हैस्टिंग्स है जिन्होंने दोहर्शासन की समापती थी की थी ओप्शन सी सही नजर आता है नेक्स् अगर पूछा जाए भारत में नियाइक संगतन के स्थापना की किस ने की तो जवाब होगा लॉड कॉर्ण वालिस के समय में ही बारत में जो है नियाइक विवस्था का विकास हुआ डेवलेप्मेंट इंडिया का संबन सीथे-सीथे लॉड कॉर्ण वालिस से है नेक्स्ट भारती लोग सेवा का प्रवर्तन किया गया अगर पुछा जाए भारती लोग सेवा का प्रवर्तन किसके समय में किया गया तो इसका जवाब भी होगा कॉर्ण वालिस क्योंकि कॉर्ण वालिस ने ना सिर्व नयाईक छेत्रों में सुधार किया और उसके लिए विवस्तेत प् नेक्स्ट 1857 के बरेली विद्रोह का नेता कौन था तो बरेली में विद्रोह किया था खान बहादुर खान ने किसने खान बहादुर खान ने 1857 में बरेली में विद्रोह किया था नेक्स्ट, 1802 की बसीन की संधी पर हस्ताक्षर किसके मध्य हुए थे, ठीक है, तो 1802 की बसीन की संधी पर हस्ताक्षर पेश्वाओं की तरफ से, मराठा पेश्वा, बाजी राव दुतिये ने किया, और इनके और अंग्रेजों के मध्ये संधी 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 हुई थे, ठीक है, तो बाजी राव दुतिये तथा अंग्रेजों के मध्यानी ऑप्शन भी सही है, पसीन की संधी हुई थे, नेक्स्ट, अंग्रेजों के अधिकार में आ गई थी, यानि दिये गए केंद्रों में सबसे पहले अंग्रेजों का पुना कब्जा दिल्ली में अस्थापित हुआ, ऑप्शन C सही, प्रस्ट है भारत में अंग्रेजों ने प्रतम मदर्सा कहां इस्थापित किया था, तो अंग्रेजो दौरा भारत में पहला मदर्सा कलकटा में इस्थापित किया था, ऑप्शन D सही है, नेक्स निम लिखित में से किस ने कालीदास की प्रसिद रचना सकुंतला का पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया पुछा जा रहा है कालीदास की प्रसिद रचना सकुंतला का अंग्रेजी में अनुवाद सरुपर्थम किस ने किया तो इसका स्रेज आता है सर विलियम जोन्स को जिनोंने एसियाटिक सोसाइटी की अस्थापना की थी और अभी ज्यांद शाकुतिलम का हिंदी में अनबात किया था वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्याले की अस्थापना जोनाथन डंकन ने की थी किसने जोनाथन डंकन यानि ऑप्शन ए सही है नेक्स्ट निमलिखित में से किसे पेरिस की रॉयल एसियाटिक सोसाइटी की सदस्ता प्रदान की गई थी तो पेरिल की रॉयल एसियाटिक सोसाइटी की सदस्ता जो है वो दादा भाई नौरोजी को प्रदान की गई थी आप्शन ए आपका जवाब होगा चॉल्स वुड का आदेश परत जीहां ठारा सो चौवन में चौवन में सिक्षा के विकास के संदर्ब में विकास विशेस्ता पुछ सिच्छा के विकास को लेकर एक घोशडा पत्र प्रकासित किया गया था जिसे हम भारती सिक्षा का मैगना कार्टा भी कहते हैं उसमें किये गए प्रावधानों के मद्दे नजर भारती सिक्षा का मैगना कार्टा भी कहते हैं और ये था जो है चार्ल्स वुड का आदेश पत्र नेमलकित में से किस से सम्बंदी था तो सिक्षा से सम्बंदी था और उच्छ सिक्षा पर इसने जो है विस्त्रित रिबोर्ट प्रस्थूद की next तौटनता पूर अवध में बितिस सरकार दौरा भारत में आधुनिक सिक्षा के प्रसार का मुख्यों देश से था और यही सही जवाब है दरसल अंग्रेजों को प्रशासनिक व्यवस्ता भारत में कायम करने के लिए मानव संसाधन की आउशकता थी ज्यादा आधिक वेतन पर अंग्रेजों को पदों पर न्यूक्त करने से बेतर था कि वे छोटे प्रशासनिक पदों पर भारतियों की न्यूक्त करते जिससे कि उन्हें वेतन भी कम देना पड़ता और अपनी आउशकता पूर्दी भी कर लेते इस तरीके से बोचाते थे कि भारत में अंग्रेजी सिक्षा से पर्चित होकर के भारती जो है वो उनके छोटे प प्रशासनिक पदों पर न्यूक्त होंगे और उनकी प्रशासनिक गिद्विधियों के संपादन में अपनी भूल का अदा करेंगे यहाँ सिक्षा से संबंदित हंटर कमीशन की जो रिपोर्ड थी उसमें जिस बात पर ज्यादा जोर दिया गया था वो प्राथमिक सिक्षा थीrig क्या 1854 के चार्स वुड तिस्पैश में जो है उत्षा पर फूकस कीया गया था इसलिए हंटर कमीशन की प्राथमिक तप्राथमिक सिक्षा बनी और उनहोंने कहा कि प्राथमिक सिक्षा पर जोहे पृच शाया मांदमिक सिक्षा के विकास की कलपना करना जो है वेर्थ है नेक्स्ट निम्न मेंसिक किस वर्ग को सरप्रथम पश्मी सभ्यता ने प्रभावित किया पुलीन जमीदारों को प्रभावित किया नवीन धन्वान व्यापारियों को प्रभावित किया सिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग को प्रभावित किया सिख्षित मुसल्मानों को प्रभावित किया तो इसमें से अगर उप्युक्त विखल्ब चुनना हो तो उप्युक्त विखल्ब होगा सिख्षित हिंदू मध्यमवर्ग सरप्रतम जो है पश्वी सभ्यता से प्रभावित हुआ था यानि option C होगा सेडलर आयोग संबंदी थे तो सेडलर आयोग का संबंदी सिक्षा से है सिक्षा के संदर में रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए सेडलर आयोग का गठन किया था जिसने विश्विद्याले आयोग की सिफारिशों को वर्ग समीक्षा की थी नेक्स्ट, उननीस्वी सताब्दी के धर्म एवन समा सुधार आंदोलों ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुखिता आकर सित किया तो बुद्ध जीवियों को सामाजिक धर्मिक सुधार आंदोलों ने आकर सित किया नगरी उच्च जातियों को आकर सित किया निर्धन सर्वसाधारन बर्गों को आकरशित किया, उदार रजवाडों को आकरशित किया, तो सही जवाब होगा इसमें आपका, एक यानी बुद्ध जीवी, दो यानी नगरी उच जाती हैं, और चार यानी उदार रजवाडे, यानी 1, 2, 4 है कहीं option, जी हां option D, 1, 2, 4 सही हो आता है, हम सभी जानते हैं कि पुनर जागरण और सामाजिक धार में सुधार आंदोलनों के प्रवर्तक भारत में रहे राजा राम मुहन राय, और इसलिए इन्हें जो है भारती जागरित का जनक कहा जाता है, नेक्स्ट, किसको भारती पुनर जागरण का पिता कहा जाता ह ठीक है तो इसथापित किया और इस विषय पर जो है रौश्णी डाले कि जब तक भारत एक राष्ट के तोर भारत के विकास का मार्क प्रशस्त नहीं होगा अगला प्रश्टे भारत का प्रथम आधुनिक पुरुस किसे माना जाता है तो भारत का प्रथम आधुनिक पुरुस भी आप राजा राम मोहन राय को ही मानेंगे क्योंकि ये वही हैं जिन्होंने जो है न सिर्फ अंग्रे जी सिक्षा बलकि तमाम जो है विदियसी भासाओं पर अपनी पकड़ मजबूत की सिक्षित और जो है समाज के का चेहरा बने ही और इन्होंने भारत में स्वेम जगकर औरों को जगाने का प्रयास किया ठीके इस तर राम मुहन राय को राजा की उपाद इंग बादि मुगलबारशा अकबर दुतिये ने राम मुहन राय को राजा की उपाद दी और उन्हें भेजा था इंग्लैंड इन को भेजने के पीछे ऊब बाद्शाह का मकसद था कि वह अपनी पेंशन रास में व्रिध कराना चाहते थे जो पेंशन उनको अंग्रेजों से प्राप्त होती थी उस पेंशन रास में व्रिध के मकसद से उन्होंने अपने प्रतनित के तौर पर राजा राम मुहन राय को इंग्लेंड भेजा था और वहीं इंग्लेंड में प्रिस्टल में राजा राम मुहन राय की वृत्य हो जाएगी ठीक है वो भारत वापस नहीं आ पाएंगे नेक्स्ट नमलकित में से कौन आत्मी सभा के संस्थापक थे ठीक है आत्मी सभा के संस्थापक जो है राजा राम मुहन राय स्वामी दयानन सरसुती स्वामे विवेका नंद अर्मिद्गोस जी नहीं आत्मी सभा के संस्थापक के तौर पर हम याद करते हैं देवेंद्र ना जवाब होगा देवयना टैगो झिक जिनोंने ब्रह्म समाज से जुड़ने से पहले आतमी सभा की तो कि नहीं kg कोरिआ आत्मी सभा के संस्थाफक थे राजाराम मोहन राय ठीके देवयना टैग歌 ने आत्मी सभा के स्थापना नहीं की थी, राजा राम मुहन राय नहीं की थी, देवेना टैगुर्थ तक्तु बोधनी सभा के स्थापना करते हैं, ठीके तो ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन था, इनके जरिये तक्तु बोधनी सभा के स्थापना की गई थी, जबकि राजा राम ब्रह्म समाज की अस्थापना की गई तो वर्स 1828 में इनके द्वारा ब्रह्म समाज की अस्थापना की गई थी भारतिय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे तो भारतिय ब्रह्म समाज के संस्थापक के तौर पर हम आचार केशोचंग सेन को जानते हैं दरसल इस्वर्चंग देवेन नाट टैगोर ने जो कि ब्रह्म समाज के ट्रस्टी थी इन्हों ने केशोचन सेन को ब्रह्म समाज से जोड़ा था और केशोचन सेन के शामिल होने के बाद उनकी लोगपरिता बहुत तेजी से बढ़ी और उनके कुशल वक्तृत्त की वज़े स उनके उदारवादी विचारों की बज़े से ब्रह्म समाज बंगाल के बाहर में प्रचारित हुआ जाकर के जो है ब्रह्म समाज की ही तर्च पर महराश में प्रातना समाज और मदरास में वेद समाज की इस्थापना जो है आत्मा राम पांडुरंग ने महादेव का वर्चस भढ़ने लगा ऐसे में जब देवेदनाठ टैगोर को लगा कि ब्रह्म समाज अपने उद्यस्यों से भटक रहा है तो उन्होंने ट्रस्टी की हैसियत से केशोचंद सेन को ब्रह्म समाज से अलग कर दिया और आचार की पद्वी उसे छीन ले इसके बाद केशोचं सेन थे नेक्स्ट राजा राम मुहन राय की समाध का है तो ब्रिस्टल इंग्लैंड में जहां उनकी मृत्त हुई थी वहीं उनकी समाध बनाई गई थी ठीक हमने जाना कि किस तरह से मुगल बाशा अग्बर्दुतिय का पक्ष रखने के लिए वो इंग्लैंड गये थे और नासिक्ता पर अद्वयतवाग पर एक देववाद पर बहुदेवाड पर जी हां एक देवाद पर ब्रहन समान मूर्ध बूजा के विरोध में और जो है बहुदेववाद के विरोध में खड़ा किया गया था और इस तरह से इसका आधार जो है वो एक देवाद था Next 1857 के स्वाधेंता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मी बाई की जन्मस्थली क्या है तो वारांडसी में महारानी लक्ष्मी बाई का जन्म हुआ था कहां हुआ था वारांडसी में इनके बच्पन का नाम मन या मड़ी करनी का था इन्होंने जनरल हिरोज से लड़ते हुए ग्वालियर में वीरगत प्राप्त की परणाम सुरूप इनकी समावी ग्वालियर में बनी जन्म वारांसी में मृत्त ग्वालियर में और समाद भी ग्वालियर में इनका साथ दिया था ताक्या टूपे ने इनकी मृत्त के बाद जनरल हिरोज ने कहा कि यहां पड़े हुए शवों के बीच यहां पड़े हुए शवों के बीच लेटी हुई यह महिला एक मात्र मर्द है यह है हिरोज का statement महारानी लक्षमी बाई के जो है वीरता से प्रभावित हो करके आपको यह statement भी याद रखने है एक्जाम के दिर से यह भी important है आगे चलते हैं महारानी लक्षमी बाई की समाध कहां बनी तो मैंने अभी अभी चर्चा की कि ग्वालियर में जहां उन्होंने हिरोज से लड़ते हुए वीरगत को प्राप्त किया था next एसियाटिक सोसाइटी और बंगाल के संस्थापक कौन थे तो एसियाटिक सोसाइटी और बंगाल के संस्थापक थे सर विलियम जोंस जिन्होंने वर्ष 1784 में एसियाटिक सोसाइटी और बंगाल की अस्थापना की थी इस सोसाइटी के तहत भारती धर्म ग्रंतों का भारत कि अंग्रेजों में से कौन था जिसने सरवपृथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनवाद किया तो भगवत गीता का सरवपृथम अंग्रेजी में अनवाद करने का स्रेज आता है चार्ल्स विलकिन्स को किसे चार्ल्स विलकिन्स को जिनोंने भगवत गीता का अंग्रे जी अन्वाद किया था सरुपृथम नेक्स्ट ब्रटिस सरकार के किस अधनियम ने सबसे पहली बार भारत में सिक्षा के लिए एक लाख उपए दिये थे तो चार्टर एक्ट 1830 अनिया चार्टर अधनियम 1813 के तहर पहली बार भार के सिक्षा के पचार प्रसार के लिए एक लाख रूपए की धनरा से आवंटित की गई थी आवंटित की गई कितना एक लाख रूपए की नेक्स्ट नेशनल कॉंसिल ऑफ एडुकेशन की अस्थापना हुई नेशनल कॉंसिल ऑफ एडुकेशन की अस्थापना हुई 15 अगस्ट 1906 को जी हाँ 15 अगस्ट 1906 को नेशनल कॉंसिल ऑफ एडुकेशन की अस्थापना हुई इसके साथ आज का हमारा इंपोर्टेंट MCQ बेस्ट ऑन मॉडर्न हिस्ट्री जो है कंप्रीट हुआ इस सीरीज को हम आगे भी कंटीडियू रखेंगे और अलग-अलग टॉपिक से जो है इंपोर्टेंट क्वेशन लेकर के आएंगे जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होने वाले जल से जल जो है लोगों को सब्सक्राइब करिये शेयर करिये और उनको जोड़िये जिससे की हम जो है कुछ महत्पूर्ण प्रेशनों की चर्चा कर सके जो एक्जाम की दिर्श से बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं पढ़ने पढ़ाने का सिलसला टॉपिक डिसकुशन का स सिलसला डिटेलिंग और कॉंसर्ट बिल्डिंग का सिलसला तो चली रहा है जो आगे भी जारी रहेगा पर एंसी क्यू के तुरूपी प्रेपरेशन करनी का मकसद और इरादा हमारा है जिसको ले करके हमने आज शुरुवात की और इस सीरीज को हम आगे बढ़ाते रहेंगे अगरती अर्थवेवस्था पर प्रभाव इंडियन एकॉनमी पर पढ़ने वाला एफेक्ट आज हम देखेंगे जानेंगे और यह भी जानेंगे किस तरीके से अंग्रेजों ने अपने लाप को अधित्कम बनानी के लिए भारत में किस तरह से समय समय पर आपनी नीतियों क संपाधन किया इससे पहले कि हम जाने कि क्या रहा उनकी आर्थिक नीतियों का भारत पर प्रभाव किस तरीके से उन्होंने मानवी संसाधनों और आर्थिक संसाधनों का भारत के दोहन किया भारत को दिन बदिन गंगाल किया और साथ ही भारत की लाश पर चटकर लिए प्रेरीद करती है इस उपनिवेशवादी विचारधारा से प्रभावित होकर ही भारत में बिट्षर्थ की मौजूदगी को हम देख रहे हैं इसने सबसे पहले इस विचारधारा कुसे परचे प्राप्त करेंगे उपनिवेशवाद का सीधा अर्थ है एक विदेशी छ चेत्र पर प्रतिक्ष शासन के माध्यम से तरह तरह का लाब उठाने के लिए प्रयास करना अर्थात उपनिवेश के आर्थिक सामाजिक राजनीति तथा सांस्कृतिक चेत्रों पर अधिकार जमान लेना ठीक है तरसल सामराजवादी सोच के तहट रामराजवादी विचारधारा सित्रीरित इंग्लैंड ने अपने यहां तयार माल या उत्पाद जिसे आप कहते हैं का बाजार तलास ने और उत्पादों के लिए कच्चे माल की प्राप्ति के उद्देश से प्राप्ति के उद्देश से उपनिवेशों की अस्थापना की इन उपनिवेशों के सभी संभावनाओं और उनके सामर्थ का आर्थिक, सामाजिक, राजनेतिक, सांस्कृतिक शेत्रों पर कबजा जमा करके अंग्रेजों ने अपनी बेहतरी के लिए इस्तमाल किया प्रतेक्शनियन प्रण कायम किया अब जिस भी जगे ये गए जहां इन्होंने अपने उपनिवेश बनाए वहां का मूल देश जो है, वो कहलाया उपनिवेश और ये कहलाया उपनिवेशिक सत्ता आईए आगे बढ़ें देखे, उपनिवेश प्राप्त करने की हो, योरोप में औदोगी क्रांति का प्रतेक्श परणाम थी प्रता भारत इस संदर में ब्रिटेन का एक उपनिवेश पना, ये योरोप में औदोगी क्रांट हुई और उस औदोगी क्रांट ने वहां का तयार उत्पादों के लिए बाजार तलाशने को प्रेरित किया और उन बाजारों की तलाश करते हुए वे भारत तक आई यहां एक बात इसपस्ट कर दूं कि एक तरफ तो अध्योगी क्रांती जो है अध्योगी क्रांत इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन अंग्रेजों को बाजार की तलास करते हुए भारत आने के लिए प्रेरिद करेगा भारत आने को प्रेरिद करेगा वहीं दूसरी तरफ जब वो भारत को अपना उपनिवेश बना लेंगे भारत उनका उपनिवेश बन जाएगा तो ये उपनिवेश जो है उनकी और दोगी क्रांती में सहायग भी होने वाला है क्योंकि यहीं उपनिवेश की अस्थापना करके यहां से कच्चे माल के उत्पादन के लिए क्रिस्कों को उनके द्वारा विवश किया जाएगा और उसे औने पोने दाम में खरीद कर इंग्लेंड भेजा जाएगा और इंग्लेंड में वही कच्चा माल तयार माल के तौर पर उत्पादित हो करके एक बार फिर भारत आएगा और अब भारती जो है जो भी अपनी उपनिवेश्वात विभिन चर्णों से होकर गुजरा और प्रतेक चरण अन्य चर्णों से भिन नजर आता है यानि बदलती आउशकताओं बदलती प्रात्मिकताओं भारत भारतियों के जो है रियक्शन को देखते हुए उनने समय समय पर इस उपनिवेश में यानि भारत उपनिवेश में अपनी नीतियों को परिवर्थित किया और अपनी नई नई नीतिया लागू करके कभी भारतियों को संतुष्ट करने का प्रयास करके अपने लाप को सुनिश्चित करते रहे कभी भारतियों पर दमनात्म कारवाही करके अपने जो है लाप की वृद्धी म प्रचलन किया और इस आधार पर हम भारत में उनके उपनिवेशिवादी दिवस्था को तीन चरणों में बाठ कर देखते हैं यह तीन चरण है वाड़िजिक पूजीवादी चरण जिसको कॉमर्सियल कैप्टिलिस्म कहते हैं 1757 से 1813 तक प्रचलित रहा दूसरा चरण जिसे चरण यानि इंड़स्ट्रियल कैप्टिलिस्ब के नाम से जानते हैं जो 1813 से 1860 तक कैम रहा और तीसरा चरण जिसे हम वित्ती पूजी वादी चरण के नाम से जानते हैं financial capitalism जो 1860 से बात के समय में लागू रहा ठीक है चुरवाती दौर में जब वो खुद को इस्थापित हो रहे हैं तो उन्होंने व्यापारिक लाप को अधिक्तम करने का प्रयास किया इस दौर में उन्होंने अपने कॉम्टीटर को पीछे चोड़ने के लिए मशक्कत की चाहे वो यूरोपिय कॉम्टीटर हूं या अन्य भारतिय व्यापारी रहे हूं यूरोपिय कॉम्टीटर को पीछे चोड़ने के बाद उन्होंने भारतिय व्यापार को जो है हतोतसाहित करने का प्रयास किया जिससे कि कह कोई प्रतियोगिता उनको न जहलनी पड़े और यह आरंभिक दौर उनका वाड़िजिक पुझीवादी चरण कहलाता है बाद में उन्होंने अध्योगिक पुझीवादी चरण में इंटर किया 1813 में जब उन्होंने यूरोप में इंडस्ट्रियल क्रांथ के बाद से होने वाले व्यापार को छोड़ कर ठीक है और आगे का चरण वित्तिय पुझीवादी चरण कहलाएगा जिसमें उन्होंने भारत में तमाम छेत्रों में निवेश भी किये हाँ उस निवेश को करते वक्त वो इस बात का खयाल अबश्य रखते थे कि अधिक्तम लाभ की गारेंटी होनी चाहिए तभी निवेश किया करते थे आएए एक एक चरण से परचे प्राप्त करें सबसे पहले बाड़े जिक पुझीवादी चरण जो 1757 से 1813 इसमी तक जो है भारत में चला देखे 28 सतापदी में भारत एक विशाल क्रिसिप्रधान और ओद्योगिक जिहां भारत के बने हुए कपड़े एशिया और यूरोब के बाजारों में हाथों हाथ लिये जाते थे और इनकी बड़ी डिमांड हुआ करती थी ये निर्याती द्वस्तु के तोर पर भारत से बाहर जाया करते थे भारत में क्रिसी और उद्योग के बीच एक बहतर संतु भारत के पक्ष में था यानि भारत से निर्यात की जाने वाले वस्तुओं की मात्रा जादा थी और आयातित वस्तुओं की मात्रा कम थी इस तरह से व्यापारिक संतुलन सदयों भारत के पक्ष में रहा था ये देशों के पूंजीपत जब भारत आये और उनमें आर्थिक राजनेतिक अधिकार के लिए प्रतिसपर्धा हुई और इस प्रतिसपर्धा में ब्रिटिस पुझी पती सफल होंगे और अब जो है भारत की अर्थविवस्था वो ब्रिटिस पुझी पतियों के इशारे पर संचालित होने लगेगी और उनके द्वारा लागू की गई नीत करनी का एक अधिकार स्थापित करना यानि सभी अपने प्रतिद्वंदियों को पीछे छोड़कर व्यापारी के अधिकार की प्राप्ती शुरुवाती दौर में उनका आरंभिक लक्ष है और सभाविक तोर पर व्यापारी के तोर पर आये हुएगा इस इंडिया कंपनी का यही लक्ष हो भी सकता था इसके लिए उन्होंने देसी रियास्तों से रियाते प्राप्त की तमाम उन मुक्तियां प्राप्त की करमुक्त व्यापार की इजाजत प्राप्त की इसके लिए उन्होंने भारत के बादशा को कभी राज्यों के नवाबों को संतुष्ट करने का प्रयास किया और उनसे जो है सहुलेते हासिल करने में काम्याब रहे ठीक है दूसरी तरफ इनका एक लक्ष है कमपनी भारत में वस्तूओं को कम से कम कीमत पर खरीदे और यूरोप में अधिक से अधिक कीमत पर बेचे जिससे कि व्यापारिक लाप को अधिक्तम किया जा सके यानि में मोटिव है लक्ष की अगर हम बात करें तो उनका जो में मोटिव है वो व्यापारिक लाप को अधिक्तम करना है व्यापारिक लाप को अधिक्तम करना और इसके लिए सबसे पहले तो वो व्यापारिक एक अधिकार की अस्थापना करेंगे ताकि भारत से कम से कम कीमत पर फरकरीद कर यूरोप के मार्केट में अधिक सथी कीमत पर उसे बेश सके और क्या प्रक्रियाप नाई उन्होंने अपने इस लक्ष की पूर्थ के लिए उन्होंने कमपनी को अन यूरोपीय शक्तियों जैसे फ्रांस डच से युद्ध करना पड़ा तो व्यापारिक लाप को अधित्तम करने की दिशा में प्रयासरत हुए दूसरी तरफ उन्होंने अपने अन यूरोपीय कॉम्प्टीटर को पीछे चोड़ने के लिए चाहे वो फ्रांसीसी कमपनी हो डच हो डेनीस हो उनसे युद्ध करना पड़ा तो युद्ध भी किया और उनको बैक फूट पर जाने पर विवश किया ठीक है वो अपनी नौसैनिक शक्ति के बल पर भारती व्यापारियों को विदेसी व्यापार से बंचित करना प्रारम कर देंगे ताकि भारत किसी अन्य तरीके की व्यापारिक गद्विधी का संपादन ना कर सके और भारत की पर उनका नियंतरन हो गया और इसके बाद उनके उद्देशों की पूर्ती और आसान हो गई देखिए जब यह अंग्रेश शुरुवाती दौर में आये हैं या कोई भी यूरोपे व्यापारी जब शुरुवात में भारत आया तो उनके भारत आने का लाप भारतियों को प्राप्त हुआ वो भारत से आउशदियां खरीदते थे जड़ी बूटियां खरीदते थे कच्चे वस्त्र ले जाते थे और अफीम ले जाते थे और इन सब वस्तूओं की खरीद में वो जो है भारत को बहमूलिधात्यों दिया करते थे बुलियन जिसको कहते थे तो भारत को वस्तूओं के बदले में बहमूल इधातुओं की प्राप्ती होती थी जिससे भारत की बेहतरी का मार्क प्रिशस्त हो रहा था लेकिन अंग्रेजों ने सोच रखा था कि ऐसा आखिर कितने दिन करना है जल्दी उनकी नियत इसपस्ट है कि भारत में राजनेतिक स अपने नियंतरण में करने लिए है चेत्रों को विजिद करना है और विजिद चेत्रों से जो भी आय हो रही है उस पर अपना पूरा नियंतरण बनाना है उसी आयसे जो भारत से ही राजस वसूली के नाम पर और अनिगत विदियों के नाम पर उनको प्राप्त हो रही है उ उसे इंग्लेंड के मार्केट पर बेचना है तो इस तरह की पॉलसी में उन्होंने शुरुवाती दोर में वाड़िचिक शरण में काम किया जिसके परणाम क्या हुई ये भी जान लेने लाए देखे इस से भारत से धनकी निकासी हुई जिसके चलते भारत गरीब हुआ और इंग्लेंड दिन बदिन और अमीर और अमीर और अमीर होता गया भारत से प्राप्त कुझी ब्रिटेन के ओद्योगी करण में सहायक हुई इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन में उनको हेल्प मिली उन्होंने नए कार खाने नई फैक्ट्रियों की अस्थापना की और अधिक मात्रा में उत्पादन की छमता कुई में विर्द की और उस तयार उत्पादित माल को अपने वेशों में खास करके भारत में भी उन्होंने बेजा और उसको बेच करके जो है अलग से लाभारजन किया ठीक है शिल्पकारों को नियुंतम जिवन निर्वाहयोग मस्दूरी भी नहीं मिल सकी जिससे एक सिल्पकार अपने कारे को छोड़ करके गाओं की और पलाईत हुए गाओं की और उनके पलाएन का परणाम ये हुआ कि क्र मरी और बिरोजगारी की तरफ बढ़ेगा तो ये था उनका आरंभिक प्रयास जो वारिजिक चरण के तौर पर आपने देखा व्यापारिक चरण के तौर पर और अब उनकी नीतियों का अगला दौर शुरू होगा जिसे हम ओद्यों की कुजिवादी चरण कहते हैं जो भा कंपनी के पास अत्यधिक पूझी हो गई थी इंग्लैंड में और द्योगिक क्रांथ के विस्तार में इस पूझी ने काफी हद तक मदद पहुंचाई और द्योगिक क्रांथी ने इंग्लैंड को संसार का प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देश बना दिया परलाम जैसे विशाल और अधिक जनसंख्या वाले देश से बेहतर बाजार उन्हें कहां मल सकता था इसलिए अब ब्रिटेन का हर व्यापारी सिर्फ एस्ट इंडिया कंपनी ने हर व्यापारी भारत में जो है निवेश के लिए तैयार होगा भारत में जो है व्यापारिक छूट और रियायत प्राप्त करने के लिए प्रयासरत हो लक्ष क्या है इस दौर में उनका लक्ष है ब्रिटिस उद्योगों के लिए कच्चे माल की प्राप्ती करना और भारत का उपयोग ब्रिटेन की मशीन निर्मित वस्तूओं के एक बाजार के रूप में करना इसके लिए भ विचारधारा मुखना होती और तब तक उनकी डिमांड में ब्रिटेन में तयार उत्पात ना आते और जब तक उनकी डिमांड ना क्रिएट करते तब तक उन वस्तों की विक्री जो है संभव ना हो पाती इसलिए उन्होंने एक बहतर बाजार के तोर पर भारत को विक्सित कर करने के उद्देश से भारत की सोसल एजुकेशनल और एड्मिनिस्ट्रेटिव जो है प्रक्रियाओं में हस्त अच्छे प्रारम किया कि क्या हुई इसकी प्रक्रिया ये भी जान लीजिए वर्स 1813 के चार्टर एक्ट के अमसार भारत में मुक्त व्यापार की नीद यानि फ्री ट्रेड पॉलिसी को अपना लिया गया कंपनी को भारत में व्यापार करने के एक अधिकार से अब वंचित कर दिया जाएगा और 1813 में अगर कंपनी का व्यापारी के एक अधिकार किसी विशय पर कायम रहा तो वो था चाय और चीन से होने वाले व्यापार पर अधिक साथ ही ब्रिटिसर्स को भारत में संपत्ति खरीदने एवं बसने का अधिकार भी दे दिया गया। और तयार माल ब्रिटेन भेजना अब शुरू हो गया। इसी दौर में उन्होंने बारत में रेलवे का विकास किया जिसके पीछे मोटे विसपस्ट है कि दूर दराज के छेत्रों को वो कनेक्ट कर सकें वहां से उत्पादित कच्चे मालों को बंदरगाह तक ला सकें और फिर उद्योग का पतन होने लगा। इंग्लैंड के मसीन से बने कपड़ों ने भारती बुनकरों को भरबाद कर दिया। विभिन छेत्रों में रेलों के पहुँचने से वहां सस्ता विदेसी इसपात और लोहा पहुँच गया जिससे लोहा गलाने वाले भारत के देसी उद्यो समाप्त हो गए और इन उद्योगों में काम करने वाले व्यक्ति जो है विरोजगार हो गए। लाखों सिल्पियों, कारीगरों, बुनकरों, लोहारों का व्योसाय चौपट हुआ और खेती ही उनके लिए वेक मात्र विकल बचा अता भूमी पर जनसंख्या का दबाओ बढ और खाद्यान संकट खड़ा हो गया, कच्चे माल के निर्यात को बढ़ावा देने के क्रम में क्रिसी के वाड़िजी करण पर बल दिया गया, जिसमें नील, कपास, अफीन, चाय, जूट, कॉफी आद के उत्पादन ही क्रिस्कों को विवस किया गया, वो किसान जो निर्ध व्यापारिक फसल करने के लिए विवस किया जाएगा, तो किसान के लिए इस से बड़ा जो है दुख का सबब और कुछ नहीं हो सकता, उन्हें पता है कि जो भी वो व्यापारिक फसल उगाएंगे, उस व्यापारिक फसल को ओने दाम पर अंग्रेजों को ही बेचना उनके व्यापारिक फसल उगा करके तो कोई लाभारजन वो कर नहीं सकते, अवल वो जो है एक दूसरी तरफ जो है खाद्यान संकट से अलग तरीके से चूचने लगेंगे और भारत में पुखमरी का दौर आएगा, ये था और द्योगित चरण, और अगला दौर कहलाता है वित् के या चरण भारत के आंतरिक और वाह घटनाओं का परणाम है, क्योंकि इस समय भारत में लोग जो है अंग्रीजी अपनिबेशिक नीद केके और उनके द्वारा भारती अर्थवियोस्था के दोहन से भली भांत परचित हो चुके हैं, इसलिए वो विरोध करनी के इस्तित में हैं और विरोध करके जो है अंग्रीजों को जो है अपनी बात मन माने का प्रयास करेंगे, ठीक है, आइए देखें, क्या रहे आंतरिक कारण और क्या रहे वाह घटनाओं, कौन सी वाह घटनाओं रही जिसका परणाम सरूप भारत में वित्ति-पुंजिवादी चरण प्रारम हुआ, आंतरिक कारणों की चर्चा करें सरूपर्थम, देखें 1857, ये 1860 के बाद वित्ति-पुंजिवादी चरण प्रारम हो रहा है, और इससे पहले भारत में एक महा विद्रो हो चुका है 1857 की क्रांती के दौर पर, 1857 का विद्रो, ब्रिटिस में हस्तक छेप करके उस गद्दी पर कटकुतली नवाब को बैठाने का प्रयास किया था, 1757 से 1857 तक 100 सालों में भारत के सभी वर्गों का शोशन हुआ, भारती कला उद्योगों का विनाश हो गया, उनके द्वारा लागू की गई लगान विवस्था से किसानों का शोशन हुआ, भुखमरी, वेकारी याई, ऐसी इस्तिती में भारत में अंग्रेजों के विरुधे एक माहौल तयार हो रहा है, इस माहौल और इस माहौल से उत्पन आक्रोस को निसकाशन देने के लिए एक नया जो है पॉलिसी लागू की जाने वाली है, जिसे हम वित्तिय पुझ प्रतन आवश्यक हो गया है, और इसके प्रणाम सुरूब जो है वित्तिय पुझी बादी चरण आयेगा, चीक है, वाहकारण की चर्चा कर ले, कि किन भारी कारणों से प्रभावित हो करके इन्होंने भारत में अपनी पॉलिसी चेंज किया, देखे, इंग्लैंड के अलाम अपनिवेशिक सोसंड से, इंग्लैंड में काफी पुझी आलरेडी कठा हो चुकी है, अता इस पुझी के निवेश की आवशकता महसूस की जा रही है, और इस वज़े से जो है, अब उनको अपनी पॉलसी में तब्दीली करनी पड़ेगी, ऐसा माना गया, कि यद ये पु पुझी विदेशों में प्रिसी, खनिस, संपदा, अत्वा, यातायाद के साधनों के विकास में लगाई जाए, तो ज़्यादा मुनाफ़ा नहीं दे सकती, कमपरिटिबली भारत में अगर इस पुझी का निवेश किया जाए, तो क्या लक्षे है इस दौर में उनका, भारत में बिटिस पुझी का निवेश, रेल लाइनों के निर्माण, सडकों के विकास, सिचाई के साधनों के विकास, देश भर में एक जैसी डाग विवस्था, यूरोप के धंकी बैंक विवस्था को आरम करने के लिए किया गया, इस में निवेश के जरिया अधिक्तम लाव प्राप्त करना, और भारतियों के मन में जो आक्रोश है अंग्री जी सत्ता के खिलाफ उस आक्रोश को निस्काशन देना भी, क्या प्रक्रिया अपनाई उन्होंने, पूंजी निवेश का मुख हिस्सा सारवजनिक रेड को बनाया, जिसे ब्रिटेन ने भारत पर अपनी पकड मजबूत करने के लिए अपनाया, उनके जरिये रेल निर्मार पर सरकार से पूंजी पत को 5% ब्याज की गैरंटी भी दी आप भी सोच लिजे कि अगर किसी इन्वेस्टर को 5% ब्याज या 5% लाप की गैरंटी दे दीजे तो उससे बेहतर जो है निवेश के लिए और क्या उसे आउसर मिलेगा, निवेश के छेत्रों में रेल ही नहीं, बलकि इसी चाई पर योजनाएं, चाई, कॉफी, रबड के बागान, जूट मिले और जहाजरानी उद्योगों को भी चुना गया। कर सकते हैं, इसलिए इस तरह की विचारधारा के प्रसार पर उन्होंने पूरी तरीके से रोक लगा दी, ठीक है, तो ये तो रहे भारत में उपनिवेसिक सक्ता के तीन चरण, जिसमें अलग-अलग चरणों में उन्होंने भारत के शोशन के लिए अलग-अलग तरीके की न भूराजस व्यवस्था अपनाई कौन-कौन से चरण में गुजर करकर किस-किस छेत्र में किस-किस तरीके की जो है लैंड सेटलमेंट उनके द्वारा किये गए देखे भारत में ब्रिटिस सामराजवाद के विस्तार और सुद्रीरी करण हेद कंपनी को अत्यधिक धन की योगों और व्यापारों का उन्होंने पतन कर दिया ऐसे में भूराजस ही जो है आयका एक बड़ा स्रोध हो सकता था और इसमें इंटर्फेयर करके वो जो है अपनी आमदनी को बढ़ाने का प्रयास करेंगे बॉरेन हेस्टिंग्स ने सवरुपर्थम 1772 में बंगाल में द्वैद शासन का अंतकर राजस वसूली का काम स्वयम कंपनी की देखरेख में शुरू किया इससे पहले बंगाल में द्वैद शासन लागू था जो रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा आरोपित किया गया था ज इंडिया कंपनी ने लेकिन उनको जो है भूराजस के निर्धारन उसकी वसूली इन सारे मामलों की का अनुख़ों नहीं था और नहीं परयाप्त उनके पास संख्या बल था कि वो इनकारियों के संपादन में लोगों को लगा सके इसलिए उन्होंने भारतियों के सहीयोग स से ही अभी तक द्वहत्षासन के नतरगत्ज भूराजस्य का निर्धारन और वसूली की थी लेकिन बंगाल में द्वहत्षासन को जरिए समाप्त करके कम्पनी की देखकरीख में राजस्य का काम ले लिया गया और प्रफालागू की गई जो है जिसे इजारेदारी पृथा या फार्मिंग सिस्टम कहा गया देखिए 1772 में पांच वर्सी इजारेदारी पृथा को लागू किया गया इस नई विवस्था ने के अनुसार निलामी में सबसे अधिक बूली लगाने वाले व्यक्ति को भूराजस वसूली का ठीका दिया जाने लग इस विवस्था के परणाम हानिकारक रहे इससे भूराजस की लगम तो बढ़ गई पर वास्तविक वसूली प्रतिवर्स घटी बढ़ती रहती थी और अंग्रेजों को चाहिए थी एक निश्चित आय जिसकी बदौलत वो अपनी गद्विधियों के संपादन के लिए प्र अफल होने के बाद वारेंट हैस्टिंग्स ने 1776 में इसे एक बार फिर एक वर्सी कर दिया अब इस विवस्था में जमीदारों को प्रात्मिक्ता प्रदान कर दी थी इन्हीं परिस्तियों में वारेंट हैस्टिंग्स के बाद बंगाल के गवर्नर जेनरल के रूप में नि कि राजस्व दर में उतार चड़ा हुआ रहा है इसलिए भूराजस्व के लिए वो नई विवस्था लाने पर आमादा है और अब उनके जरिए जिस नई विवस्था और नए बंदोबस्त को लागू किया जाएगा लॉड कार्ण वॉलिस के जरिए वो व्यवस्था कहलाती ह यह स्थाई यह स्तमारारी विवस्था कौन है इसके प्रतिपादक लॉड कॉर्ण वॉलिस आएगे देखें वर्ष 1790 में कॉर्ण वॉलिस ने एक दस वर्षी भूराजस्व विवस्था लागू की जिसमें भूमिका स्वामी तथा लगान वसूली का अधिकारी उन्होंने जमीदार को स्विकार कर लिया था 1793 में कॉर्ण वॉलिस ने दस वर्षी विवस्था को बदल कर अस्थाई कर दिया क्योंकि उसका आकलन था कि भूराजस्व समंधी प्रियोगों के लिए दस वर्ष का समय परयाप्त नहीं है और इस तरीके से भारत में प्रादा और प्रादुर्भा हुआ अस्थाई बंदोबस्त का जो शुरुवात में दस वर्ष के लिए लागू की गई थी कॉर्ण वॉलिस के दौरा और बाद में पर्मानेंट सेटेल्मेंट के तौर पर इसे लागू कर दिया गया इस राजस विवस्ता के तहट भूम का स्वामी किसे स्विकार किया गया भूम का स्वामी मान लिया गया जमीदार को और जमीदार को ही लगान वसूली का जिम्मा भी दे दिया गया और ये भी तै कर दिया गया कि जमीदार इस वसूले गया राजस का एक बटे ग्यारा वो इसे company को देदेगा चीक है इस तरीके से भूम का स्वामी कहा तो जा रहा है जमीदारों को लेकिन basically उनको एक agent एक दलाल बना कर छोड़ दिया गया जो जितनी मातरा में राजस वसूलेगा उसी अनुपात में उसके हिस्से में उसको जो है धनकी प्राप्ति होगी अच्छ को का सोसंड जो है बहुत हद तक नहीं देखा जाता था यह जमीदार उन्हीं के बीच का था यह लगान वसूली के लिए सकती भी करता था लेकिन जो है उनके साथ खड़ा भी रहता था पर जब अंग्रेजों ने उसका ही अस्तितु संकट में डाल दिया यानि उसको जो है जादा बनाने का प्रयास करेगा और सुमय हो इस प्रिकरिया में जादा राजसुकी से प्राप्त होगा इस्टि इंडिया कंपणी को ने की जिससे अधिक लगान वसूली का फायदा जमीदारों को मिल सकता था सरकार को नहीं इसका यह परणाम हुआ कि जमीदारों का किसान पर शूशन बढ़ने लगा गए 1794 में सूर्यास्त का नियम लागू कर दिया गया अर्थार यद निर्धारित समय पर सरकार के पास लगान या राजस नहीं पहुंचा तो जमीदारी को निलाम कर दिया जाता था इससे जमीदारों के मन में आस्तिरता का भाव आ गया उन्हें इस बात की गैरंटी नहीं कि कब तक वो किसी छेत्र विशेस के जमीदार है ऐसे में जो है वो जमीन की बेहतरी के लिए उत्पादन छमता बढ़ाने के लिए सिचाई साधनों की बेहतरी के लिए क्यों प्रयास करने लगे जब तक है तब तक जादा से जादा लगान वसू ली करके जो है अपनी आय में व्रिधी करना ही उनका उद्देश बन गया जिससे किसानों की बधाली का मार्क प्रशस्त हुआ या विवस्ता जमीदारी भारत के 19 पृतिशत भाग पर लागू के गई जिसमें बंगाल बिहार और उडिसा के अत्रिक बनारस वा उत्री करनाटक के छेत्र शामिल थे तो अगर आपसे पूचा जाए अस्थाई बंदोबस्त ब्रिटिस आधिपत के कितने छेत्र पर लागू तो 19 पर चेत्र पर कहां कहां बंगाल पर बिहार में उडिशा में बनारस और उत्री करनाटक में आगे बढ़ेंगे क्या प्रभाव रहा स्थाई बंदोबस्त का जरा देखिए जमिदारों को ये अधिकार दे दिया गया कि लगान ना देनी की स्तिती में वो किशानों को जमीन से बेदखल कर सकते हैं उनकी जमीन जब्त कर सकते हैं सुर्यास्क नियम के कारण नए वर्गों जैसे व्यापारी, साहुकार आज जमीन खरीद कर जमीदार बनने लगे जिससे अनुपस्थित या दूरवासी जमीदारों का उदेख हुआ जब जमीदारी निलाम होगी निश्चित समय पर जमीदार लगान नहीं जमा कर पाएगा तो जमीदारी की इस निलामी में भाग तो वही लेगा जिसकी जेब में पैसा होगा और जेब में पैसा है व्यापारियों के साहुकारों के कि उनके जरिये जो है इसको निवेश का छेत्र मान कर जो है बोली लगाई जाएगी और जमीदारी ली जाएगी अच्छा ये दूर दराज के नगरों में बैठे जो है व्यापारी हैं जिनका किसानों से कोई सीधा तालुक नहीं है इनका उद्देश है निवेश की गई रास्क से कई गुना जो है जादा आफजित क करना इसलिए जो है इनके अधीन भारत में किसानों का शोसन सरवाधिक जो है पढ़ चड़ कर पेश होगा और किसानों को ज्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ेगा इस विवस्था से अंग्रेजों को यह लाब हुआ कि उन्हें अस्थाई रूप से लगान की सुनिश्चित्ता प्राप्त हो गई जिसका प्रयोग उन्होंने सामराज विस्तार वा सामराज को मजबूती प्रदान करने में किया अंग्रेजों को भारत में जमिदारों के रूप में एक नित्र अलग से मिल गया जिसने 1857 की क्रांत में अंग्रेजों का साथ दिया तो यह थी अस्थाई बंदो बस जो लॉड कार्ण वालिस के दौरा 1793 में लागू की गया था इस विवस्था के तहट जमिदारों की इस् पर आगमन होना और किसानों की बधाली का मार्क प्रशस्त होना हमने देखा हमने इसके प्रभाओं की भी चर्चा की अंग्रेजों को इससे क्या लाब हो सका अंग्रेज जो है और जमिदारों की स्तिति क्या हुई और कैसी हुई यह सब हमने जाना अब हम चलते हैं अगला बंदोबस्त जिसको हम रैयत वाड़ी बंदोबस्त कहते हैं रैयत का मतलब है प्रजा रैयत का मतलब प्रजा से है रियाया से है ठीक है तो यह विवस्ता सीधे रैयत से की जाएगी इस इंडिया कमपनी के द्वारा इसलिए इस विवस्ता का नाम रैयत वाड़ी विवस्ता क किसानों या आम जन्ता के साथ लागू की गई अता इस विवस्था को रहीत वाड़ी विवस्था के तौर पर हम जानते हैं यदि किसान इस विवस्था के तहट निर्धारित लगान जमान नहीं कर पाता था तो उसे भू स्वामित उसे वंचित कर दिया जाता था रहेतवाडी विवस्था का जंगदाता मानते हैं हम टॉमस मुन्रो और कैप्टन रीड को वर्ष 1792 में प्रयोग के तौर पर रहेतवाडी विवस्था 12 महल जिले में पहली बार करनल रीड के द्वारा लागू की गई थी जिसकी सफलता को देखकर इसे जो है अनिछेत्रों म में लागू किया गया 1820 में इस विवस्था को मदरास में लागू कर दिया गया और 1825 में यह विवस्था पंबई और 1858 तक संपूर दक्कन और अर्ण छेत्रों में लागू हो गई इस विवस्था के अंतरगद ब्रिटिस भूभाग का 51 प्रतिशत हिस्सा सामिल था तो एक बात जान लीजे अगर आप से पूछे कि निमलखित में से किस राजसु बंदो बस के तहद ब्रिटिस अधिपात का अधिकांस छेत्रा आता था तो जवाब होगा रहियतवाड़ी बंदो बस ये ब्रिटिस भूभाग के 51 प्रतिशत छेत्रों पर प्रचलित थी या 30 वर्सों के लिए लागू की गई लागू की गई विवस्था थी आई ये देखें रहियतवाड़ी विवस्था का क्या प्रभाव पड़ा विवहारिक रूप में ये विवस्था भी जमिदारी विवस्था से कम हनकारक साबित नहीं हुई इस विवस्था ने ग्रामेड समाच की सामोहिक स्वामित की अउधारना को समाप्त कर दिया तथा जमीदारों का अस्थान स्वयम ब्रिटिस सरकार ने ग्रहन कर लिया सरकार ने जादा से जादा राजस वसुलने के लिए मनमाने धंसे पुराजस का निर्धारन किया तथा किसानों को बल कुर्वक अधिक उत्पादन के लिए बात किया इस विवस्था के तहट किसान का भूम पर तब तक ही स्वामी तो रहता था जब तक की वह लगान की निर्धारी तिराज समय पर सरकार को जमा करता रहे और अगर ऐसा वो ना कर पाता था तो उसे भूम से बेदखल कर दिया जाता था एक तो यह तो रहयतवडी विवस्था और उसके प्रभाव रहे अगली विवस्था जिसे हम महाल वाडी विवस्था के नाम से जानते हैं आजए इससे परचित हो लें देखिये महाल का मतलब है गाहं पहां का मतलब गाहं और यह विवस्था जो है साम!...भी घराक halves तर पर की गई थी उसके मुख्या को इसके लगान अदाईगी के लिए नियुक्त किया गया था। इसलिए व्युशथा महालवारी व्युश्था के नाम से जानी है। महाल का ताथ पर है गाउं इस विवस्था के अंतरगत गाउं के मुखिया से सरकार का लगान वसूली का समझोता होता था जिसे महालवाडी बंदोबस्त कहा गया इस विवस्था का जनक हौल्ट मैकेंजी को माना जाता है याद रखेंगे इसको हौल्ट मैकेंजी को माना जात था तो आपने देखा कि सरवाधिक शेत्रों पर जो विवunt बंदोबस्त लागूँ है वह रह क्यवण्वाडी बंदोबस्त एक्यावन परशाद बुहट परे कि महाल वाड़ी बंदोबस्त 30% भूबार पर तो मतर्थाई बंदोबस्त इस विवस्था के अंतरगत भूराजस का निर्धारन समूचे ग्राम के उतपादन के आधार पर किया जाता था तथा महाल के समस्त भूस्वामियों के भूराजसुका निर्धारन संयुक्त रूप से किया जाता था यानि एक गाउं के उत्पादन को आधार बना करके तभी भूस्वामियों के भूराजसुका निर्धारन किया जाता था इस विवस्था में गाओं के लोग अपने मुखिया या प्रितनिधी के माध्यम से समय सीमा के अंदर लगान की अदाइगी किया करते थे। को भूम से बेदखल कर देने के अधिकार से जो है संपन्न हो गया और उसकी शक्त यतियंत पढ़ गई इससे सरकार एवं किसानों के प्रतिक्ष संबंद समाप्त हो गए। की संख्या ज्यादा है और इस लिहास से इतिहास की शुरुवात हमने आधुनिक इतिहास से की है जी हम मौडर्न हिस्ट्री से की है मौडर्न हिस्ट्री को पढ़ते हुए बहुत से टॉपिक से गुजर कर आज हम पहुंचे हैं जिस टॉपिक पर वो है चमपारण सत्याग्रे और खेडा सत्याग्रे इन दोनों टॉपिक्स का अध्यान हम करेंगे ठीक है और इस टॉपिक को लेकर आगे बढ़ेंगे देखे वर्स 1915 वो वर्स है जब दक्षेड अफ्रीका से महत्मा गांधी भारत आ रहे हैं यहां भारत की उमें भारत की होप भारत के आगे के आजादी को जो है लीड करने के इरादे से महत्मा गांधी भारत आ रहे हैं 1915 महत्मा गांधी ने भारत आने के साथ अपने जो कि अभी सिर्फ गांधी हैं महात्मा उपाद इनके साथ नहीं जुड़ी है मुहंदास करम चंद गांधी जी का भारत आगमन होगा और भारत आने के बाद गांधी ने फैसला किया सबसे पहले अपने राजनेतिक गुरू गोपाल कृष्ट गोखले से मुलाकात का महत्मा गांधी के राजनेतिक गुरु कौन है तो आपको पता होना चाहिए गुपाल कृष्ट, गुखले और गुखले जी ने गांधी जी को सला दी कि इससे पहले कि आप भारतियों के हित में कोई आंदोलन छेड़े, उनके हकी आवाज को बुलंद करें, आपको भारतियों की स्तिती से वो सामाजी कार्थिक राजनेतिक स्तिती है, उनसे परचित होना आवश्यक है और इसके लिए मेरा सुझाओ है कि आप भारत भरमड करें और इस तरीके से अपने गुरु राजनेति, गुरु गोपाल कृष्ण को उखले के सुझाओ पर महत्मा गांधी भारत भरमड के लिए निकल गए, दो वर्स महत्मा गांधी भारत भरमड में रहे और इस अवद में उन्होंने भ भारत को जाना, भारत की आत्मा को जाना और इस नतीजे पर पहुंचे कि भारत की आत्मा गाउं में बसती है, शहरों और नगरों में दिखने वाले भारत से कहीं ज़्यादा जो है, अगर भारत की स्थिती में कोई भी सुधार करना है, किसी भी तरीके का परवरतन लाना है उनको विकास के मार्क पर प्रशस्त करना है तो ये तभी संभव हो सकता है जब उनके भारत में गाउं की स्थिती में सुधार किया जाए, ग्रामीडों की स्थिती में सुधार किया जाए, किसानों की स्थिती में सुधार किया जाए और इस फैसले के साथ जो है वो इस मनोदशा के साथ जो है अंदुलनों की स्रिंखला शुरू करते इससे पहले उनसे मुलाकात की जो है इलाहाबाद में और लखनौ में महत्मा गांधी से मुलाकात किया राजकुमार शुकल ने राजकुमार शुकल बिहार के पश्मी चम्पारण जिले से आये हैं गांधी से मुलाकात का इरादा बना करें और इनका उद्देश है महत्मा गांधी को चम्पारण के किसानों की समस्या के समधान में उनके आंदोलन का नित्रत तो करें और उनको उनकी मुश्किलों से निजात देलाएं। राजकुमार शुकल ने चमपारण की समस्याओं को महत्मा गांधी के समक्ष रखा। महत्मा गांधी ने विचार किया और इसके बाद उन्होंने चमपारण किसानों की समस्या के समाधान के लिए भारत में अपना पहला स्टेप बखतियार किया जिसे हम चमपारण सत्याग्रह के नाम से जानते हैं महत्मा गांधी का सविने हवाग्या अंदोलन को लेकर पहला प्रियोग अंदोलन को लेकर पहला प्रियोग अगर मैं गांधी की बात करूँ तो मेरी नजर में मेरे नस्दीक भारत में दो ही सोसल इंजिनियर हुए हैं एक भगवान कृष्ट और एक महत्मा गांधी अगर गांधी की बात करें तो गांधी इस बात को भली भात जानते हैं कि आम जन्मानस की इक्षा क्या है उन्हों की पूर्थ के लिए किस तरीके से प्रयास किये जाने चाहिए उनका समर्थल उनके हित में कैसे हासल किया जा सकता है उनको कैसे उनके ही हग के लिए जागरित किया जा सकता है इस बात से महत्मा गांधी भली भात पर जीत तो यह गांधी नहीं आ रहे हैं बलकि भारतियों की उमीद आ रही है भारती समाचार पत्रों के माध्यम से पाल आयुजित की जाती थी सुबह समाचारपत प्रकासित होते थे जिसमें महात्मा गांधी के दक्षिड अफरीका में किये गए कारणामों पर रोशनी डाली जाती थी लोग पढ़ते थे सुनते थे समझते थे एक दूसरे से जानते थे कि किस तरीके से महात्मा गांधी जो जो है अपने इस पस्ट द्रिस्टिक की बदॉलत वहां तमाम जो है अपनी वेसिक सत्ता को अपनी बाते मनमाने पर भी जो है उतारू हैं और सक्षम भी हो रहे हैं सरकार को जुकना भी पड़ रहा है और महात्मा गांधी के अंदोलनों के द्रिस्ट से जो है तक्षिड अफ कर रहा है उनको उनकी समस्याओं के समधान के लिए प्रयासरत है अगर वो गांधी भारत आएगा और भारतियों के हित की आवाज उठाएगा तो उसमें ज्यादा जो होगा ज्यादा अपनत्त होगा और इस तरीके से गांधी की में ही जो है अपनी समस्याओं का समधान भा भारत ब्रमण की दोरान उने भारतियों को देखा, उनके रहन, सहन, खान, पान, समस्याओं, मुश्किलों से परचित हुए, उनके कल्चर से परचित हुए और देखते ही देखते गांधी के बदन से कब कोट पैंट हट गया और उसकी जगे जो है धूती कुर्ता ने ले ली ये गांधी खुद भी नहीं जान पाए, यानि भारतियों की उसको समझते हुए, भारतियों की वेवस्थाओं को समझते हुए, भारतियों जैसा जो है आचार वेवार उनका पहले ही था और वेस भूसा जो लंबे अंतराल के बाद, विदेश प्रवास के बाद बदली हु गांधी शुरुवाती दौर में किसी भी तरह से कोई रिस्क लेने के मूड में नहीं है। इशुब बढ़िया है और इसको लेकर के भारत में आंदोलन शुरू किया जा सकता है और बिटिस सरकार को जो है नैतिक तोर पर उन पर दबाओ बना करके उनको किसानों के हित में फैसले लेने के लिए जो है प्रेडिविक किया जा सकता है इस तरह से गांदे ने 1917 में चंपा गांधी ने आते ही भारत में तीन सफल जो है आंदोलनों के जरीए उन्होंने अपनी शुरूबात कर दिये के लाद एक तीन हैट्रिक से गांधी पर जो विश्वास पहले से लोगों का कायन था वो और गहरा हो जाएगा और उनको लगेगा ये गांधी ही है जो हमारे उमी इस्तर पर आंदोलनों की शुरूबात के लिए तैयार होए उसِّ पीच में रौलेट एक्ट पारिद करके बृडिस सरकार उनको जो है मौका देदेगी रास्ट्री एस्तर पर सत्याग्रे के आयोजन का और रौलेट एक्ट के खिलाब जो है वो रास्ट्री एस्तर पर सत्या कर लें जैसे बात करें चंपारण के किसानों की तो आईए देखें यहां के किसानों की समस्या क्या थी एक बार हम ओवर्वीव ले ले फिर हम अपने टॉपिक के साथ कंटिन्यू करें कि इंद कि यहां यूरोपी कि नील बागान के मालिकों ने क्रिस्टकों को उनकी भूमी पर नील की खिती करने के लिए विवश किया नील की खिती के लिए विवश किया दरसल किसान बिलकुल भी नहीं चाहते थे कि वो नील की खिती करें जिसके पीशे कई प्रमुकारण है पहला तो किसान अपनी क्रिस्ट भूम पर अपनी आवशकता पूर्थी अपनी आवशकता पूर्थी बड़ी मुश्किल से खाद्यान उत्पादन ही कर पा रहे थे खाद्यान फसलों का उत्पादन भी इस मात्रा में नहीं हो पा रहा था उनकी आवशकता पूर्थी हो सके क्रिस्ट भूम पर निर्भध उन लोगों की भूजन की जरूर्थे पूरी हो सके ऐसे में जब उनको विवश्ट किया जाएगा व्यापारी खेती के लिए तो वो इसमें इंट्रेस्ट नहीं दिखाएंगे और जो है भूख से पेड़ित जो है होनी के स्तिती में वह व्यापारी क्रिसी के ओर कैसे अग्रसर हो सकते थे इसलिए भी जो है उन्होंने नील की खेती ना करने का इरादा बनाया था बिलकुल उनका इंट्रेस्ट नहीं था कि वो नील की खेती करें और दूसरा एक और अहम कारण था कि नील की खेती जो है नील की खेती से इस भूम जो है अनुर्वर हो जाया करती थी अनफर्टाइल हो जाया करती थी ऐसे में भूम की को अनुदपादक होता देख उसकी अनुदजाउचमता को कम होता देख भी किसान किसी भी सूरत में नील की खेती करने पर तयार नहीं लेकिन यूरोपे नील बागान के मालिक उन्हें इस बात के लिए विवश करेंगे क्योंकि उनको आशक्ता है नील की और वो प्राकृतिक तोर पर नील के उत्पादन को प्रोथसाहित करके अपने नील की आशक्ता पूर्दी कर सकते हैं और इस व्यापारीक फ़सल को जो है उन्चे दामों कर यूरोप के मार्केट में सेल करके अधिक्तम लाव कमा सकते थे इसके लिए उन्होंने किसानों के साथ एक एग्रिमेंट किया एक करार नामा किया इस एग्रिमेंट के तहट जो है तोड़ी सी अग्रिम धन्रासी देकर भूम के एक निश्चित छेत्र पर निश्चित छेत्र पर कि प्रिस्कों को कि नील उत्पादन के लिए कि रित किया गया और ना चाहते हुए भी जो है इस एग्रिमेंट से बंधने की वज़े से किसान जो है निलकी खिती की तरफ प्रशस्त हो गए और निलकी खिशी करने लगे अलाकि इससे उनके जमीन के उत्पादन शमता भी घट रही है उनकी खाद्यान आउशकता हैं जो कि जो है भूम के सं बिस्क्रीसी को कर रहे हैं कि जो एग्रिमेंट है दो है क्यब्यून को कहा जाता था इन कठिया प्रडाली तिन कठिया, प्रडाली, आये जाने क्या थी तिन कठिया, तिन कठिया मतलब एक कठ्ठे के, एक कठ्ठा जो अस्थानिय शब्दों में जो है फूम माप का जो है पैमाना बनाया गया था, एक कठ्ठे के तीन बटे बीस भाग पर किसान जो है जिसे 20 बिस्वा वराबर एक बिखा होता था और एक बिखे के तीसरे भाग पर, ठीक है नील की कराने के लिए जो है किसान उबको विवश किया गया, एग्रिमेंट करा लिया गया और इस तरह से किसान अपनी क्रिस घूंड के 3 बटे 20 भाग पर नील उत्पादन करने लगा मजबूरी में ही सही पर उसने इस ब्योस्था को स्विकार लिया और वो लगातार जो है अपनी उत्पादन कर रहा है वक्त आगे बढ़ा और बढ़ बदलते हैं परिस्थितियों में एक समय ऐसा आया कि यूरोप के मार्केट में रासानिक तौर पर तयार डाई आ गई यानि नील आ गई जो केमिकल के तौर पर फैक्टरी में तयार की जाने लगी जर्मनी में रासानिक रंगों के प्रियोग का प्रचलन बढ़ा और रासानिक रंगों ने रासानिक तौर पर तयार नील ने जो है प्राकृतिक तौर पर उत्पादित होने वाली नील को बाजार से बाहर कर दिया क्योंकि प्राकृतिक तोर पर उत्पादित होने वाली नील के सामने बहुत अलग-अलग तरीके के संकट हैं एक तुक्या खेती अच्छी होगी तो उत्पादन अच्छा होगा दूसरा एक निश्चित अवध ही चाहिए और उस भूम के निश्चित भाग पर निश्चित मात प्राकृतिक नील स्वभाविक तोर पर बाजार से बाहर हो जाएगी यानि कॉम्पटिशन में नहीं ठहर पाएगी क्योंकि जब कारखानों में नील उत्पादित की जाने लगी तो आवशक्ता के हिसाब से जितनी आवशक्ता हो उतनी नील बनाई जा सकती थी और ऐसी नी के से योरोप में आये इस परिवर्तन ने भारत में नील बागान के मालिकों को नील की खेती ना करने के लिए प्रेणित किया और उन्होंने जो है इन परिस्तितियों में चंपारण में अपने नील के फैक्टरियों को ठप कर दिया और नील की खेती बंद कर दिया अच्छा खिसान को चाहते ही थे कि भाईसाब हमें तो रोना ही था आप ने किया अच्छा मारा अगर आप यहां नील की कहिती बंद कर रहे है तो कोई बात नी हमें भूम के उस टुकड़े पर जिस पर आपने कराल राамा करा करके नील की खेती करने के लिए विवश किया था, पूम के उस टुकडे को हमारे सुपूर्ट कर दीजे और हम अपने तरीके से उस पर खाध्यान उत्पादन या किसी अन्य व्यापारिक फजल का उत्पादन करेंगे लेकिन यहां समस्या खड़ी हो गई क्योंकि किसानों ने नील की खेती भी बंद कर दी और किसानों को एगरिमेंट से मुक्त करने के लिए जो है उनसे धनरास की डिमांड भी करने लगे यहांने उनका कहना है कि हम तो नील की खेती नहीं कराएंगे लेकिन जमीन के जिस भाग पर आप हमसे बंदे हुए है नील की खेती करने के लिए जो एगरिमेंट आपने किया है अगर उस एगरिमेंट से आप मुक्ती चाहते हैं भूम के उस चुकड़े पर अपना नियंतर ना चाहने के पीछे कारण था कि भूम के उस निस्चित चेत्र पर जो उनके पास था आवशक्ता के अनुसार खाग्यान उत्वादन ही नहीं हो पा रहा था इसलिए अगर उसके भूम के चेत्र में कमी कर दी जा और एक हिससे पर नहीं लुगाई जाए तो उनके सामने जो रोहाम प्रतेव्या हम इस माता भूम के पुद्र है पर ऐसी इस्तथी में जो है अपनी मा को जो है अनुरवर्ता की तरफ ले जाना उसकी उत्पादक शंता को कम करना उसको अनफर्टाइल करना नील की खिती करके ये किसी भी किसान को जो है गवारा नहीं था पर इन सारी बातों को दरकिनार करके मजबूरी में ही सही अंग्रेजों द्वारा थोपी के इस विवस्था को किसानों ने स्विकार लिया था और वो अपनी भूम पर नील उगाने पर विवश हुए थे और उगा रहे थे लेकिन जब आपने नील उगाना बंद कर दिया तो आप करार नामे से मुक्ति के नाम पर अलग से धन वसूली करें ताता किसान विद्रोह के लिए तैयार हो रहे हैं उनकी मनोभूम अंग्रेजों के खिलाब जो हैं अंग्रेजों की इस विवस्था के खिलाब विद्रोह की बन रही है और ऐसे में जब मात्मा गांधी पहुँचे उन दोलन का सूत्रपाद किया जिसे हम चमपारण सत्याग्रे के नाम से जानते हैं मुझे लगता है कि बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी है और अब आप यह टॉपिक पढ़ने के लिए तैयार है आए शुरू करें लेकिन सबसे पहले तो यह जो हमने जाना है इसको कर देते हैं तो चमपारण सत्याग्रे भारत में भारत में दिहार के पश्मी चमपारण जिले में प्रिस्कों के समर्थन में महत्मा गांधी के द्वारा किया गया पहला सत्याग्रे है जो की यूरोपी नील बागान के मालकों की खिलाफ किया गया था नील बागान के मालकों के खिलाफ उनके द्वारा लागू की गई इनकठिया प्रडाली के विरोध में विरोध में और प्रिस्कों को नील की खेती के लिए कराए गए करार नामिस से मुक्ति दिलाने के लिए मुक्त कराने के लिए आये शुरू करें संपारण सत्य अगरे प्रारम में गोरे बागान मालिकों ने किसानों से एक अनुबंध करा लिया था जिसके अंतरगत किसानों को अपनी भूम के तीन बटे 20 हिस्से में नील की खेती करना अनिवार कर दिया गया था या विवस्था तिन कठिया पद्धत के नाम से जानी जाती है तीन बटे 20 यानि एक कठे के तीसरे भाग पर एक कठे के तीसरे भाग पर यहां 20 दिस्वा बराबर एक कठ्था सुईकार किया गया था उम्माप की इस इकाई की बदौलत और इसके एक तीसरे भाग पर यानि तीन बटे 20 भाग पर किसानों से नील की खेती कराई जाती थी एग्रिमेंट के तहत उन्हें बांथ करके यूरोपे नील बागान के मालकों के द्वारा आगे बढ़ते हैं 19 सदी के अंत में जर्मनी में रहसानिक रंगों का विकास हो गया और प्राकृतिक नील को बाजार से बाहर कर दिया इसके कारण चमपारण के बागान मालिक नील की खेती बंद करने को विवश हो गये किसान भी मजबूरन नील की खेती से छुटकारा पाना चाहते थे किन्तु परिस्थतियों को देख कर गोरे भागान मालिक किसानों की इस विवस्ता का फायदा उठाना चाहते हैं और वो अब करारनामे से मुक्त करने के लिए नीतिन कठिया जो है प्रवापधत से मुक्त करने के लिए धन्रास की डिमान करते हैं किसानों से उन्होंने दूसरी प्रपारण की समस्या को लेकर गांधी जी से संपरक किया और उन्हें जो है चंपारण बुलाने का फैसला लिया परणाम सुरूब, गांधी जी, राजेन प्रसाद, महादेव देशाई, नरहर पारे और जेबी क्रपलानी के सहयोग से चमपारड पहुंचकर क्रिस्कों के नील की खिती की विशे की जाच की गई और जाच में गांधी जी ने जब पाया कि नील के किसानों की समस्या वास्तविक्ता में बहुत ही जटिल हो चुकी है और यूरोपे नील बागान के मालिक यहां शोशन कर रहे हैं किसानों का और उनको खिती को लेकर कराएगे करानामे सिम्मुक्त के नाम पर अतरिक्त जो धन चंपारण पहुंसते हैं उनके चंपारण पहुंसते ही एधकारियों ने तुरंत चंपारण से चले जाने का आदेश दिया किन्तो गांधी जी ने इस आदेश को मानने से इंकार कर दिया तथा इसे वज़ में किसी भी प्रकार के दंड को भुवतने का फैसला किया देखी गांदी जी का तरीका अपना तरीका है जो कि अनूखा तरीका और इस तरीकी से पहले भारत जो है इस तरह के आंदोलनों के लिए तयार नहीं और उनके लिए भी ये नया प्रियोग है। उसके खिलाब विनमर्ता पूर्वक जो है उसका पालन ना करने का फैसला करते हैं और ये भी जो है चूट देते हैं सामने वाले को कि अगर जो है उनको लगता है कि गांदी जी कुछ गलत कर रहे हैं तो जिस भी तरीके के दंड का प्रावधान बुख करना चाहें वो कर सकते गांदी जी उसे भुगतने के लिए तयार है गांदी जी के द्रठता के सम्मुख सरकार विवश हो गई अतहा उसने अस्थानिये प्रशासन को अपना आदेश वापस लेने कथा गांदी जी को चमपारण के गाउं में जाने की छूट देने का निर्देश दे दिया तो इस इस बात का इस पस्ट मैसेज दिया कि वो जो है चमपारण के किसानों के हित में जो है सबने वग्या अंदोलन के मूड में हैं और उनको लगता है कि किसानों का शूषण हो रहा है और इसलिए वो अंदोलन छेडेंगे इसके एवज में जो भी दंड उन्हें दिया जाएग और समस्याओं से परचित होने और उसके निदान का मार्क वश्रस करने का जो है अधिकार है इसी बीच सरकार ने सारे मामले की जाच करने के लिए एक आयोग का गठन भी किया तथा गांदी जी को भी इस आयोग का सदस्थ बनाया गया गांदी जी आयोग को यह समझाने में सफल रहे कितिन कठिया पद्धत समाप्थ होनी चाहिए उन्होंने आयोग को यह भी समझाया कि किसानों से पैसा अवैद रूप से वसूला गया है उसके लिए किसानों को हरजाना दिया जाना चाहिए नील बागान मालिक अवैद वसूली का 25 प्रतिशत हिस्सा किसानों को लौटाने पर राजी हो गये और इस तरह गांदी जी ने भारत में सविने अवग्या आंदोलन का प्रथम युद सफलता पूरवत जीत लिया तो यह चंपारन सत्काग्रे की समस्या थी जिसमें गांद है इसके बाद जो है जो पैसा उनसे पहले से वसूला गया है इस नाम पर करा नामे से बुक्त करने के नाम पर उस पैसे को अवैद रूप से चुकी वसूला गया है इसलिए उस पैसे को वाबस भी करे और उन्हें हर जाना भी दे ठीक है सरकार के निर्देश पर निल बाग वो है गांधी जी द्वारा किया खेडा सत्यागरे कि इन विशुओं को लेकर चला था क्या कारण थे क्या परभा हुए क्या परणाम हुए और गांधी जी ने इस सत्यागरे में कौन सी कारशाय अपना है देखिए जहां चमपारण सत्याग्राय का संबन वर्स 1917 से था वहां खेडा सत्याग्राय का संबन वर्स 1918 से है दरसल खेडा जो है ये गुजरात में इस्थित जिला है गुजरात का एक जिला जहां पर 1918 में भेंग कर अकाल पड़ा हुआ था जिससे की किसानों का उत्पादन अपेक्षाक्रित पूर्व के वर्सों के काफी कम हुआ था कि जब इस विशे पर विचार करेंगे जांश परताल करेंगे तो वह पाएंगे कि ये जो उत्पादन 1908 का उत्पादन है कि ये उत्पादन क्रिस भूम की उत्पादन छमता का छमता का वन बाई फोर भी नहीं हुआ एक चौथाई भी नहीं है और ऐसे में तो कि गांदी जी इस बात से परचित हैं कि अगर कभी ऐसी इस्तती हो जाए एक रिस भूम की उत्पादन छमता का एक शौथाई उत्पादन भी ना किया जा सके तो ऐसे में जो है किसानों को लगान मुक्त कर दिया जाना चाहिए लेकिन यहां तो इस्तिती व 2018 में गुजरात के खेडा जिले में भैंकर अगाल पड़ा था सूखे के कारण खेडा में किसानों के खेतों की उत्पादन छमता इतनी कम हो जाती है कि फसल का एक चौथाई उत्पादन भी अब नहीं हूपा रहा था ऐसे इस्तिती में खेडा के कुनभी पाटीदार किसानों ने सरकार से लगान माफ करने को कहा राजस संगिता के अनुसार ये प्रावधान है राजस संगिता में कि यदि फसल का उत्पादन पुल उत्पाद के एक चौथाई से भी कम हो तो किसानों का राजस पूरी तरह से माफ कर दिया चाहना चाहिए लेकिन बिटेश सरकार लगान माफ करने के बजाए तेज पृतिशत की वृध के साथ जबरन वसूली कर रही थी जी हाँ राजस संगिता में ये बात इसपस तोर पर मेंशन की गई है कि अगर किसी भी जो है क्रिस भूम पर उसकी उत्पादन शमता का एक शौथाई हिस्सा भी उत्पादित ना हो तो ऐसे में किसानों को राजस्तों से मुक्त कर देना चाहिए लेकिन बेटे सरकार ठीक पुल्टा आशरण कर रही है वो लगान माफ करने को कौन कहे बलकि लगान में 23% की व्रिद्र भी कर देती है और इसके बाद किसानों से शुरू करती है जबरन पसूर फेड़ा के किसान अंग्रेज अधिकारियों के पास गए और लगान को माफ करने की मांग की लेकिन है तोर पर लगान अधा कर नहीं सकते थे और लगान अधा ना करने के वज़ में अंग्रेजों ने कुर्की विवस्था का जो है को लागू किया और इस तरीके से खेतों और पस्वों की कुर्की शुरू कर दी गई आईए देखें कि खेडा सत्याग्रे में गांधी जी की फूंका क्या रही देखिए खेडा के किसानों की समस्या को देखकर मोहन लाल एवं शंकर लाल ने जैसे चंपारण में राश्कुमार शुकल ने गांधी को आम अंतरत किया था चंपारण के किसानों की समस्या समाधा के लिए वैसे एक खेडा में मोहन लाल याद रखिएगा और शंकर लाल ने गांधी जी को खेडा आने के लिए पत्र लिखा गांधी को खेडा के किसानों की सुष्णा मिली और गांधी जी गुजरात के खेडा की ओर चल पड़े महात्मा गांधी और सर्वेंट्स ओफ इंडिया सोसाइटी के सदस विठ्थल भाई पटेल और गुजरात सभा में खेडा के मामलों की जांच परताल की और परणाम यह निकला कि फसल एक चौथाई से भी कम हुई है अता राजवसंगिता में बढ़नित इस नियम के अमसार कि अगर उत्पादन जो है उत्पादन छमता का एक चौथाई से कम हो तो लगान माफ कर दिया जाना चाहिए इस बात को ध्यान में रखते हुए कि अगांधी जी के नित्रत्तों में खेडा के किसानों ने कर ना देनी का फैसला लिया जी हां तो आप देख ने की महत्मा गांधी के साथ साथ सर्वेंट्स ओफ इंडिया सोसाइटी के सदस्विठल भाई पटेल और गुजरात सभा के लोग जो है खेडा के मामलू में जो है सक्री है चीक है यह वही सर्वेंट्स ओफ इंडिया सोसाइटी है जिसकी अस्थापना महत्मा गांधी के राजनेतिक गुरु राजनेतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी इस तरीके से ना केवल गांधी बल्कि सर्वेंट्स ओफ इंडिया सोसाइटी के सदस विठल भाई पटेल और गुजरात सभा जो है खेडा के किसानों की समस्याओं के समाधान में जो है रसल लगन हुए गांधी जी ने 22 मार्च 1918 में खेडा सत्याग्रह की घुषडा की और उसकी बागदोर सभाल ली गांधी जी ने लोगों से अपील की कि अकेला व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता है इसलिए अपने अपने सेवन सेवक बनाएं और गांव गांव जाकर लोगों को जागरुक करो और इस सत्याग्रह में शामिल करो तथा उन्हें लगान ना देने के लिए जो है प्रेडित करो किसी दोरान गांधी जी से प्रभावित होकर वल्लब भाई पतेल अपनी वकालत छोड़कर इस सत्याग्रह में शामिल हो गए वल्लब भाई पतेल ने किसानों के साथ मिल कर सत्याग्रह के संदर में एक परतिग्या पत्र तैयार किया जिहां एक पृतिग्या पत्र जिसमें सभी किसान इस बात की पृतिग्या लेंगे कि या तो ये जो है अवैद रूप से आरूपी तो किया गया लगान और लगान में ब्रिद्धी वापस ली जाए और लगान बसूली बंद की जाए नहीं तो हम जो है सभी लगान नहीं दें हम अपनी भूम को जब्द कराने के लिए तयार हैं। इससे किसान लगान ना देने की अपनी प्रतिग्या पर अटल हो गए। बल्लभाई पटेल ने भी किसानों को लगान ना देने का सुझाव दिया था और उनकी सक्रीता का परडाम हुआ कि बड़े पैमाने पर खेडा के क किसानों ने जो है लगान अदाइगी ना करने का फैसला ले लिया। जो 1918 तक खेडा का किसान अंदोलन व्यापक रूप ले चुका था। जब किसानों ने लगान देना बंद कर दिया तो अंग्रेजी एधकारियों ने किसानों के खेत और पश्वू को कुर्क करना चालू क कर दी वल्लब भाई पटेल इंदुलाल यागनिक विठलनाद पटेल महादेव देशाई अनसुया साराबाई मोहनलाल पांडेयाद नेताओं ने भी इस आंदोलन में गांधी जी का साथ दिया। किसानों के प्रतरोद के सामने अंतता सरकार को जुकना पड़ा सरकार दबा सरकार ने गुप्त रूप से वहां के प्रशासकों को आदेश दिया कि सिर्फ उन्हीं किसानों से लगान लिया जाए जो दे सकते हैं। यंग्रेज सरकार ने केवल संपन लोगों से ही कर वसूल किया और किसानों की कुर्ग की हुई संपत भी उन्हें वापस लोटा दी। इस तरीके से चंपारण सत्याग्रे के साथी की तरह ही खेडा सत्याग्रे भी अपने उद्देशों की पूर्त में जो है सफल रहा। मोहंदास करम चन गांधी को मोहंदास करम चन गांधी को रवीदनाथ टैगोर ने महत्मा की उपाध पुर्दान की थी। तो मोहंदास करम चन गांधी महत्मा गांधी कब कहला है रवीदनाथ टैगोर द्वारा जो है मिलने वाली इस उपाध के बाद जो नहें चंपारण सत्याग्रे के दौरान पुर्दान की गई थी। रंपारण सत्याग्रह के दौरान और दूसरी तरफ सत्याग्रह के दौरान किसानों की समस्या तो लेकर चलाए जा रहे आंदोलन में वल्लब भाई पटेल की भूनका को देखते हुई वल्लब भाई पटेल की भूनका को देखते हुए और उनकी किसानों के बीच लोग प्रेता को देखकर वल्लब भाई पटेल को एक जुझारू और इस पस्ट द्रिस्ट के कर्मट कर्मट नेता के तौर पर स्विकार की आगया था यह खेडा सत्या ग्रेही था जहां सदार वल्लब भाई पटेल की भूनका को देखकर के उनकी स्विकारों ती जो है एक इस पस्ट द्रिस्ट के कर्मट और द्रिश्ट प्रतेक की जो है नेत्रेत्यों करता के तौर पर उभर कर आई और जनता ने उन्हें सुईकार किया साथ ही आंदोलन में लगे अन्य लोगों ने भी उनकी इस परतिभा और उनके इस बेक्तित्यों को रसाराख उपर रखा फिलाल आज की क्लास को यहीं रोकते हैं चुरू करते हैं अपना व शुरू करते हैं अपना विशेट सुबह साथ बज़े के वक्त में आप मेरे साथ जिस सब्जेक को लेकर चुड़े हैं वो है भारती इतिहास और रास्ट्री आंदोलन पढ़ने-पढ़ाने का फैसला करने के बाद हमने इस विशे की शुरूआत आधुनिक इतिहास से की है कमाम टॉपिक पढ़ते हुए modern हिस्ट्री के आज हम इस टॉपिक के साथ continue करेंगे वह है लखनोग पैक्ट ना सर्फ लखनोग पैक्ट बलकी लखनोग समझावता और होम रूल ली आंदोलन भी हम आज ही देखेंगे होम रूल ली आंदोलन लखनोग पैक्ट होम रूल मूमेंट ठीक है पाज का जो हमारा टॉपिक है वह है लखनोग समझावता और होम रूल लांदोलन जी हां लखनोग पैक्ट एंड होम रूल मूमेंट चलिए शुरू करते हैं अपने टॉपिक के साथ continue करेंगे आज की क्लास लखनोग समझावता जी हां लखनोग पैक्ट लखनोग समझावता का संबंध है वर्स 1916 से दरसल वर्स 1916 में भारती राश्ट्री कॉंग्रेस यानि आइंसी का लखनोग में अधिवेशन हो रहा यह वार्सिक अधिवेशन है ऐसा कि कॉंग्रेस के अस्थापना के बाद प लेकिन 1916 का यह लखनोग अधिवेशन पैक वर्स होने वाला वार्सिक अधिवेशन है और इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूंदार कॉन अधिवेशन कुछ मामलों में बहुत ही महतुपूर अधिवेशन हो जाता है क्योंकि इसी अधिवेशन के परणाम सुरूप जो है इसी अधिवेशन में बाल गंगा धर्तिलग और एनी बेसेंट के प्रयासों से एक बार फिर राष्ट्री आंदोलन संगटित हो सकेगा और इस क्रम में वर्स 1907 के सूरत अधिवेशन में जो कॉंग्रेस में फूट पढ़ गई थी कॉंग्रेस का विभाजन हो गया था वो समाप्त होगा और कॉंग्रेस में गरम दल और नरम दल एक साथ एक मंच पर आएंगे और इनके बीच समझाता हो सकेगा ना सिर्फ इनके बीच समझाता होगा बलकि इसी अधिवेशन में कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच भी समझाता होगा इन दो महत्वपूर कदमों के कारण लखनों अधिवेशन बहुत ही महत्वपूर माना जाता है बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है क्योंकि इस अधिवेशन ने रास्ट्री आंदोलन को एक बार फिर से संगठिक तरीके से आगे बढ़ाने में अपनी एहम गूमिका निभाई लोगों को आपस में लड़ा दे भारत में हिंदू मुस्लिम को लड़ा दे गरम दल को नरम दल से लड़ा दे कुल मिला करके किसी भी तरीके से कोई भी प्रक्रम अपना करके उनकी कोशिश ये थी कि वो रास्ट्री आंदोलन को थम्जोर करें जैसे कि भारती एक साथ एक मंच पर आकर मजगूती के साथ अपनी आवास को न उठा सकें अंग्रेजों की ओपनी विसिक नीतियों का जो है विरोध ना कर सकें उन्होंने देखा था कि किस तरीके से 1905 के सुदेसी आंदोलन में जो है बहुत तेजी से भारत का आवाम जुड़ा महलाएं जुड़ी चात्र जुड़े क्रसक जुड़े यानि सभी वर्गों ने अपना यूगदान दिया और गरम दल और नरम दल में भी सामंजस बना रहा और रास्ट्री आंदोलन में भारतिय रास्ट्री कॉंग्रेस ने भी परचड़ कर अपनी भूंका निभाई और इस तरीके से सुदेसी आंदोलन तुरंट तो अपने परणामों तक नहीं पहुंच सका था लेकिन कुछी वर्सों बाद जो है वो अपने उद्देसों को लेकर भी सफल रहा वो सुदेसी आंदोलन जो बंगाल विभाजन के विरोध में चलाया गया था वर्स 1911 में यानि 6 वर्सों बाद उस बंगाल विभाजन को रद करने की खुषडा कर दी गई लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा तो अंग्रेज ये मैसूस कर रहे हैं कि अगर भारतियों में सामंजस बना रहा सौहार्द बना रहा तो इनको गुलाम बनाना मुश्किल हो जाएगा इसलिए उनकी कोशिश है भारत में रहते हुए भारत को वर्गों में बाढ़ देने की उनके हित अलग अलग जो है निरधारित करने की और उन्हें आपस में लड़ाने की जिससे की वो साज़ा प्रयास ना कर सके आजादी का 1905 में उन्होंने बंगाल विभाजन करके यही करना चाहा था हिंदो मुस्लिम के बीच में खाई पैदा करनी चाही थी और एक हद तक वो काम्याब भी हुए थे जिसका प्रमाण इस बात से मिलता है कि 1905 के बंगाल विभाजन के विरोध में जब जो है आंदोलन चलाया गया सुदेशी आंदोलन तो उसमें बहुत तेजी से लोग जुड़े लेकिन मुस्लिमों ने अपनी भागीदारी कम से कम दर्ज कराई थी फिलाल लेकिन जगे हुए बंगाल के जो है बुद्ध जीवियों ने उनके उद्देशों को पूरी तरह से सफल नहीं होने दिया और इस तरीके से ऐसा नहीं है कि अंग्रेज बस यहीं पर जो हार मान जाएंगे वो अगले वर्स फिर कोशिश करेंगे और उनी से प्रेरित हो करके 1906 में मुस्लिम लीक की अस्थापना कर दी गई धाका के नवाब सलीम उल्ला खां की नितरत्तों में Muslim League के गठन का उद्धेस ही था कि वो भारत के Muslimों का प्रत्रमिधित्व करे और वो तभी कर सकती थी जब भारत के Muslimों का हित्व ना देखे ऐसे इस्तिती में मुस्लिम लिग का गठन करके 1906 में भारत में एक बार फिर से जो है फूट डालने की कुशिश की गई हिंदू मुस्लिम को लड़ाने की कुशिश की गई और इसके माध्यम से अंग्रेजो द्वारा रास्ट्रिया अंदोलन को कमजोर करने का प्रयास किया ग वर्स 1907 में गरम दल और नरम दल जो कॉंग्रेज के मेहीत दो विचारधाराएं थी दोनों विचारधाराओं के अलग अलग नित्रत्यों करता थे इन दोनों के बीच में आपस में मद्भेद हुआ मद्भेद का विशे था कि सोदेशी अंदोलन को गरम दल चाता था कि पूरे भारत में लागू किया जाए विदेशी बहिसकार की नीट को पूरे भारत में लागू किया जाए और नरम दल इस पक्षमी नहीं था गरम दल के प्रभाव में आकर 1905 के बाद बनारा सधिवेशन में गवपाल कृष्ण गूखले की अध्यक्षता में स्वराज की का संकल्प तो पारित कर दिया गया था लेकिन 1906 में गरम दल जब अपने ही 20 से किसी एक को यानि लाला लाजपत राय को रास्ट्री को ले करके सब के मन में सम्मान था इसलिए गरम दल ने अपना दावा वापस ले लिया और लाला लाजपत राय को इस बार अध्यक्ष नहीं बनाया गया लेकिन 1907 में एक बार फिर से लाला लाजपत राय का नाम गरम दल के नेता बाल गंगा धरतिलक की तरफ से आगे बढ पाया गया और इस बार फिर से नरम दल ने जो है रास बिहारी घोस को अध्यक्ष बना दिया यहीं लाला लाजपत राय को अध्यक्ष नहीं बनाया इस तरीके से 1907 के सूरत अधिवेशन में अब हध हो चुकी थी और कॉंग्रेस दो भागों में विभक्त हो गई गरम दल और नरम दल चीक है इस तरीके से 1906 में मुस्लिम लीग का गठन 1907 में सूरत अधिवेशन में कॉंग्रेस का विभाजन और उसके बाद 1907 से 1916 तक यानि 9 सालों तक अलग अलग गरम दल और नरम दल की कारशेलियां यह रास्ट्री आंधोलन को कमजोर कर रही थी और 1916 वो व मजूंदार की अधिक्षता में बाल गंगा धर्तिलग और इनी वेशन के प्रयासों से जी हां इसी लखनो अधिवेशन में गरम दल और नरम दल के बीश समझोता हुआ और एक साथ आ गए रास्ट्री आंधोलन के लिए दोनों ने साज़ा प्रयास करना शुरू कर दिया औ उस मुस्लिम लीग से भी कॉंग्रेस ने समझोता किया और कॉंग्रेस के साथ मिलकर मुस्लिम लीग ने रास्ट्री आंधोलन की लड़ाई को आगी बढ़ाने का फैसला लिया तो इसी परप्रेक्ष में हमको लखनों समझोता देखना है देखिए वर्स 1916 का कॉंग्रेश अधिवेशन लखनों में आयो जित हुआ जिसकी अध्यक्षता नरमपंथी ने का अंभिका चरण मजूमदार ने की थी अधिवेशन की प्रमुख उपलब्धी गरमपंथियों का कॉंग्रेस में फिर से शामिल होना था क्या पहली उपलब्धी जो सबसे एहम है वो थी गरमपंथियों का कॉंग्रेस में शामिल होना मुस्लिम लीग के साथ समझोता करना तो इन दो प्रमुख उपलब्धियों का परणाम ये हुआ कि गरमपंथी और मुस्लिम लीग जब एक साथ कॉंग्रेस के साथ जुड़ गए तो ऐसी इस्तिती में राष्ट्री आंदोलन जो है संगठित तरीके से आगी पढ़ाया जा सकेगा कॉंग्रेस में गरमदल और नरमदल दोनों को आभास हो गया था कि पुराने विवादों को दोहराने की अब कोई प्राशंगित्ता नहीं रह गई अथा आपसी मदभेदों से राष्ट्री आंदोलन को में बाधा उत्पन होते दे दोनों एक मंच पर आने को तयार होगे जी हां इन वर्सों में यानि 1907 से 1916 तक के वर्सों में ये महसूस किया गया कि अगर जो है आपसी सामंजस नहीं बनाया जाएगा तो राष्ट्री आंदोलन को बजोर होगा बाधा उत्पन होगी इसलिए आपस में सामंजस बना कर एक साथ एक मंच पर आकर राष्ट्री आ और किसी भी परिस्तिती में उनसे समझोता नहीं करना चाहते थे अता जब इनकी मृत्य हो गई तो इनकी मृत्य के बाद ही कॉंग्रेस में गरम पंथियों का प्रवेश संभव हो सका तो जिन कारणों से जो है दोनों एक मंच पर आ रहे हैं दोनों के भी समझोता हो रहा है उसमें पहला कारण तो ये है कि दोनों अलग-अलग कार करके देख चुके हैं, दोनों को ये realization हो चुका है कि अब पुराने विवात को खीचने से रास्ट्री आंदोलन कमजोर ही होका, उनका मद्भेट जो है वो रास्ट के सामने संकट खड़ा करेगा और अंग्रेजों के ल 1915 से लेकर के 16 के बीश में, जब इन दोनों की मृत्य हो जाएगी तो ये दोनों चुकी कटर विरोध करते थे गरम-पंथियों का और उनकी मौझूद्गी में ये संभव नहीं हो सकता था कि गरम-पंथी जो है कॉंग्रेस में एक बार फिर से प्रवेश करें, तो इनके न आत्मक समझोता लखनू अधिवेशन की सरवाधिक महतुकूर उपलब्धी थी, इसी कारण लखनू अधिवेशन को लखनू समझोता भी कहा जाता है, तो एक तरफ तो आपने गरम-दल-नरम-दल के भी समझोता देखा, दूसी तरफ आप देख रहे हैं कि इसी लखनू निर्वाचन पडाली, मुसलिमों के लिए, मुसलिमों के लिए, प्रिथक निर्वाचन पडाली, की स्विक्रित चाहा रही थी, और ये स्विक्रित उसे चाहिए थी, आई अन्सी से, भारती रास्ट्री कॉंग्रेस से, दरसल वर्स 1909 में, यानि मुसलिम लिए के गठन के तीन वर्सों बार, मारले मिंटो सुधार के जरीव, जिहां 1909 का भारत शासन अधियम, जिसको हम मारले मिंटो सुधार कहते हैं, यानि ये बात सुईकार कर लिए गई थी, कि मुसलिम प्रतनिधियों का चुनाओं, मुसलिम मधदाताओं के द्वारा किया जाएगा, उसके बाद जो है लगातार मुस्लिम लीग कॉंग्रेस से भी इस विशय की स्विक्रिट चाहती थी लेकिन अभी तक कॉंग्रेस ने इसे स्विकार नहीं किया था और जब वर्स 1916 में लखनौ अधिवेशन हो रहा है तो मुस्लिम लीग ने कॉंग्रेस के साथ समझोता करने क एवज में ये शर्त स्विक्रिट किये जाने की मांग रखी और कॉंग्रेस ने इसे स्विकार लिया जी हाँ 1916 के लखनौ समझोते में मुस्लिम लीग की प्रथक निर्वाचन पडाली की स्विक्रिट की इक्षा पूरी हो गई हाला कि यहीं पर जो है भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस ने सामपरदाइक विभाजन को भी समझे स्विकार कर लिया क्योंकि इसी से ये तैं हो गया कि कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों अलग-अलग हैं और भारत में हिंदू और मुस्लिमों का हित एक साथ पूरा नह अंतोस और राष्टवादी भामना तथा राष्ट्री एकता की आतांच्छा के कारण वर्स 1916 में लखनों अधिवेशन में दो घटनाएं धटी एक कॉंग्रेस के नरम-पंथी और गरम-पंथी अपने मद्वेद भुला कर एक हो गया और दूसरा कॉंग्रेस और मुस्लिम लीक में लखनों समझोता हुआ और दोनों ने एक होकर संधर्स करने का निश्चे किया कॉंग्रेस के नरम-पंथियों और गरम-पंथियों में जो फूट वर्स 1907 के सूरत अधिवेशन में पड़ी थी वह लखनों अधिवेशन में समाप्त हुई और एक बार फिर गरम-द करके इनी बेसेंट बाल गंगा धर्तिलक के प्रयासों से एक बार कॉंग्रेस फिर से मंच पर आई अंबिकाचरण मजूंदार की अध्यक्षता में ठीक है और इस तरीके से जो है अब रास्ट्री आंदोलन संगठित तरीके से आगे बढ़ेगा आई उन कार्णों की नरम कर दिया था दूसरी तरफ स्रीमती एनी बेसेंट गरम पंथी नेताओं तिलक और उनके साथियों को कांग्रेस में लेने की लिए सहमत बनाने का प्रयास कर रही थी और उनके लगातार किये जा रहे इन प्रयासों का परणाम जो है सार्थक निकला और लखनों अधिव स्रीम लीग के मत्वी समझाता हुआ इसी एद्वेशन तरसल जिन्ना तिलक और एनी बेसेंट ने दोनु धड़ों को मिलाने में महतुपूर भूम का अदा की जिन्ना और तिलक दोनों ने ये महसूस किया कि भारत को सुतनता तभी मिल सकती है जब हिंदू मुसलिम एकता स् रखना है तो हिंदू मुसलिम को आपस में लड़ाए बिना ये संभव नहीं होगा और इस काम के लिए अंग्रेजों ने फूट डालो और राजकरू की पॉलिसी अपनाई ठीक है तो इसलिए एक तरफ अंग्रेज जहां फूट डालो और राजकरू की पॉलिसी पर काम कर रहे हैं वहीं जो है भारती रास्टी कॉंग्रेस में जो है समझोता कराने का प्रयास किया जा रहा है लखनों में कॉंग्रेस और मुसलिम लीग के बीच क्योंकि ये महसूस किया जा रहा है हिंदू-मुसलिम एकता ही भारती सुतंता का जो है मार्ग प्रशस्त करेगी यद्दप लखनों समझोता हिंदू-मुसलिम एकता के द्रिश से एक महत्पून कदम था फिर भी प्रिथक निर्वाचन जैसे मुद्दे पर सहमत जताकर कॉंग्रेस ने भविस स्विकृति चाह रहे थे प्रिथक निर्वाचन के स्विकृति चाह रहे थे यानि मुसलिम प्रतनिधियों का चुनाओं मुसलिम मद्दाताओं से किया जाए इस विशे पर स्विकृति चाह रहे थे और कॉंग्रेस ने इस समझोते के लालच में यही बात जो है सामपरदा काईक्ता के उदय का एक मुख्यकारण बनेगा। मुस्लिम लीग में भी समझाता हो गया। इस तरह से भारत में जो है राजनितिक उत्सा की जागरती हुई। लाकरोश को दूर करने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि भारत में ब्रिटिस सरकार ये चाहती है कि एक उत्तरदाई सरकार इस्थापित हो। और इस रिस्पॉंसबल गवर्मेंट को स्थापित करने के लिए वो सेल्फ गवर्नेंस सिस्टम को डेवलप करना चाहते हैं। सवसासी संस्थाओं का विकास करना चाहते हैं। उपलब्धियों में से एक था। तो इस आधिवेशन में ये तै हो गया कि अब कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग दुनों राजज़ेतिक छेत्र में एक दूसरे के साथ सहयोग करेंगे और भारती राश्ट्री आंदोलन के हित में एक साथ एक मंच से अपनी आवाज को बुल लीग ने अपना अलग अस्तित्व बनाये रखा तथा मुसल्मानों के लिए प्रथक राजनीतिक अधिकारों की मांग करती रही इस समझोते के परणाम सुरूब दुई राश्ट्र से धान भी उत्पन्न हुआ जी हां मुस्लिम लीग में के मांग को जैसे ही लखनो रही और दोनों के एक साथ भारत में नहीं सथ सकते इसलिए दोनों के लिए अलग-अलग तरीके की व्योस्था की स्थापना जरूरी हो जाएगी। अच्छा समझौता तो कर लिया मुस्लिम लीग ने कॉंग्रेस से, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि मुस्लिम लीग ने कॉंग्रेस की विचारधारा से पूरा सामंजस बना करके जो है उसके साथ मिल करके काम किया हो, समझौते के बाद भी वो अपने तरीके से अपनी राजनेतिक अधिक विधियों का संपादन करती रही और मुसल्मानों के लिए, क्योंकि मुसल्मानों के प्रतनित संस्ता के तौर पर वो खुद को देखती है, इसलिए मुसल्मानों के लिए प्रथक राजनेतिक अधिकारों की मांग उसके द्वारा की जाती रही, ठीक है, आगे चलकर कि जब असहयोग आंदोलन अस्थगित हो गया तो असहयोग आंदोलन के अस्थगित होते ही, ये समझधा भी भंग हो गया, जी हाँ, और कॉंग्रेस वा मुस्लिम लीग एक दूसरे के एक बार फिर से प्रतिदुंदी हो गये, यही वा समझधा था, जिसने भावी राजनीत क लिए सांपरदाइकता का बीज गोया मदन मुहन मालवी जैसे लोग तो लखनो समझोते के घोर विरोधियों में से एक थे वो किसी भी सूरत पर नहीं चाहते थे कि मुस्लिम लीग से समझोता हो और अगर हो भी तो कम से कम इस आधार पर ना हो कि हम मुस्लिम लीग की सर्थ को स्विकार लें जिसमें वो कह रही है कि मुसल्मानों के लिए प्रथक निर्वाचन ब्यवस्था की स्विक्रिक्सिकारोगती होनी चाहिए तो ये था हमारा टॉपिक लखनो समझोता जी हां लखनो अधिवेशन भारते रास्टी कॉंग्रेस का 1916 में होने वाला वार्सिक अ हमने देखा कि इसी अधिवेशन में जो है बाल गंगा धर तिलक और इनी बेसेंट के प्रयासों से गरम दल और नरम दल जो कि 1907 के सूरत अधिवेशन से अलग अलग चल रहे थे वो एक मंच पर आ गए दोनों ने एक साथ मंच शेयर किया दोनों ने आपस के मद्वेदों क को भुला कर रास्ट्री आंधोलन के लिए एक साथ प्रयास करने का संकल्प लिया ना सर्फ इतना बलकि मुस्लिम लीग और कॉंग्रेस के बीच भी इसी अधिवेशन में समझोता हुआ मुस्लिम लीग की सामपर्दाइक प्रतियुद प्रडाली की मांग को भारतिय रास्ट्री कॉंग्रेस ने स्विकार कर लिया परणाम सरूप मुस्लिम लीग कॉंग्रेस के साथ मिलकर रास्ट्री आंधोलन में सहिभागता दर्ज कराने लगी लेकिन चुकि मुस्लिम लीग की मांग प्रथक तिरवाचन की कॉंग्रेस ने स्विकार की थी इसलिए आगे चलतर के ये बहुत खातक सिद्ध होगा क्योंकि यहीं से सामप्रदाइक तक बीच बो दिया जाएगा तो इन शॉट ये बाते थी जो हमने लखनों समझोते से रिलेटेट देखी अब आगे बढ़ रहे हैं होम रूरूल लीग आंदोलन क्योंकि आज के टॉपिक में हमने दो विश्यों को पढ़ने का फैस्रा लिया है एक लखनों समझोता दूसरा होम रूरूल लीग आंदोलन चली देखें होम रूरूल लीग आंदोलन जो है कि यह भारत में तब कि शुरू हो रहा है कि जब कि पूरी दुनिया और उसमें ब्रिटेन भी है कि विशेश्टा ब्रिटेन प्रथम विश्युद्ध में उल्जे हुए है और इन परिस्ततियों का लाब उठाने की नियत से बाल गंगा धर्तिलक कौन बाल गंगा धर्तिलक और एनी वेसेंट के द्वारा वर्स 1916 में आयरलेंड की तर्ज पर हूम रूल आंदोलन चलाया जाएगा इन दोनों के जरिये हूम रूल आंदोलन चलाया गया और यह फैसला भी दोनों ने लिया कि आपस के में कोई मतभेद ना हो दोनों एक दूसरे के छेत्र में हस्तक छेप न करें इसलिए दोनों अलग अलग हूम रूल के जरिये हूम रूल आंदोलन के लिए आवाज उठाएंगे और इनी पेसेंट अपने समाचार पत्र न्यू इंडिया और कॉमन विल के जरिये इसके लिए प्रयास करती नजर आएंगे आए फिलाल यह संशेप में बताईगी कुछ बाते थी हम देखे हूम रूल लीग आं इत तो करता था जी हłaँ जो तदकाली न परिस्तितिया थी जिन में लगातार जो है भारती हित on देखा किया जा रहा था बृटिस सरकार के द्वारा प्रतम बेसी उद में भारतियों को जबरदस्ती उनकी मर्जी के बगर शामिल किया जा रहा था भारत के संसाथनों का इस् आये जाने हूम रूल आंधोलन प्रारम भूने के कारक क्या रहे? तेकि राष्टवादियों के एक वर्ग का मानना था कि सरकार का ध्यान आकरसित करते हुए उस पर दबाव डालना आवश्यक है और सरकार का ध्यान आकरसित करने के लिए एक मूमेंट की जरूरत थी और वो क्या होम रूल ली आंदोलर इतना ही नहीं बलकि मारले मिंटो सुधारों का वास्तविक सुरूप भी सामने आ गया था और इसके बाद नरम पंतियों को का ये भ्रम कि सरकार जो है उनकी भारतियों की बेहतरी के लिए काम करेगी या जो है सरकार न्यायपरी है और जब भारति क्योंकि समस्यां और मुश्किलों से फर्चित होगी तो जो है उसमें सुधार के प्रयास कर सकती ये सारे भ्रम दूर हो गये क्योंकि मारले मिंटो सुधार ने और उसके प्रावधानों ने ये इसपस्ट कर दिया कि अंग्रेजों की मन्शा भारत को विभाजित करने की है धर्म के आधार पर वर्द के आधार पर छेत्रेता के आधार पर किसी भी तरीके से वो भारत में समरस्ता कायम होने नहीं देंगे। और इन ही परिस्तितियों में भारत में होम रूर ली गांदोलन की शुरुआत हुई और परणाम सुरूप चुकि पहले से ही माहौल बन चुका है ग्राउंड तयार है इसलिए बड़े पैमाने पर लोग होम रूर ली गांदोलन से जुड़ेंगे और इसका जनाधार होगा ठीक है प्रत्रम विश्यूद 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 की प्रमुख महासक्तियों के बीच अपने अपने हितों को लेकर लड़ा गया था इससे अन्य देसों के साथ ब्रिटेन का वास्तविक चेहरा भी उजागर हो गया था युद्ध के बाद अंग्रेजों की वैसी इस्तिती में ये लगा कि ठीक है अंग्रेज भी पराजित हो सकते हैं और इससे भारतियों का होसला बढ़ा और उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ एक संगठित आंदोलन के लिए जो है खुद को तयार किया आयरलेंड के हुमरूल लिग के तरज पर बाल गंगाधर तिलक ने अंग्रीजों से प्रसासकी सुधारों की मांग की तिलक का मानना था कि हिंसा के प्रियोग से भारतिय सुतंता की प्रक्रिया में रुकावाट आ सकती है अता उन्होंने आयरिस हुमरूल जैसे आंदोलन के दोरा भारतियों की दसा में सुधार लानी की वकहले शुरू कर दी है तिलक मान रहे तिलक देख रहे कि उनके प्रभाव में या अन्युग्रवादी विचार धारा के निताओं के प्रभाव में भारत में कुरांतिकारी गत्विदियां भी चल रही है पर वो समझते हैं कि इस तरीके की क्रांतिकारी गत्विदियां भारती सुतंता की प्राप्त में सहायत नहीं बलकि रुखावट होंगी क्योंकि अंग्रेज जो है इसके एवज में दमनात्मक कारवाही करेंगे। पहले विश्युद के बाद एनी बेसंड ने भी भारती सुतंता आंदोलन को समर्थन देने के लिए आयरिस होम रूल लीक के नमूने पर भारत में आंदोलन प्रारम करने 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 किया। इनी बेसंड ने भारत एवं अन उपनिवेशों में स्वासासन की इस्थापना ही त्वभियान प्रारम कर दिया। उन्होंने जन सभाएं आयोजित की तथा न्यू इंडिया याद रखिएगा मैंने चर्चा की थी अभी और कॉमन विल नामक पत्र का प्रकासन किया और इसके जरिये जो है उन्होंने अपने लक्षों की प्राप्त के लिए लगातार प्रस्ताव पारित किये। इन पत्रों के माध्यम से उन्होंने अंग्रेज सरकार के सम्मुख भारत में स्वासासन की अस्थापना की मांग को बड़ी ही मजबूती के साथ उठाया। और इनी बेसंट ने अपनी लीग स्थापित की जो मदरास में जो है स्थापित हुई ठीक है तो बाल गंगा धर तिलक के नेत्रत में स्थापित होम रूर लीग का छेत्र है महरास्ट करनाटक मध्यपरांद और पराथ इसकी स्थापना जो है अपराइल 1916 में हुई दोनों 1916 में अस्थापित हुई थी तो भूलेंगे नहीं याद रखेंगे ठीक है अच्छा तिलक की होम रूर लीग के जो सचिव थे सचिव वो कौन थे जान लीजिए एनसी केलकर तिलक की होम रूर लीग के सचिव थे और बाल गंगाधर तिलक ने अपने समाचार पत्र केसरी और मराथा के जर이ह होम रूर के आंदोलन के उद्धेशों के प्राप्त के लिए रयास किया और स्वासासन की मांग कूं उठाया ठीक है ये केसरी समाचार पत्र व जो मराठी भासा में लिखा गया था और ये मराठा समाचार पत्र वो पत्र था जो अंग्रेजी भासा में लिखा गया था तो ना सिर्फ केसरी और मराठा जैसे समाचार पत्रों का किलक ने प्रकासम किया बलकि उनुके जरिये तो उद्सों का भी आयोजन किया गया और उसके सिवाजी महोच्व के नाम से तो गडपत उत्सो और सिवाजी महोच्व जैसे आयोजनों ने बहुत तेजी से जनता को जो है जोड़ने का काम के है लोगों ने भागिदारी दर्ज कराई और यहां आने वाले लोगों को राजनेतिक तोर पर जागरित करने का और अस्वासासन की मांग के साथ इनको जोडने का जो है लक्ष रखा था बालगंदा धर्थ तिलक ने ठीक है तो आप याद रखेंगे घडपत उत्सो सिवाजी महुत्सो तिलक से संबंदित हैं केस्री और मराथा समाचार पत्रों का सं पादन भी तिलक से संबंदित हैं तिलक की होमरूल लिग के उद्देश क्या थे देखें स्वराज की मां भासाई प्रांतों की अस्थापना और सिच्छा का प्रचार प्रसार तिलक की होमरूल लिग इन तीन मुख्य उद्देश्यों पर काम कर रही थी एक तो वो या धार पर प्रांतों की स्थापना के समर्थक थे और सिच्छा के परचार प्रसार के लिए भी वूआन भूलन चला रहे थी बालगंगा धर तिलक ने केसरी तथा मराठा समाचार पत्रों के माध्यम से होमरूल लिग के उद्देश्यों की प्राप्तिका प्रयास किया जह प्रपत उत्सो और सिवाजी महुद्सो भी प्रारंब किया गया जिसमें तीजी से लोगों ने भागीदारी दर्ज कराई और उनको राजनेतिक तोर पर सक्षित करने का काम किया जा सका आएए देखें बेसंड की होम रूली इसकी इस्थापनाएनी बेसंड ने की सितंबर 1916 में मदरास में ठीक है मदरास के अत्रिक लगभग पूरे भारत में इसकी शाखाएं खोली गई और इस होम रूली के सचिव थे जार्ज अरूंडे जहां महरास्ट में इस्थापित तिलक के नित्रतुमें होम रूली के सचिव एंसी केल कर थे वहीं जो है बेसंड की होम प्रतीजी से लोग उसमें जुड़े थे धीरे धीरे होमरूर लीग अंदोलन लोग प्री होने लगा तथा इसके समर्थकों की संख्या बढ़ने लगी अनेक प्रमुक राष्टवादी नेता मसलन मोती लाल नहरू जवाहल लाल नहरू भूला भाई देसाई चितरन जन्दास मदन मोहन मालवी, मोहमाद अली जिन्ना, तेज बहादूर सप्रू और लाला लाच पत्राय जैसे लोग होमरूर लीग से जुड़े थीक है इन में से कुछ नेताओं को अस्थानी साखाओं का प्रमुक्रियुक्त किया गया और अनेक आतिवादी राष्टवादी जिनका गोपाल कृष्ट गोखले की सरवेंट आफ इंडिया सोसाटी जिसके सापना गोपाल क्रिंग ने की ती कि अनीक सदस होमरूर लीग आंदोलन में सदसर्युक्त करेंगे या आप देख रहे एं कि भारत के सभी छेत्रों में कार्रत इसके साथ तेजी से जुड़ रहे हैं इ परिक्रमू का संपदन करेगा अपने उद्देशों की प्राप्थ के लिए। इनका मुख्य उद्देश भारतिय जन्मानस को हुम्रूल यानी स्वासासन के वास्तविक अर्थ से परचित कराना था। इन्होंने भारतियों को राजनेतिक रूप से जागरित करने के लिए प्रयास किया और इस दिशा में काम करने वाले बाकी सभी आंदों लोग को पीछे छोड़ दिया। करेंगे ताकि वो जग जगा करके स्वसासन की मांग को अंग्रीजों के सामने मजबूती से प्रक सके। तथा धन एकत्रित किया और सामाजिक कारियों का जो है उस धन का इस्तमाल भी किया। आईए जिन देखें कि होमरू लीक के प्रत सरकार का रुख क्या रहा। सरकार ने लीक के समर्थकों पर कड़ी कारवाही की तथा लीक के कारकरमों को रोकने के लिए दमनात्मक कारवाहियों का सहारा लिया। बालगंगा धर्तिलक के विरुद नयायाले में मुकत्मा तक दायर किया गया। जो 1917 में एनी बेसेंट और उनके सहयोगी बीपी वाडिया और जार्ज अरुंडेल को भी गिरफतार कर लिया गया। यानि तेजी से जो है दमनात्मक कारवाहि करके लीग के उद्देसों को जो है लीग को जो है मुशासित करने का अंवी जो ने प्रयास किया। और आम लोगों की भूमिका को अंदोलन में निश्चित किया। इन्होंने सुधारवादियों दोरा तै किये गए स्वतंत्रता अंदोलन की कारशैली को ही परिवर्तित कर दिया। यानि जो राजनेतिक कारशैली अभी तक चल रही थी वो होमरूर लीग आंदोलन के नित्रत में जो है चेंज की जाएगी और अब जो है सकती से स्वसासन की तरफ जो है आंदोलन को लेकर पढ़ेंगे लोगों। आंदोलन के जरिये दुझारू राष्टवादियों की एक नई पेढ़ी को जन्म दिया गया। और नया आयाम प्रदान किया ठीक है तो यह थी हमारी आज की क्लास लख ठीक है शुरू करते हैं अपना विशे भारतिये इतिहास और राष्ट्री आंदोलन देखे शाम छे बजे के वक्त में इंडियन हिस्ट्री एंड नेश्ट्रल मॉव्मेंट यारी भारतिये इतिहास और राष्ट्री आंदोलन विशे हैं मेंस की द्रिष्ट्टी से पढ़ रहें जैसा कि हमने मेंस के स्इलबस डिसकुशन के द्रूरान ये जाना था कि मेंस में मॉडरन हिस्ट्री से आने वाले प्रश्टением की संक्या ज़्यादा है अधिकान्स प्रश्ट यहीं प्रश्ण बनते तो प्राचे नितिहास और मधिकाले नितिहास से भी हैं लेकिन वहां से आने वाले प्रश्ण जो हैं कलाय स्थापत और साहित संस्कृत से रिलेटेड है आधुनी कि इतिहास के तरीके से मेंचन किया गया है कि 1757-1947 के बीच घटित प्रमुग घटनाएं और मातपूर्ण विक्तियों के संदर्व में प्रश्ट पूछे जा सकते हैं यही नहीं बलकि यह भी का गया है कि राश्ट्री आंदोलन के तीन चरण यानि उदारवादी उग्रवादी और गाधिवादी चरणों से भी प्रश्टों की संभावना बनी रहेगी आफ्टर फ्रेडम यानि सुतंतरता के बाद भारत से भी प्रश्ट आ सकते हैं इस लहाज से आधुनी के तिहास की महात्ता को देखते हुए हमने इस सब्जेट की शुरुवात मौडन हिस्ट्री से की और ऐसे बहुत से टॉपिक मौडन हिस्ट्री कर आया जो कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी की इस्थापना करेगा तता कॉंग्रेस को समाजवादी देश्यों की पूर्ति में जो है इस्तमाल करने का प्रयास करेगा आईए शुरू करें प्रेर्नास रोत पंडिट जवाहलाल नहरु और सुभाशन बोष्ट थे जंत अपनी रूस की याक्तरा के दोरान समाझवादी विचारधारा से पर्चित हुए उनका रुजहान समाजवादी विचारधारा की तरफ बड़ा आम आत्मी के हितों के प्रत्रिधी के तौर पर समाजवादी विचारधारा को उन्होंने स्वेकार किया और उन्होंने इस विचारधारा के पर जुमें अपनी आस्था विक्त करनी शुरू कर दी थी उनका साथ देते रहते थे सुभाशन बोज सुभाशन बोज भी जो आम जन्द के कल्यान के बारे में दिन प्रदिन लगातार जो है प्रयासरत हैं और अपनी गत्विदियों के माध्यम से आम आत्मी के हित का मार्क प्रशस्त कर रहे हैं और सामराजवादी सत्ता को चुरौती देने के प्रयास में सनल्लक ने उनोंने भी जवाहरलाल नेरुau और जो के साथ मिल करके समादमनी विचारधारा को प्रसारित करने का भारत में काम किया जवाहरलाल नेरुने वर्स 1927 में उपनवेśवादी नीतियोंच और सामराजवाद के विरोध में आयोजित अंतर रास्टी कॉंग्रेस में जो ब्रुसल्स में आयोजित की गई थी भाग लिया था ठीक है तो इस तरीके से उपने वेसवादी नीतियों और सामराजवाद के विरोध में जो सम्मेलन आयोजित हो रहा है ब्रुसल्स में उस अंतर प्रश्टिक कॉंग्रेस में भाग लेते हैं जवाहलाल नहरू और वहां से उनका समाजवादी रुजान और कुखता हो जाएगा। परस 1927 में जवाहलाल नहरू ने सोवियत ग्रूफ की यात्रा की और सोवियत समाज से इस यात्रा के दौरान काफी प्रभावित हुए और वहां से समाजवादी विचारधारा को जो है आत्मसाथ करके वो भारत वापस आएंगे। 1927 के बाद समाजवादी विचारधारा से प्रेरित हो कर पूरे देश में युवा संधठन इस्थापित हुए और युवाओं के सैकड़ो अधिवेशन आयूजित किये गे। वरस 1928 में जवाहलाल नहरू ने अखिल बंगाल छात्र सम्मेलन को संबोधित भी किया। जवाहलाल नहरू ने अपने संबोधन में सामराजवाद, मूझी वाद और जमीदारी प्रथा की कटवा आलोशना की और समाजवादी विचारधारा को अपनाने के लिए युवकों को प्रेरित किया। जवाहलाल नहरू अपने संबोधनों में अपने मंच के माध्यम से अपनी कारशली के जरिए समाजवादी विचारधारा के तरफ अपना रुझान वेक्त कर रहे हैं। करता बनेंगे। दुसरा वो विचारधारा जो भारत में सर्वारा वर्क का खल्यान सुरिश्चित कर सकती है। आम आदमी किसानों मजदूरों के हितों का प्रतनेद्ध कर सकती है। उस विचारधारा को स्विकार किया जाना ही चाहिए। और इस तरीके से अखिल बंगाल चात्र सम्मेलन में जवाहलाल नेरू ने अपने संबोधन के दौरान जहां एक तरफ उजीवादी ताक्तों का जो है अक्की आलोशना की उनके खिलाफ अपने आक्रोश की अव्यक्ति की वहीं समाजवादी विचारधारा में अपनी आस्था व्यक्ति करते हुए युवाओं को भी इस विचारधारा को अपनाने के लिए उन्होंने आमंतरित किया वर्स 1929 की आर्थिक मंदी पूजीवादी देशों की दुरगती को देखते हुए समाजवादी विचार अधिक तेजी से लोगप्री होने लगे तरसल 1929 में वैश्विक आर्थिक मंदी और इस आर्थ पूरा विश्व लगबग आ चुका है खास करके सभी पूजीवादी देश सोवियत रूस आर्थिक मंदी के प्रभाव से लगबग मुखत रहा था यानि वहां आर्थिक मंदी ने कोई बुरा असर नहीं दिखाया था तो ऐसी इस्तिती में लोगों की आस्था समाजवाद में पढ़ेगी और पूजी वादी जो है विचारधारा से उनका मुखत होगा ऐसी इन परिस्तितियों में तेजी से समाजवादी विचारधारा के समर्थक जवाहर लाल नहरू ने 1929 में एतिहासिक कॉंग्रेस भारती राष्टी कॉंग्रेस के लाहौर अधिवेशन में अ अध्यक्षता में उन्हों ने मुखर तोर पर समाजवादी विचारधारा के प्रत अपना रुझान विक्त किया और सामराजवादी विचारधारा को काक की आलोचना की और उसके प्रत अपने अप्रोश की अभिवेक्ति की यहां ये वही लाहौर अधिवेशन है जिसमें बार जो है स्वाधिन्ता प्राप्त को भारतिये राज्ट्री कॉंग्रेस ने अपना लक्ष गूसित किया था कि लाहौर अधिवेशन लाहौर में रावी नदी के तटपर हुआ था रावी नदी के तटपर कब वर्स 1929 में अध्यक्ष कौन हुए थे अध्यक्ष हुए थे पंडित जवाहर लाल नहरू इस अधिवेशन में कॉंग्रेस ने स्वाधिन्ता प्राप्ति को अपना लक्ष नर्धारित किया लक्ष गूसित किया चीक है ताथी ये संकल्म भी लिया था कि जब तक जो है हम स्वाधिन नहीं हो जाते नहीं होते तब तक आने वाली वर्सों में प्रतेक 26 जन्वरी को हम स्वाधिन्ता दिवस के रूप में मनाएंगे ठीक है और इसी संकल्म का त्रमान रखते हुए इसी 26 जन्वरी की गर्मा को बरकरार रखने के लिए आज आदी तो हमें 15 अगस्त को मिल गई थी और हमारा संविधान 26 नॉंबर 1949 को बन कर तयार हो गया था और संविधान सभा के सदस्यों ने जन्ता के बिहाब पर उसे अंगी कार भी कर लिया था लेकिन हमने संविधान का कुछ हिस्सा ही लागू किया था संविधान को पूर्ण रूप से 26 जन्वरी को लागू किया जिससे कि 1929 में लिया हुआ ये संकल्प जो है 26 जन्वरी की गर्मा को बरकरार रखा जा सके तो इस लाहोर कांग्रेस के में अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे पंडित जवाहालाल नेहरू और इस अधिवेशन में बड़े मुखर तोर पर जो है बिगुल्फू का और अपनी विचारधारा जो है समाजवादी विचारधारा को लोगों के सामने जाहर किया, समाजवादी रुजान उन्होंने व्यक्त किया, वर्ष 1936 तथा 1937 में पुना जवाहरलाल नहरू कॉंग्रेस के अध्यव चुने गए, तो आप देख रहें कि के अंदर, अब ऐसे में अगर कोई बड़े कत का व्यक्ति जो है, वो समाजवादी विचारधारा को अंगी कार करेगा, तो कॉंग्रेस के उद्देशों पर, नीतियों पर, पॉलिसीज पर, उनकी कारशैली पर भेज का प्रभाव पड़ेगा, और कॉंग्रेस के मंच से त बंब और 18o के अंदर जवहाद लाल नहरू के प्रयासों से समाजवादी विचारधारा का प्रसार होने लगा, इसकार में सुभास्चन्द बोज ने भी जवहालाल नहरू की मदद की, सुभास्चन्द बोज जवहालाल नहरू 1929, 36 और 37 में अग्रिक्ष्वत पर रहे, मही सुभास्चन बोज 1938 में और 1949 में भारतिय राश्ट्री कॉंग्रेस के अध्यक्ष बनेंगे तो इस तरीके से सुभास्चन बोज भी अध्यक्ष परपर तक पहुंच रहे हैं उनका भी महत्पूर कद है उनका रुजान भी समाजवादी विचारधारा की तरफ है नेरु का रुजान अल्रेडी समाजवादी विचारधारा की तरफ था यानि कुल मिलाकर कॉंग्रेस के अंदर ही या अग्रिम पंक्त के राजनेताओं में दो महत्तुपूर्ण विक्तियों का समाजवादी जुकाव जो है समाजवादी विचारधारा की प्रसार का पूरा का पुरा महौल तयार करेगा, ग्राउंड तयार करेगा, यानि इससे पहले कि कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी की अस्थापना हो, हम देख रहे हैं कि कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी की अस्थापना से पहले ही, जो है समाजवादी पार्टी की अस्थापना का मार्ग प् तोसलिस्ट पार्टी अच्छा इससे पहले कि कॉंग्रेस समाधवादी पार्टी को पढ़ें इसकी गत्विदियों को पढ़ें इसके नित्रत्युकरताओं की नित्यों को जाने यह इस पस्ट कर दूं मैं कि यह कोई एक अलग राजनेतिक दल नहीं है अभिशारम में इसका रास्तित्तु कॉंग्रेस से प्रिथक राजनेतिक दल के रूप में नहीं है बलकि यह कॉंग्रेस के अंदर ही कॉंग्रेस के निर्देशों का पालन करते हुए आम जनता के हित्व में कमाजवादी कि पूर्ति में विश्वास रखते हैं इसका मतलब यह न समझा जाए कि कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी जो है स्थापना जो है यकभयक नहीं हो गई इसके लिए कई चर्णों में प्रयास दिखाई पड़ते हैं आरंभिक प्रयासों की अगर बात करें हम तो जैप्रकाश नारायन ठीक है जिनने लोकनायक की उपाद दी गई है लोकनायक आम जनता में इनकी लोकप्रीता को देखते हुए इन्हें ये उपाजप्रदान की गई थी पूलन प्रसाद वर्मा और कुछ अन्य समाजवादी विचारधारा के समर्थकों ने मिलकर जुलाई 1931 में बिहार में समाजवादी पार्टी की अस्थापना की थी ठीक इसी क्रम में वर्स 1933 में पंजाब में भी एक समाजवादी पार्टी का गठन किया जा चुका था यह इस तरीके से आप देख रहे हैं कि भारत में अलगबक सभी छेत्रों में सभी वर्मों के भी समाजवादी विचारधारा पहुंच चुकी है और वो समाजवादी विचार समाजवादी पार्टी जो 1933 में गठित की जा चुकी थी और फिर इसी का कड़ी में आगे चलकर वर्स 1934 में 1934 याद रखिएगा इंपॉर्टन डेट है जेल में बंद कुछ यूवा कॉंग्रेसी नेताओं ने आरस्परिक विचार विमर्स कर समाजवादी पार्टी बनाने समाजवादी का प्रस्ताव रखा आचार नरेंदेव जैप्रकाश नारायन मीनु मसानी और अशोक मेता जैसे समाजवादी विचारधारा के समर्थकों ने 22 अक्टूबर 1934 को पंबई में कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन किया तो इस तरीके से कॉंग्रेस पंबई में गठित की गई 22 अक्टूबर 1934 को ठीक है जैप्रकाश नारायन और आचार नरेन देव के प्रयासूं से अगे बढ़ेंगे के समाज कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी के सभी सदस्त मांगते थे कि कॉंग्रेस राश्टी संधर्स का नेत्रत्त करने वाली आधार भूत संस्ता है देख रहें किस तरीके से वो कॉंग्रेस के अस्तित्त में अपनी आस्था वेक्ति करते हैं उनका मानना है कि कॉंग्रेस ही है जो राश्टी संधर्स का नेत्रत्त करने वाली एक आधार भूत संस्ता है कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी का मुख्य उद्देश का अभिन अंग बने रहकर समाजवादी ढंग से स्वराज की प्राप्ति और उसके बाद समाजवाद की इस्थापना करने का प्रयास करना था तो कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी का उद्देश कहीं से भी भारतिय राष्टी कॉंग्रेस की मुखालफत करना नहीं है या उससे अलग किसी धारा की इस्थापना करना नहीं है बलकि इनका उद्देश है जो इनोंने घोसित कर रखा है वो है कॉंग्रेस समाजवादी स्थापना करना। जयप्रगाश नारायन ने समाजवाद ही क्यों तथा आचार नरेंदयों ने समाजवादी एवं रास्त्री अंडोलण जैसी अपने पुस्तकों gehen को घंज करके समाज समाजवाद का दामन की लोगों ने क्यों थामा था और इसकी कारशयली क्या होने वाली है। प्रक्रिया को संचालित कराना चाहती थी। जो इनका उद्देश है वो क्या है। यह चाहते हैं कि कॉंग्रेस जो है समाजवादी द्रिश्ट ही अपनाए। इनका फोकस होगा और वर्तमान आर्थिक मुद्दों पर इन्होंने 15 सुत्री कारिकरम का प्रविपादन किया और यह चाहते हैं कि उसके जरिये आर्थिक विकास की प्रक्रिया का संचालन किया जाए। और इनी उद्देश्यों को ध्यान में रख करके कॉंग्रेस पार्टी ने निर्णे लिया कि भारत के सभी वामपंथी दलों को एक हो जाना चाहिए। यहां पीसी जोसी के नेत्रत्त में बड़ी संख्या में सामयवादी कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी में शामिल भी हो गए। तो कि सामयवादी दल और उनके अनुसंगी संगठन 1934 में अवैद भोसित किये जा चुके थे। इसलिए उन्हें अपना अस्तित्तों बचाये रखने का एक बेतर विकल्ब नजर आया कि उन्होंने मेरर सम्मेलन में किये गए आवाहन को आधार बना करके कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी में शामिल हो जाना उचित समझा। वर्स 1936 से 1942 के दौरान कम्मिनिस्टों ने केरल, आंध प्रदेश और पंजाब में शक्तिसाली किसान आंदोलनू का नेत्रत्तों किया। लेकिन सामिवादियों का कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी से गड़ बंदन जादा दिनों तक नहीं चल सका। तो अगर देखा जा ये हिंसात्मक गद्विधी अपनाने के ज़्यादा पक्षधार हैं सामिवादी, इसलिए कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी के तहट उनकी बहुत दिनों तक निवने वाली नहीं थी। लेकिन फिर भी जितना वक्त उन्होंने कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी के साथ इस दौरान उन्होंने बड़े पैमाने पर जो है आंदोलनों का नित्रत्यों किया और पूरे सामर्थ के साथ जो है समाजवादी पार्टी को मजबूती परदान की। तो तिये विशुद के दौरान कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी ने सामवादीों को निकाल बाहर कर और इस तरीके से अब कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी और साम्मेबादी दल जो है वो अलग-अलग अपने उद्देश्यों की पूर्थ में सनलगन होंगे। उसे आप भूमिगत आंदोलन के नाम से जानते हैं। ठीक है? इसी आंदोलन के तहट जो है उन्होंने भूमिगत रेडियो और तमाम और गदविधियों का समपादन किया जिसके जरिये वो जो है आंदोलन कारियों तक मैसेज पहुचाते थे और अंग्रीजों के खिलाफ उन समाजवादी नेता इसमें भारत की आजादी के लिए अपना योगदान दे रहे थे दरसल इस आंदोलन में महत्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया और इसके बाद बहुत तेजी से ब्रिटिस सरकार ने जो है कॉंग्रेस के लगभक सभी प्रमुक नेताओं को गिरफ के नेताओं के जरिये बड़ा सहारा मिला जिन्होंने आंदोलन की गद्विधियों का जो है नेत्रत कि लिए पार्टी 1947 तक राष्ट्री आंदोलन और कॉंग्रेस को दिरंतर शक्तिसाली बनाने का कारे करती रहें इस तरीके से आप देखेंगे कि कॉंग्रेस समाज़ादी पार्टी ने भारत की आजादी तक लगातार जो है राष्ट्री आंदोलन में अपनी महतुपूर्ण भूंका अदा की और साथ ही बारतिय राष्ट्री कॉंग्रेस को उसके लक्षों की प्राप्ति में सहायता देती रही वर्स 1948 में कॉंग्रेस समाज़वादी पार्टी ने अपने नाम से कॉंग्रेस शब्द हाटा लिया और एक नई समाज़वादी पार्टी की अस्थाप्त लिया यहां से कहानी कुछ बदल जाये दरसल एक लंबे अर्से से 34 से ले करके 1948 तक कॉंग्रेस के अंदर ही रह करके इन्होंने अपनी सभी गद्विदियों का संपादन किया तो यह सवाब खड़ा होता है कि आखिर ऐसी कौन सी परिस्ति उत्पन हो गई जब कॉंग्रेस समाज़वादी पार्टी के नेताओं ने खुद को कॉंग्रेस से अलग करके एक नई समाज़वादी पार्टी की अस्थाप्त दरसल कॉंग्रेस पर दक्षडपंतियों का प् पेच्छित महसूस कर रहे हैं यहीं नहीं बलकि वह अपने उद्यस्यों की पूर्टी भी नहीं कर पा रहे हैं ऐसे इस्तिति में उन्हें प्रतीत होता है कि कॉंग्रेस से अलग हो जाने में ही उनकी भेधरी है इसलिए उन्होंने अलग हो करके नई समाज़वादी इसलिए हुआ था कि कॉंग्रेस के अंदर रहकर उसे मजबूत किया जाए और उसकी नीतियों में परिवर्तन और संसोधन किया जाए तथा उसकी पॉलिसीज को जादा जो है आम जनता के हित में और सर्वहारा कल्यान के हित में प्रेरित किया जाए कॉंग्रेस में लेकिन सदयों दक्षिर पंथी नेताओं का वर्चस रहा इसलिए कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी अपने प्रगत शीलू देस्यों को पाने में असफल रही दक्षडपंथी, कॉंग्रेसी, समाजवादियों को अंतर रास्टरवादी कहते थे और इन्हें देश की सुतंता के संग्राम में अविश्वस्नी मानते थे तरसल समाजवादी विचारधारा का गोमुख जिसे आप कह सकते हैं उद्गम कह सकते हैं वो है जो है रूफ ऐसी इस्तिती में दक्षडपंती कभी भी ये सुईकार नहीं कर पाए कि भारत में समाजवादी ये सुता इस पूर तरीके से अपने उद्देश्यों और लक्षों का निर्धारण करते हैं उन्हें हमेशा लगता रहा कि ये रसिया से प्रवावित हैं और उन्हीं के द्वार कि समाजवादी कांधीसी की समझोता वादी नीत के विरोती थे ते और किसी भी शक्ल में किसी भी रूप में मनसा वाचा दे से हिंसा के विरोधी ठीक है जबकि समाजवादी आवशक्ता अनुसार ससस्त्र आंदोलन ससससंघर्ष के भी पचदर हैं उनका कहना है कि टिट फॉर टेट अगर ज़रूरत पड़े तो बेहतर उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए आम आदमी के कल्याण के लिए ठीक है औ जबकि गांधी जी को किसी भी प्रकार का वर्ग विभाजन स्विकार नहीं था अगर समाजवादियों की जो पॉलिसी थी उस पॉलिसी को ध्यान में रखकर उन्होंने आर्थिक आधारों पर संगठन स्थापित किये होते तो ऐसे में एक वर्ग भुर्जवा वर्ग और ए स्विकार करने के मूड में नहीं थे और उन्होंने इसे जो है स्विकार किया भी नहीं इन परिस्कतियों में जब समाजवादी अपने उद्देशों की प्राप्ति और उसके लिए प्रत्न नहीं कर पा रहे हैं तो उन्होंने कॉंग्रेस से अलब होना ही बेहतर समझा समाजवादी लोकतांत्रिक औद्योगिक रास्ट का निर्माड करना चाहते थे जहां आय का लगभक समान वित्रण यहां आय के समान वित्रण का उद्देश लेकर समाजवादी जो है भारत में लोकतांत्र को समाजवादी लोकतंत की तरफ मोलना चाहते थे और गांधी जी के अनुसार कॉंग्रेस में समाधवादी गुट का निर्मार स्वागत योगी था किन्तु उनके कारिकरम सुईकार करने योगी नहीं थे। के अपनाय कारशैलिया निर्धारित की ये सुईकार करने काबिल नहीं थी। कि कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी ने लोगप्रिय समाजवादी नारू के माध्यम से आम जन्मानस को राश्ट्री आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रिरित किया था। पार्टी ने किसानों और स्रमिकों को संगठित किया और उन्हें राश्ट्री आंदोलन में भागीदारी के लिए तैयार किया। तरसल कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी के अगर योगदान की चर्चा करें, यह उनका प्रमुख योगदान है भारति राश्ट्री आंदोलन में, क्यूंकि उन्हें आम्चत्थ्त, मजदूरों को, किसानों को, अनि पिछड़े वर्गों को राश्ट्री आंदोलन की जुबे साथ बज़े के वक्त में आप मेरे साथ जुड़े हैं यूपी पेसी है और बाकी स्टेट कमिशन साथ ही यूपी ट्रॉपल सी को ध्यान में रख करके लॉंच की गए प्रिलिम्स बैस से जिसमें हम जिस सब्जेट को लेकर आगे बढ़ रहें व्हो है भारती इतिहास और रास्ट्री अंदोलन, कि विशच को पढ़ने-पढ़ाने के क्रम में हमने आधुरी मेंस और प्योंदिन और करने की मत्रूंआधोर्ष इचि法 क्राण के अलगरे आ इस्पर करने क्रेंनोंद के पेपर एनाल सेस के बाद हम इस मतीजे पर पहुंशते हैं कि एक्जामश में आने वाले प्रश्णों में से हमने आधिकास प्रश्णार की इतिहास की शुरुद करने का पैसला लिए औरनिस्ट्री के तमाम टॉपिक पढ़ते पढ़ाते इस वक्त जिस टॉपिक के साथ हम आगे बढ़ने वाले हैं वो टॉपिक है विदेशों में क्रांतिकारी यांदोलन यहां revolutionary movement in foreign हमने देखा किस तरह से Congress की अस्थापना के बाद हारम भी 20 वर्सों में Congress में उदारवादी विचारथारा का प्रभाव रहा और उदारवादी विचारथारा के नेत्रत्त में Congress अपनी राजनेतिक उद्देश्यों की पूर्त में सल लगते हैं कि वो दौर था जो सुरवाती 20 सालों में प्राष्णापत रियाशनाओं और विन की बेहतरी के लिए कोई कदम उठाएगी यानि उनको अंग्रेशों की नयाय प्रिता में पूरा विश्वास था इस वजह से उन्होंने जो है अंग्रेजों के हिर्दय में भारतीयों के प्रज्य समेदना जगाने का प्रयास किया सभाय आयोचित करके प्राष्णापत्र द उग्रवादी विचारधारा का प्रभाव बहुत तेजी से बढ़ने लगा और इन्हें जनता के बीच में लोग प्रेता भी हासिल हुए इस विचारधारा का प्रसार करने का स्रे जाता है लाला लाशपत्राय बालगंगा धन्तिलक और विपिन चंद्रपाल जैसे निताओं ये वो लोग थे जिनका मानना था कि देश हमारा मुश्किले हमारी चुनोतिया हमारी तो आप किसी विदेशी के सामने जो है कटोरा लेकर भीग क्यों मांगेंगे हम गड़गड़ाएंगे क्यों देश हमारा है मुश्किले हमारी है हम हक से मजबूती से अपनी समस्याओं क उनके सामने रखेंगे और इस तरीके से उग्रवादी विचारधारा के प्रभाव में बंगाल विभाजन के बाद सुदेसी आंदोलन और विद्यसी बहिसकार की नीत पर किया गया और एक हद तक यह आंदोलन अपने उद्यस्यों की पूर्थ में सफल भी रहा इसी समय सुदेसी आंदोलन और विद्यसी बहिसकार जैसी नीतियों को जो है भारत के बंगाल के बाहर भी संपूर भारतिये राजिचेत्र में लागू करने की मांग करने लगे थे उग कारशैली को अपना कर आगे पढ़े जबके उगरवादी यह समझ रहे कि बदलते परिस्थिती के हिसाब से कारशैली भी बदलनी आवश्यक है और इसलिए वह लगातार इसके लिए प्रतिसील रहे नीस सो पांच के बनारस अधिवेशन में स्वराज प्रात कीत को अपना लक्ष बनाया गया यह उदा उग्रवादियों का ही प्रभाव था जब गोपाल कृष्ण गूखले की अध्यक्षता में होने वाले बनारस अधिवेशन में इस तरह के प्रस्तावाई उदा उग्रवादियों ने फैसला कर लिया कि भारतिय रास्टी कॉंग्रेस का अध्य लालाश्पत राय के सिफारिश पर नाम इनकी सहमति से लालाश्पत राय का नाम अध्यक्षपत के लिए आगी किया गया उदारवादी बिलकुल नहीं चाहेंगे कि उग्रवादियों के बीस से कोई जो है कॉंग्रेस का अध्यक्ष बने इसलिए उन्होंने दादा भाई औरोजी का नाम आगे कर दिया दादा भाई नोरोजी जो कि वय वरिद्ध कॉंग्रेस ही नेता हैं जिनका समान उदारवादी और उगुरवादी दोनों ही करते हैं इसलिए जब इनके नाम का विशय आया तो उगुरवादियों ने लाला लाश्पत्राय का नाम पीछे ले ल लेकिन इसका होना निश्चिन्थ हुआ था पहले नाक पूरी तूरत अधिवेशन में अब उगुरवादियों के सब्रका बान तूट गया दोनों के बीश में पढ़की पढ़का की इस्तती बन गई और कॉंग्रेस में विभाजन हुआ कॉंग्रेस दो भागू में विबत हो गई गरमदल और नरमदल ठीक है यह उग्रवादी ही है यानि गरमदल के लोग जिनके प्रभाव में एक तरफ तो जो है मजबूती से अपने विचार रखे जा रहे हैं दूसरी तरफ इनी की विचारधारा का असर कुछ युवाओं ने ऐसा ले लिया कि वो क्रांतिकार आंदोलन बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन पंजाब में क्रांतिकारी आंदोलन भारत के अन्य भागों में क्रांतिकारी आंदोलनों की चर्चा कर ली है और आज उसी क्रम में हम आगे बढ़ रहे हैं और हमारा टॉपिक है विदेशों में क्रांतिकारी आंदोलन यहां उ आजिए देखें जाने कि विदेषों में क्रांतिकारी अंदोलन किन परिस्थितियों में जो है अगे बढ़ रहा है जCause strikes प्रियास कर preciousieur और वहां भारत की आजादी के लिए लोगों को संगटित करने का प्रयास कर और किस हद तक उनको इस प्रयास में सपलता मिली और इसका प्रभाव भारत में और प्रभेसिक सत्ता के नीदियों में किस प्रकार परिवर्तन के रूप में देखा गया ये सब भी जानना हमारा परिस्थितियां जिन में विदेशों में तांतिकारी या अन्दोलर के उग्देश से कांतिकारी या अंदोलर के उग्देश से अंगठ्षनों की अस्थापना की गई तो इस तस चलें शुरू करें देखिए प्रिटिश शासन के दमन से भारत में अपनी गद्विधियां जारी रखने में असमर्थ भारती क्रांतिकारियों ने विदेशों में जाकर वहां से अपनी योजनाओं को संचालित किया अगर भारत में करांतिकारी गत्विधियों का संपादन कर रहे हैं ये तो इनको बिटिस सरकार की दमनात्मक नीतियों का सामना करना पड़ रहा है और इस तरीके से अपने उद्देशों में सफल होने से पह विदेशों में पहुचेंगे और वहां अपनी क्रांतिकारी योजनाओं को संचालित करने का प्रयास करेंगे उद्देशन के वही हैं तो भारत में रहकर के खलांतिकारी Turkey गत्विधियों के संपादन प्रकट करना चाहेंगे इसमें उन्हें प्रवासी भारतियों और कुछ मित्र देशों के क्रांतिकारियों से सहायता भी प्राप्त हुई तो जब भारती क्रांतिकारी जो है भारत में अंग्रेजों की दमनात्मक कारवाही के भैसे भारत से पलाइध होकर विदेशों में चाहेंगे अपनी योजनाओं को संचालित करना चाहेंगे तो इस कार में उनको जो है कुछ प्रवासी भारतियों और मित्र देशों के क्रांतिकारियों से भी मदद मिलेगी उन्होंने लंदन USA, Berlin, काबुल, पेरिस, जापान यादियस्थानों को अपना केंदर बनाया और बहुत ही सफलता पूर्वग यहां उन्होंने क्रांतिकारी गद्विधियों का जो है संगठन किया और तमाम लोगों को उसके तले जोड़ा और भारत में अंग्रेजों के अपनी बेसिक नीति पर भी जोर दिया आएए देखें ऐसे कुछ प्रमुक संगठन जो है इंडियन होम रूल सोसाइटी यहां इंडिया होम रूल सोसाइटी इसकी अस्थापना वर्स 1905 इस्थी में की गई लंदन में और इसकी अस्थापना के पीछे जो सुझाव महतुकूर्ण है वो हीड़ स्याम जी कृष्ण वर्मा के इन्होंने को इंडिया हम रूल सोसाइटी की स्थापना का सुझाव दिया और इनके सुझाव से प्रेरित होकर 1905 में लंदन में इंडिया हुम रूल सोसाइटी का मार्ग प्रशस्तव या इसके तक्त्य में आ गई स्थापक थे इसके स्याम जी क्रिष्ट वर्मा हम सभी जानते हैं कि Home Rule Society के स्याम जी प्रेश्ण वर्मा है है इंडिया Home Rule Society नामसे इस पस्ठे कि इसकी स्थापना वले ही लंदन में हो रही हो लेकिन इसके उद्देश जो है वो भारत में जो है भारतियों की समस्याओं को दूर करने और उभें विदेशी दास्ता से मुक्त दिलाने के लिए हैं इसलिए इनका उद्देश होगा भारत में स्वाशाशन की अस्थापना भारत में स्वाशाशन कि इस्थापना इंडिया होम रूल सोसाइटी का मुख्योद्दे से होगा अगर इंडिया होम रूल सोसाइटी के सदस्यों की बात करें तो मदनलाल धींगरा लाला हर्दयाल अला हर्दयाल अजीद सिंग और वीडी सावर कर इसके सक्री सदस्यों में से एक थे हमने जाना इं 1905 में लंदन में हेडमेन के सुझाव पर हुई सुसाइटी का उद्देश भारत में स्वसासन की इस्थापना करना है उसकी प्राप्ति करना है और इसके सक्ने सदस्यों में मदनलाल धींगरा लाला हर्दयाल अजीद सिंग और वीडी सावरकर प्रमुक थे ठीक है विदेशो सबसे पहली इस्थापित करांतिकारी संस्था की यहां याद रखिएगा कि भारत से बाहर विदेश में इस्थापित पहली करांतिकारी संस्था कि इंडिया हुआ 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 है ओम रूल सोसाइटी थी अगे बढ़ते हैं कि स्यांग जी द्वारा लंदन में भारती हितों के प्रचारपसार हेतू एक पक्त्र इन्डिय स्योसियो लॉजिस्ट का संपाधन किया गया और भारती आगंतुको के निवास है इंडिया हाउस की अस्थापना की गई पाद में यही इंडिया हाउस प्रांतिकारियों की गद्विधियों का प्रमुख केंद्र बन जाएगा तो ना सिर्फ इन्हों ने होम रूल सोसाइटी की अस्थापना की स्यामजे कृष्ण वर्मा ने बलकि इन्हों ने भारती हितों को से अंग्रेजों को परचित कराने के लिए उसक समर्थन में लोगों को जो है इकठा करने के उत्यस से इंडियन सोसियोलाजिस्ट पत्र का संपाधन भी किया तो याद रखेंगे इंडियन सोसियोलाजिस्ट पत्र के संपाधक कौन है स्यामजे कृष्ण वर्मा कितना ही नहीं बलकि भारती आगंतुकों के निवास के और यहीं इंडिया हाउस आगे चल करके क्रांतिकारी गद्विधियों का प्रभुख के इंडर बनेगा नेक्स्ट नौ मई 1905 को इंडिया होमरूल सोसाइटी की तरफ से 1857 के प्रिथम स्वाधिन्ता संग्राम की वार्षकी मनाई गई इसके अध्यक्ष जेट लाल मोती लाल पारिक थे इंडिया हाउस जो है इंडिया होमरूल सोसाइटी जो भारत वारती समस्थाओं को विश्वस्तर पर रखना चाहती है जिसका उद्देश है कि वो विश्वस्तर पर भारत की समस्याओं और उप्रिविसिक नीटियों से होने वाले उंके उत्विडन से लोगों को परचित क इसी उम्रूल सोसाइटी के तरफ से 1857 के पुर्थम स्वाधिनता संग्राम की वारसिकी मनाई गई ठीक है 9 मई 1905 को और जिसके अध्यक्ष जो है जेठलाल मोतिलाल पारिक थे ठीक है स्याम जी और उनके सहयोग्यों की बढ़ती हुई क्रांतिकारी गत्विधियों के कारण प्रिटिस सरकार का ध्यान जब उनकी ओर गया तब 1906 इसनी में स्याम जी लंदन से जाकर पेरिस में बस गए कहां बस गए पेरिस में बस गए क्यानि जब लगातार जो है उनके द्वारा हुंगूल सोसाइटी के तहट भारत की समस्याओं के समधान की दिशा में प्रियास किया जाएगा प्रांतिकारी गत्विधियों का पूर्साहन दिया जाएगा इंडिया हाउस जो जिसकी अस्थापना उन्होंने की थी भारती आ कहां पेरिस में वर्स 1906 में इंडिया हाउस का नित्रत अब वीडी सावरकर के हाथ में आ जाएगा वर्मा चले गए पेरिस और लंदन में स्थित इंडिया हाउस का नित्रत अब आ गया विनायक दामोदर सावरकर या वीडी सावरकर के हाथ में इसी समय उन्होंने 1857 की क्र सुतंता संग्राम भी सिद्र किया राष्टबादी इतिहास का रहें अता इन्हों ने जो है 1857 के विद्रोग को जहां लोग एक तरफ सैनिक विद्रोग उसलोग बरबरता के खिलाब सब्वेता का संघर्स कह रहे हैं वहीं पर जो है इसको विडी सावरकर ने भारत का पहला कि हम जानते हैं कि आर्सी मजुंदार इसके ठीक उलट कहते हैं कि ना तो ये पहला था ना रास्टी ना ही सुतंता संग्रा ठीक है तो कुल में लाकर कि 1906 में जब लंदन से राष्चाम जी क्रिष्ट वर्मा जो है पेरिस पहुंच गए तब लंदन इस्थित इंडिया कि रखना है विलियम करजन वाली की हत्या किस में की और किस कारण से इंडिया हाउस जो कि करांतिकारी गत्विधियों का गेंद्र बना था जिसकी इस थापना जो है फार्तिया आगंतुकों को आस्र देने के लिए स्याम जी कृष्ट वर्मा के द्वारा की गई थी वह ठीक है मदनलाव धींगरा ने एंक जुलाई उननीस सो नौ को लंदन में भारत सचु विलियम करजन वाईली की पोली मारकर हत्या कर दी अच्छा क्या कारण था जिसके चलते मदनलाव धींगरा ने जो है बिलीम करजन वाइली की हत्या की बारत सच्चु के थ्या की करजन वाइली ने उदयपुर रियासत के रेजिडेंट की हैसियत से क्रांतिकारी शाम जी कृष्ट वर्मा को उनकी आसामान घद्विधियों के कारण पूर्ण में बहुत प्रताड़ित किया था अता अपने संस्था के संस्थापक के अपमान का बदला लिने हे तू भींगरा ने वायली की हट्या तो किल मिला करके इंडिया हाउस के सदस है मदला डीगरा और इंडिया हाउस के संस्थापक कौन है तो इंडिया हाउस के संस्थापक के सियाम जी कृष्ण वर्मा यह जो व इस बात से नाराज मुदनलाल धींगरा ने अपनी संस्था के संस्थापक के अपमान का बंदा लेने का फैसला लिया और करजनवायली की गोली मार कर हत्या कर ठीक है तथा भारत में अभियोग चलाकर दंडित करने हे तो उन्हें एस एस मोरिया नामक जहाद से भीजा गया यहां वेडी सावरकर जो की स्याम जी क्रिश्वर्मा की गहर मौझूदगी में क्रांतिकारियों को नेत्रत्य प्रदान कर रहे हैं इन्हें 13 मार्च 1910 को लंदन से गिरफ्तार कर लिया जाएगा और इन पर अभियोग चलाकर दंडित करने हे तो इन्हें एसस मोरिया नामक जहाद से भारत भेजा जाएगा लेकिन ब्रिटिस कैद से बचने के लिए सावर करने 8 जुलाई 1910 को फ्रांस के मार्सेलस बंदरगाह के निगण समुद्र में चलांग लगा दिया जी हां किसमें सलांग लगा दिया है समुद्र में दसल वो चाहते नहीं थे कि वो भारत पहुंचे और बिटिस कैट में जाएं इसलिए उन्होंने जो है आठ जोलाई 1910 को फ्रांस के मार्सेलस बंदरगाह के नस्दीब समुद्र में छलांग लगा दिया लेकिन कुछी समय ब की इंडिया हाँस के स्थापना की इंडिया से पत्र का संबाधन कि इंडिया हाँस में बहरतियों को आस्रा मिला और आगे चल रग्र種मि चलेकर करने का सब् attain कि उनकी गद्विधियों से वो पर्चित हुए और उस पर रोक लगाने के लिए प्रत्नसील हुए तो ऐसे इस्तिती में वो लंदन छोड़ करके चले गए तब जाकर के जो है भारत में इंडिया हाउस जो है वो वीडी सावरकर करके अधीन आएगा और वीडी सावरकर नेत्रत लगा देंगे लेकिन कुछी समय बाद उन्हें फिर से गिरफ्तार किया जाएगा और फिर से उन्हें गिरफ्तार करके जो है उन पर नासिक सड़ेंद केस चलाया गया और इस केस के फैसले के तहट उन्हें जो है आजीवनकार आवास सजा दे दीगे ना सर्फ इतना बलकि यह सब जानने के क्रम में हमने यह भी जाना कि किस तरीके से जो है मदनलाड धिंगरा ने जो है अपने संस्था के संस्थापक स्याम जी कृष्ण बर्मा के अपमान का बदला लेने के लिए भारत सचुकर्जन बाली की हत्या कर दीगे और अब हम देखने जा रहे हैं मैडम भीकाजी कामा तिहां बहरती क्रांटी की माँ भी कहा गया गया क्रांटी की मां भारती रास्ट्रेता की महान पुजारन वा मदर अफ इंडियन डैवल्यूशन जैसी उपमाहऊं से बिभूसित थी मैडम धीकाजी रुस्तम के आर कामा, क्या नाम है पूरा इनका मैडम धीकाजी रुस्तम के आर कामा, मैडम कामा का जन्म 1861 में बंबई में हुआ था और बंबई में, बंबई के पार्सी परिवार में दुआ थी नाम से इस पस्ठ है, ये एक क्रांतिकारी महिला थी, जिन्होंने विदेश में रहकर भारती क्रांतिकारीों की पूर मदग थी थी, तभी तो इनको भारती क्रांतिकी मां या मदर आफ इंडियन रेवल्यूश था अमेरिका का भ्रमण कर भारती सुतंता के पक्ष में माहौल बनाने का प्रयास किया था, ठीक है, तो रहती तो थी फ्रांस में और फ्रांस की नागरिकता उन्होंने ग्रहण की थी, लेकिन वो बेसिकली चुकि भारती है मूल की है, इसने भारती समस्याओं से उनका गहर जो है जुडाओ है, ऐसी इस्तिती में उन्होंने लंदन, जर्मनी, अमेरिका जैसे देशों का प्रमण किया, और भारती सुतंता के पक्ष में वहां के जन्मानस को तयार करने का प्रयास किया, वर्स 1906 में जब स्याम जी क्रिष्ट वर्मा लंदन छोड़कर पेरिस गए त मैडम कामा ने उनका सहयोग किया था, अभी हमने चर्चा की थी, कि अंग्रेजों के दमनात्मक कारवाईयों से बचने के लिए स्याम जी क्रिष्ट वर्मा ने 1906 में लंदन छोड़ दिया और पेरिस पहुचे थे, जब वो पेरिस पहुचे तो स्याम जी क्रिष्ट वर्मा का प्रकासन किस ने किया मैडम भीका जी रुस्तम के यार कामा ने चलेंगे, वर्स 1907 में जर्मनी के इस्टुट गार्ड में अंतर राष्टी समाजवादी कॉंग्रेस के सम्मेलन में भारत का प्रतनिधित्यों करते हुए 22 अगस्त को भारत का प्रतम राष्टी तिरंका ज जो है प्रतीक प्रतम राष्टी द्वज तब फैराया गया वर्स 1907 में जर्मनी के इस्टुट गार्ड शहर में अंतर राष्ट्य समाजवादी कॉंग्रेस के सम्मेलन के तौरान और किसकी मौजूद्गी में तो मैडम भीका जी के यार का हो जूद्गी ठीक है आगे चले कमल के फूल आठ राज्यों के प्रदीक थे वंदे मातरम देवनागरी अक्षरों में जंडे के बीचों पीच मध में लिखा हुआ था तो इस तरीके से मैडम कामा की मौजूद्गी में भारत का पर्थम राष्टे तिरंगा जंडा फैरा फैरा जा रहा है इसलिए इनको भ किये जो पहले तिरंगे जंडे का दिजाइन सरदार सिंग राणा और मैडम भीका जी कामा के द्वारा किया था व्रधावस्था में मैडम भीका जी कामा जो कि फ्रांसीसी नागरिक थी और भारती बूल की थी यह भारत लौट आई और 13 आगस्त 1936 को बंबाई में इनका न आपके बारे में जानकारी रखिना अब आए देखे अलग-अलग देशों में चल रहे क्रांतिकारी या अंदोलन ठीक है और उनके प्रभावचेत्रा और उनकी कार्शयली से पर्चे प्राप्त करेंगे हम सिबसे पहले अमेरिका में क्रांतिकारी यांदोलन यानी revolutionary movement in USA की देखे अमेरिका भारती क्रांतिकारियों की शरणस्थली के रूप में प्रसिद्ध था वहां पर कई ऐसे क्रांतिकारी थे जिन्होंने संस्थाएं बनाई और पत्र-पत्रिकाओं के माध्यम से क्रांतिकारी गद्विधियों का संचाड़न की कि इसे संगठन जो अमेरिका में इस्थापित हुए थे करांतिगारी संगठन तेरह उनके बारे में देखें इसे सोसाइटी फौर एडवांसमेंट आफ इंडिया घिया जो भारत की तरक्वी के लिए और उसको विडिसी दास्ता से मुख्ध गराने के लिए इस्थापित किय संस्थापक से मोहम्मद बर्गतुला सेमुल लुकास जोसी है और मोहम्मद बर्गतुला वही पर अवगानिस्तान में जो है सरकार के प्रदान मंत्री बनेंगे महन प्रताप सिंग जिसके राश्रमती बनेंगे इसके संस्थापक रहे मोहमल बर्गतुल्ला और सेमुवल लुकास्ट जोसी पुद्देश इसपस्थ है कांतिकारी गद्विधियों का संचालन और उहें पूर्ट साहं देना इन्डियन इंडिपेंडेंडेंस लीग इसकी अस्थापना वर्ष 1907 में कैलिफॉर्निया में हुग तेकर संस्थापक रहे इसके द्वारीका नात्दास इसका इस पार्टी का जो मुख्वपत्र था पार्टी का मुख्वपत्र वो था स्वतंत्र हिंदूस्तान फ्री तो आपने देखा इंडियन इंडिपेंडेंस ली जो की द्वार का नाथ द्वारा इस्थापित की गई थी कैलिफोर्निया में नेक्स्ट गदर पार्टी आंदोलन बहुत चर्चित मुवमेंट रहा गदर पार्टी आंदोलन इसकी अस्थापना एक नमबर 1913 को सैन फ्रांसिस्को में हुई इसके संस्थापक रहे लाला हर्दयाल और इसके संस्थापक अध्यक्ष रहे सरदार सोहन सिंग भागना अगर संस्थापक अस्थापना हुई है गदर पार्टी की एक नमंबर 1913 को आगे बढ़ेंगे कि गदर पार्टी का जो मुख पत्र है मुख पत्र को कहलाता था हिंदुस्तान गदर यहां इस पार्टी का मुख्याले युगांतर आश्रम को बनाया गया था उद्देश की चर्चा करें तो अंग्रेजी सामराज को गदर द्वारा जड़ से उखाड फीकने और गड़तंत्र की इस थापना करने का लक्ष रखा गया था तो देशों के संदर में ये किसी भी तरीके की समझोतावादी जो है विचारधारा को नहीं धारित करती ये एक ही विशेपर कायम है कि कुछ भी हो भारत से अंग्रेजीं को जड़ से उखाड फीकना है उन्हें समाप्त करना है और आगे चलकर भारत में गड़तंत्र की इस स्थाबना करनी है यानि एक ऐसी साशन पडाली जिसमें राष्ट का मुख्या निर्वाचित हुआ करेगा वंसावत नहीं और उस निर्वाचित मुख्या का एक निश्चित कारेशाल भी होगा कि इन सारे संगठ्षनों में जिनकी चर्चा है है उनमें गदर पार्टी का महत्पूर भूंका निभाई और ज्यादा हग तक उसने जो है क्रांतिकारियां दोलन को प्रभावित किया इसलिए जरह हम इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे यानि गदर पार्टी के अस्थापना की प्रिष्ट भूम देखेंगे कि किन परिस्थतियों में ये अस्थापना हो रही है पंजाब के प्रमुक क्रांतिकारी लाला हर्दयाल अंग्रेजों के उत्पीडन से पीडित होकर वर्स 1911 में अंग्रिका चले गए और वहां कैलिफोर्निया के स्टैन्फोर्ड उन्वस्टी में अध्यापन कारे करने लगे कुछ समय बाद ही पर राजनीतिक गद्विर्यों में भाग लेते हुए तो हन सिंग भागना के सुझाओं पर गदर पार्टी की अस्थापना करेंगे तो अगर पुछा जाए संस्थापक अध्यक्ष कौन थे गदर पार्टी के सुझाओं पर इनकी में जो है गदर पार्टी की लाला हर्दयाल पर पंजाब ने लगाता रंग्रेजियों के द्वारा जो है दमनात्म कारवाही की जा रही थी उनका उत्पीडन किया रहा था जिससे त्रस्त होकर उन्होंने अपने उद्देश्यों को लेकर अमेरिका पलायन कर दिया और वर्समीरिका 1911 में वह पहुंच गे वहां उन्होंने कैलिफॉर्णिया कि स्टेंट्फूर्ड उन्वस्ट्री में अध्यापन कारी प्रारंब किया उस समय बात वाराजनितिक गद्विजियों में भाग देते हुए स्वर्ण से मिलते हैं और उन्हीं के सुझाओं पर गदर पार्टी की अस्थापना की जाती है देखें प्रथम विश्युद के पूर गदर नेताओं ने नेड़ने लिया कि अब समय आ गया है जब ब्रितानी हुकूमत के विरुद्ध पुला विद्रोख किया जाए और उन्हें जो है बैक फूट पर जाने पर विवश हम कर सके तीक है इस दल का अस्तित्त उस समय संकट में पड़ गया जब यूएसें ब्रिटेन की तरफ से प्रथम विश्युद में समलित हो गया और अमेरिका में इस दल को गैर कानूनी कर दिया गया यहां गदर पार्टे जिसके स्थापना अमेरिका में सैंट-फ्रांसेस्को में हुई थी जब अमेरिका ही ब्रिटेन के साथ प्रथम विश्युद में एक दूसरे के साथ कंधे से कंदा मिला कर कड़ा होगा उसके मित्र के तौर पर ऐसे इसकतिवें अमेरिका अपने राज जिसके तहट गदर पार्टी के बारे में विस्ता से चर्चा की और बाकी अन्न के बारे में भी जानकारी हासिल की आईए जाने जर्मनी में करांतिकारी गद्विधियां कैसे आगे बढ़ रही है यह रिवलुशनरी मुमेंट इनदा जर्मनी के स्थिख क्या है देखिए परत जुदि के दौरान अन्олод देसे में निवास करते हैं जगे जगे पर भारती करंतिकारी खाये वो चेनेडा में रह रहा हूं या अमेरिका में रहा हूं अपने विदेशी देस में जो है जब उनके लिए परिस्तियां विपरीत हो जाएगी तो पहुंचेंगे जर्मनी और Πा प्रतिबंद के बाद लाला हर्दयाल ने जर्मनी के बर्लिन में मैडम कामा से मिलकर भारती सोतंतरता समित की 1916 में अस्थापना कर दी और भारत की प्रतंतरता की बेडियों को तोड़ने का हर संपो प्रहत्न करते रहें तो मैडम कामा के साथ मिलकर लाला हर्दयाल जो है जो जिन्होंने अमेरिका में गदर पार्टी को सफलता पूर्वक अस्थापित और संचालित किया था जब जो है प्रतम दिस्यूद के दौरान अमेरिक का बिटेन के साथ हुआ और गदर पार्टी को गैर कानूनी गोसित किया गया तो लाला हर्दयाल ने अपने उद्देशियों की पूर्थ के लिए जर्मनी का रुप किया और जर्मनी के बर्लिन में मैडम कामा के साथ मिलकर भारती सुदंता समित की अस्थापना की वर्स उन सोला में इस तरह से अंग्रेजियों के खिलाफ अपनी लड़ाई को उन्हों ने जारी रख्था कि यह था जर्मनी में किया गया प्रइस किसके द्वारा लाला हर्दयार और मैडम कामा के द्वारा अब आईए देखते हैं जराब भारत की पृतमास्थाई सरगार कहां गठित हुई क्या परिस्तिया रही किसके नेत्रत्त में गठित हुई वगयरा वगयरा देखिए काबल में भारत की प्रथम निर्वासित आस्थाई सरकार की खुशरा करेंगे इस सरकार की विस्वयम राश्पती थे और मौलाना बर्कतुल्ला खां को पृधान मंतरी एवं अब्दुल्ला खां सिंधी को ग्रह मंतरी बनाया गया इस तरीके से जब पहली आस्ताई सरकार की घोशड़ा अंग्रेजों के खिलाब जाकर के महाराजा महेंद प्रताब के द्वारा की जा रही है तो उन्होंने स्वेम राश्पती तथा बरकतुल्ला को प्रधान मंतरी घोसित किया और अब्दुल्ला ख और उसे मानता दिलाने का प्रैत्न किया सरकार तीक आत्मक रह गई थी और वो केवल जर्मनी तथा रूस्त ने इसे मानता दी लेकिन राजा की लड़ाई तो तन्ता प्राप्ति तक जारी रही है तुम जानते कि किस तरीके से आफगानिस्तान में आस्थाई सरकार की मंद स्थापित करने का प्रयास किया जो है अपने राज़ दूद भेजे और उनसे जो है इस नो निर्वा स्थापित जो है रास्ट की अदेश की सरकार को मानता देने के लिए आग्रह किया गया ठीक है लेकिन केवल जर्मनी और रूस ही ऐसे देश रहे जन्होंने इसे मान मानता प्रदान की थी जर्मनी और मानतापरदान की थी यहां की सर्कारों में और रूस की सरकारों ने अफगानिस्तान की समाना अनतर स्कार्टार्या विद्यसी विक्तियों के प्रत्नों से है यह भी अध्यन का विश्य होना चाहिए देखे प्रक्रण था 1914 में कैनेडा में भारतियों का प्रवेश जी हां 1914 में कैनेडा में भारतियों के प्रवेश से समंदित एक विवाद था कनेड़ा सरकार ने एक ऐसा आप्रवासी कानून बनाया था इसके तहत वही भारती कनेड़ा में प्रभेश बासकता था जो सीधे भारत से आया, ज़र सल 1914 में कनेड़ा में भारतियों के प्रवेश को मुस्किल कर दिया घया था, क्योंकि इसके तहट कनेडा सरकार ने एक आपरवासी कानून बनाया और उस कानून में उन्होंने साफ साफ उलेक किया कि वही व्यक्ति कनेडा में प्रवेश पाएगा भारती जो सीधे भारत से आया क्या कानून अतधी कठोर इसलिए कहा गया क्योंकि उस समय कोई ऐसा मार्ग नहीं था जिससे भारती सीधे कनेडा पहुंच सके तो इस कानून के जरिए जो है भारतियों के कनेडा में प्रवेश को ही प्रतिबंधित करने का एरादा था कनेडा गवर्मेंट का लेकिन उन्हों मार्गी नहीं है सीधे कनेडा पहुंचने का तो कही न कहीं से हुकर ही पहुचा जा सकता है ऐसी इस्तिति में अगर आप यह शर्त लगा दे कि जो लोग जो है सीधे आएंगे वही प्रवेश कर सकेंगे तो यह सीधे-सीधे कह देने लायक है कि कनेडा इस समय ब्रेटेन के प्रभाव में हैं और वो कनेडा में किसी भी तरीके की क्रांतिकारी गत्विधियों को प्रोच साहन नहीं देता उनको अनुशासित करने का प्रयास करना रहा है कि नवंबर 1913 में कनेडा की सुप्रीम पोर्ट ने ऐसे 35 भारतियों को कनाडा में गुसने की अनुमत दे दी जो सीधे भारत से नहीं आये थे ठीक है तो वैसे तो जो है यह नियम मना दिया गया था कि कोई भारत नहीं आएगा गर वो भारत से सीधे नहीं आ रहा तो लेकिन नवंबर 1913 में सुप्रीम पोर्ट ऑफ कनेडा ने 35 भारतियों को कनेडा में घुसने की जाज़त दी इसके बावजूद की वो जानते थे कि यह भारत से नहीं आये थे परडाम सुरूप सिंगापुर में एक भारतिय ठेकेदार गुर्दत सिंग ने कामा गाटा मारू नाम का एक जहाज किराय पर लिया और दच्छिड वापूर्वेसिया के करीब 376 यात्रियों को बैठा कर 4 1914 इस्वी को बैंकुवर की और प्रस्थान कर दिया जैसे ही सुप्रेम कोर्ट आफ केनडा ने ये फैसला सुनाया कि 34 वक्तियों को जो है उन्होंने केनडा में प्रवेस की जाजत दे दी इसके बावजूद की वह बाव सीधे भारत से नहीं आये थे तो इस बात से प्रभा इठाया गया और उन्हें जो है केनडा पहुचाने का आश्वासंदीकर केनडा की सीमा पर लाया गया लेकिन 4 मार्च 1914 इस्वी को बैंकुवर की और जब वो प्रस्थान कर रहे हैं उन्हें बिलकुल अंदाजा नहीं है कि उनके साथ क्या होने वाला है क्योंकि इसी बीच क सामागाटा मारू जहाज 23 मही 1914 इस्वी को बैंकुवर तट पर पहुंचते ही कनाडाई पुलिस ने उसकी घेरे बंदी कर ली बीच में फसे याक्तियों के अजिकार की लड़ाई लड़ने के उदेश से हुसैन रहीम तोहनलाल पाठक और बलवन सिंग के नेत्रत्त में एक 30 कमेटी या 100 कमेटी का गठन किया गया प्रवेश ना पाने वाले सिंगापुर से आये हुए भारतियों के लिए उनके अधिकारों की लड़ाई लड़ने के उद्देश से गठित की गई थी उसेन रहीं सोहनलाल पाठक और बलवन सिंग जो है इसके प्रमुक रहती रहे इस कमेटी ने चंद्रा एकत किया और चोहे केनेडा सरकार के विरोज में बैठकों का आयोजन भी किया अमरीका में भगवान सिंग, भरक्तुला, रामचंद्र और सोहन सिंग के नेतरत्व में यात्रियों के पक्ष में आंधोलन चलाया गया परन्तु अंतता कामागाटा मारू को केनेडा की जल सीमा से बाहर होना पड़ा यानि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है कामागाटा मारू जहाज और उस पर चड़े यात्री किसी भी सूरत में केनेडा में प्रवेश नहीं कर पाएंगे और वो केनेडा की जल सीमा से बाहर जाने पर विवश होंगे जब ये जहाज याको हामा पहुशता है तो उसके साथ ही पुर्थम विश्युद प्रारम हो जाएगा अंग्रेजी सरकार ने जहाज को सीधे कलकत्ता आने का आदेश दिया 27 सितंबर 1914 इसरी को जहाज के बजबज पहुशने पर पुरुद्ध यात्री और पुलिस के मद संघर्स हुआ इसमें 18 यात्री मारे गए और 202 यात्रियों को जेल पहुचा दिया गया तो इसके अलावां आप देख रहे हैं कि जब कैनेडा की सीमा में प्रवेश नहीं कर पा रहे हैं उन्होंने इसके लिए शोर कमेटी का अगठन किया सारे प्रयास किये बैठके आयों जितकी अपनी मांगों को रखने का प्रयास किया कैनेडा सरकार तक पत्र के जरी अपनी समस्य पहुंचाई लेकिन करेडा की पुलिस ने इनकी घेरेबंदी कर दी और इन्हें वहां से वापस जाने पर विवश किया यह वहां से वापस चले तो इन्होंने जापान याकोहामा यह पहुंचेंगे जिस वक्त यह याकोहामा पहुंच रहे हैं जापान में उसी वक् पुलिस के भी संगर्स हुआ जिसमें 18 यात्री मारे गये थे और 202 को जेल पहुचा दिया गया बाकी यात्री जो थे वो भागने में कामयाब रहे तो यह था कामा गाटा मारू प्रकरण आगे बढ़ेंगे मारी स्क्रीन पर है तोशा मारू प्रकरण जरह इसके बारे में भी देखते हैं वर्स 1914 इसरी में पुर्थम विश्युद्य के दरान भारत में क्रांतिका विगुल बजाने के उद्देश से गदर पार्टी के कुछ सदस तोशा मारू जहाद से सुदेश लौट रहे थे ठीक है उद्देश से क्या है कि पुर्थम विश्युद्य में उत्पन परिस्ततियों का लाब उठाया जा रहे रास्ते में या जहाद सिंगापुर में रुका वहीं पर गदर पार्टी के क्रांतिकारी भाई पर्मानंद के ओजपूर भासड के प्रभाव में क्यात्रियों में क्रांत की भामना जागरित हो गई और सिंगापुर लाइट इंफैट्री के जवानों ने तुंडे खा और जमादार चिस्ति खा के नेत्रत में वित्रोफ कर दिया तो जब यह जो है भारत आने के क्रम में सिंगापुर पहुंचेंगे तो सिंगापुर में भाई पर्मानंद जो की गदर पार्टी के प्रुम ने तुम पूर्ट इंफैट्री के जवानों ने जो है तुम दे खा और जमादार चिस्ति खा के नित्रत में वित्रोफ कर दिया तिक है आगे चलेंगे इस विद्रोफ को सिंगापुर क्रांदी का नाम प्रदान किया गया आगे चलकर बाद में अंग्रेज सेंको ने इस विद्रोफ का दमन कर दिया ठीक है तो इस तरीके से तो सा मारू प्रक्रण जो है समाप्त हुआ और इसी के साथ आज की क्लास भी समाप्त हुई आज का टॉपिक शुरू करते हैं अपना विशे और विशे से जुड़ा आज का टॉपिक देके शाम 6 बजे के वक्त में हम जिस विशे को लेकर आगे बढ़ रहे हैं वो विशे है इंडियन हिस्ट्री एंड नेशनल मोमेंट भारती इतिहास एवं रास्ट्री अंदोलन जो है इस लॉट में हम मेंस की दृष्टी से पढ़ रहे हैं मेंस एक्जाम को फोकस्ट करके हम अपने सब्जेट के साथ आगे बढ़ रहे हैं कितिहास की शुरुवात हमने आधुरी कितिहास से की और ऐसा करने के पीछे मेंस में मौडर्न हिस्ट्री से आने वाले प्रश्टू की संख्या है अधिकांस प्रश्टू के यहां से बन रहे हमने इसलिए शुरुवात सामयवादी विचारधारा के आगमन और उसको जो है उसकी स्विकारोग्त के कारण साथ ही उनकी गत्विधियों का ध्यन हम करने जा रहे हैं आज के टॉपिक में चले शुरू करें भारत में वामपंथी आंदोलन का विकास बीस्वी सताबदी के दूसरे दसक में आरम हुआ ठीक है बीस्वी सताबदी के दूसरे दसक में वामपंथी विचारधारा जो है भारत में तेजी से प्रसारित होने लगी और इसके प्रसार के पीछे जो मुख्य कारण है वो हमार परनकार, मजदूर वो जो है अपने हितों के लिए लड़ाई लड़ेंगे, अपने हित को सुरिष्चित करने का प्रयास करेंगे, अपने अधिकार का दावा पेश करेंगे और ऐसे में उनका नेत्रत्तों करने के लिए जो है विकल्प के तौर पर आउसर पाएगा इसवी में रूस की सामयवादी राजकरांदी ने भी भारत में सामयवाद को अप्रोच साहित किया, सामयवाद का प्रसार किया और सामवादी विचारधार आपनाने के लिए सिच्छित बुद्ध जीवी वर्ग को प्रेल किया. 1918-1922 इसवी का कामगार असंतोस भारत में 1918-1922 इसवी के बीच में फैक्टरी अधनियम और बाकी तमाम और प्रावगानों के जरिये तमाम उद्योगों में लगे कर्मकार और मजदूर जो है वो असंतोस्ट थे जिसका परणाम हुआ कि उन्होंने अपने हग की तो इस तरीके से अगर सामयवाद के विकास के कार्णों की चर्चा करें तो आधनिक उद्योगों का विकास प्रथम विश्योद के पश्चात राजनीती के अमार्थिक परिस्तितियों का अन्भोना 1917 इस्वी में रूस की सामयवादी राजकरान थी और 1918 से 22 के बीच में भारत में उद्योगों में काम करने वाले कर्मकारों का असंतोस 1921 और 21 के दर्मियान किसान अंदोलन और असयोग अंदोलनों की असफलता वो भारत में सामयवाद के विकास के लिए उर्वर भून तयार करती नजर आती है ते लिए आगे बढ़ें देखिए आरम में बंबई, कलकत्ता, लाहौर, मदरास, कानपूर आदियस्थानों पर सामयवादी संगठनों का निर्माड हुआ पंगाल से प्रकासित होने वाले नयूग समाचार पत्र के संपादग मुजफर एहमद, बंबई से प्रकासित होने वाले सोसलिस्ट समाचार पत्र के संपादग S.A. डांगे तथा लाहोर से प्रकासित होने वाले इंकलाब के संपादक गुलाम हुसेन और मदरास में सिंगार वेलू चेटियार ने मजदूरों और क्रिस्पों को समर्थन और प्रोचसाहन देकर सामेवादी विचारों का प्रसार किया हम जानते हैं कि भारत में बिटिश ओपनिवेसिक सर्था की राजसुनीत ने प्रसक वर्ग के सोशन का मार्क प्रशस्त किया था इस तरीके से उन्होंने भूम के स्वरूप से परचे प्राप्त किये बगएर भू राजसुनिर्धारण में अपनी मनमानी की बिना ये जाने कि भूम की उत्पादन छमता क्या है फसल किस तरीके से किस भूम पर कितनी अधिक उत्पादित की जा सकती है उन्होंने अपने लाब को अधिक्तम करने के लिए भूराजसुन को मनमाने धंसे निर्धारित किया ना सिर्फ भूराजसुन का निर्धारण किया बलकि उस राजस और बीवश्टी टाव परज़ेगा और ध्रबूंपर पढ़ने वाले का मकर्षध होगा तो मज़्दूर और क्रिसक वर्क दोनों जो है भारत में अपनिवेसिक सत्ता के अधीन असंतोस्ट हैं और उनके असंतोस को निसकासन का अशर मिलेगा सामवादी विचारधारा के नित्रत्तों करताओं के नित्रत्तों में ठीक है इस वक्त बंबई कलकत्ता लाहौर मदरास कांटपुर जैसी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है जैसे पुछा जाए कि सामवादी पत्र पत्र नौयूग के संपादक कौन थे आपका जवाब होगा मुझफफर अहमद पुछा भी जा चुका है मुझफफर एहमद पुछा जाय नवयूग का प्रकाशन कहां से होता था तो आप जवाब देंगे बंगाल से ठीक इसी तरीके से तोसलिस्ट समाचार पत्र का संपादन कैसे डांगे ने किया से डांगे ने किया और इसका संपादन होता है बंबई से ठीक है इंकलाप समाचार पत्र का संपादन गुलाम हुसैन ने किया और इसका प्रकाशन हुआ लाहौर से यह तीन महतुकूर समाचार पत्र है जो प्रिवेस येर पेपर अगर आप देखेंगे तो आपको नजर आएंगे कि यहां से फ्रेश्ट अल्रेडी बन चुके हैं तो मेंस के लिहाज से प्रिलिम्स के लिहाज से इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको नोट डाउन करना था फिलाल हमने जाना कि वो परिस्ति जिसमें मजदूर और क्रिसक दोनों असंतुस्थ हैं वो आंदोलन के मार्क पर अगरसर किये जाएंगे उनके उनके हक की लड़ाई को जो है नेत्रत उपरदान करेंगे सा गुरूप विक्सित हुए एक जिसे हम सामयवाद कहते हैं जो मारा आज का टॉपिक है और दूसरा वामपंथी विचारधारा थी समाजवाद जिसे हम सोसलिस्म कहते हैं आईए जड़ा देखें देखें सामयवाद का नियंतरन वैदेसिक था और मुखिता रूस के अंतररा कांग्रेस के वामपंथी दल ने तयार किया था तो अगर बात करें दो वामपंथी विचारधाराओं की तो एक है सामयवाद और भारत में ये सामयवादी विचारधारा या सामयवादी आंदोलन कह लीजिए ये रूस के प्रभाव में आगे बढ़ेगा और रूस की ही एक सामयवादी संस्था तो सामयवादी शं दखन जिसका नाम है कॉमेंटर आर तय mend MidDICK कमिनटर नेसका शौर्ट फॉर्म है इसका पूरा नाम है कॉम्योस्ट इंटर्नेशनल क्म्योंस्ट इंटर नेशनल डैट कॉमेंटर ठीक है तो कुल मिलाकर भारत में सामेवादी विचारधारा या सामेवादी आंदोलन वो रूस के प्रभाव में आगे बढ़ रहा है और यह रूस का में जो है सामेवादी संगठन कॉमेंटर निया कम्मुनिस्ट इंटरनेशनल से पर भारत में सामयवादी गद्विधियों का प्रचार प्रसार किया जा रहा है इनके एजेंडे इनकी मुहिम इनकी कारशयली सब पर किसका नियंत्रण है कॉमेंटर्ण का जबकि अगर समाजवादी विचारधारा की बात करें तो भारत में भारती रास्ट्री कॉंग्रेस के से प्रभाविद से प्रभाविद निताओं ने कॉंग्रेस के अंदर ही कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन कर डाला तरसल ये भारती रास्ट्री कॉंग्रेस से प्रथक नहीं है उसी की नीतियों के पालन उसी की नीतियों के अनगमन से बधी हुई है लेकिन फिर भी ये मज़़ूरों और कर्मकारों के हितों का प्रत्रित फोकस ली करती है मुखिता उस पर केंद सावित है रूस के अंतरराष्ट्री सामयवादी संग्ठन कॉमिटन इंटरनेशनल जिसे कॉमिटन कहते हैं उसके नियंत्रण में भारत में बढ़ेगी और सारे निर्देशों का पालन सारी कारशेली का निर्धार्ण कॉमिटन के द्वारा ही किया जाएगा जो समाजवाद समाजवादी सामयवाद का विकास भारत में कैसे हुआ। चर्णों से गुजर कर सामयवाद अपने कदम पर खड़ा हुआ और प्रथम मई 1919 में भारत के प्रथम प्रतिनिधी मंडल ने राजा महेंद्र प्रताप के नेतरत्तु में लेनिन से मुलाकात की याद रखिए यह वहीं राजा महेंद्र प्रताप है जो अफगानिस्तान में स्वतन सरकार की घोशड़ा करेंगे और उस स्वतन सरकार के स्वयम रास्ट्र पत्य बनेंगे या रास्ट्रा ध्यक्ष बनेंगे महेंद्र प्रताप जबकि इस अफगानिस्तान की स्वतन सरकार के प्रधान मंत्री बनेंगे बर्कतुल्ला प्रधान मंत्री कौन होगा बर्कतुल्ला यही महाराज महेंद्र प्रताप जो है इनके नेत्रत्त में 1990 में एक पहला प्रत्नित मंडल लेनिन से मुलाकात करने के लिए रूस पहुचा इस प्रत्नित मंडल में मौल्वी बर्कतुल्ला मौल्वी अब्दुल रब निस्तर दिलीब सिंग गिल तिरुमल आचार तथा इब्राहिम आधी प्रमुक्ते और इस प्रत्नित मंडल का नेत्रतों कर रहे थे राजा महेंद्र प्रताप ठीक है वर्ष 1919 से स्री में मानवेंद्र नाथ रॉय जिनका पूरा नाम था मानवेंद्र नाथ रॉय यह वही मानवेंद्र रॉय जिन्हों ने भारतिय सम्मिधान के निर्मान के लिए सम्मिधान सभा के गठन का जठन का सरुप्रधम अप्चारिक प्रतिपादन किया था तो मानवेंद्र नाथ रॉय भी 1919 में एक तरफ तो महेंद्र प्रताप के नेत्रत में बर्कतुल्ला ऐसे गिल और बाकी लोग पहुंच रहे हैं लेनिन से मुलाकात करने के लिए दूसरी तरफ 1919 इस्वी में ही मन रॉय जो है वो लेनिन के निमंतरण पर सुमयों नहीं पहल करके नहीं बलकि लेनिन के निमंतरण पर कहां जाएंगे मौस्कों जाएंगे तथा कॉमिनिस्ट इंटरनेशनल की सदस से ताभी ग्रहन करेंगे कॉमिनिस्ट इंटरनेशनल के सदस से बनने वाले ये पहले भारतिये थे एमेन रॉय तो प्रेश्ट बने कि कॉमेंटर्ण का पहला सदस पहला भारतिये सदस से कौन था तो जवाब होगा एमेन रॉय ठीक है मानमेन नाथ रॉय ने कॉमिनिस्ट इंटरनेशनल की सदस सता ग्रहन की और उसकी सदस्ता ग्रहन करके उन्होंने सामयवादी विचारधारा के पत अपने संकल्प व्यक्त किये इस मुलाकात का जो उन्होंने लेनिन से मास्कों में की थी इसके दो प्रटेक्ष परणाम मिल ठीक है पहला भारती क्रांतिकारियों का एक वर्ग सोवियत संग के स्वाधिन्ता संगर्स को अपना प्रेणा सुरूत मानने लगा ठीक है दूसरा भारत की कम्मिनिस्ट पार्टी की इस्थापना का मार्ग प्रशस्थ हुआ तो जिस तरीके से लेनिन के आमंतर पर 1919 में एम रहा था परणाम सुरूप जब वह वापस आएंगे इनफेक्ट वापस आने के पहले ही उन्होंने जो है ताशकंद में भारत की कम्मिनिस्ट पार्टी की इस्थापना कर डाली ठीक है और इस तरीके से अब भारत में क्रांतिकारियों का एक वर्ग पैरलन जो है संगर्स र पैक्ट करेगा ठीक है आगे चलते हैं तो वही भारत की कम्मिनिस्ट पार्टी जिसकी अस्थापना एमेन रॉय ने की लेनिन से मुलाकात के बाद ठीक है देखिए वर्स 1919 में लेनिन से उन्होंने मुलाकात की थी और 1922 में मासकों में दुद्धी कम्मिनिस्ट इंटरनेश का आयोजन हुआ भारत का प्रतिजित करते हुए इस आयोजन में मानवेंद्रनाथ रॉय ने भाग लिया एक बार फिर लेनिन के संपर्क में आए परणाम सरू 17 अक्टूबर 1920 को काशकंद में मानवेंद्रनाथ रॉय के नेत्रत्तों में भारत की कम्मिनिस्ट पार्टी की कि अस्थापना हुई एक बात देखिएगा जड़ा कहा जा रहा है भारत की और करियेगा शब्दों पर भारती कता नहीं हो रहीं इस भारत की Communist Party यानि वो Communist Party जो भारत में भी है ठीक है यानि वो रूस में तो है ही है में कॉमेंटरन के तौर पर बलकि उसकी एक शाखा या उसकी विचारधारा का प्रसार भारत में भी है इस वज़े से इसको कहते हैं भारत की Communist Party जिसकी अस्थापना मानमें इन्नात रॉय कर रह एक नई दिशा देने का प्रयास किया भारत के विभिन भागों जैसे कलकत्ता, बंबई, मदरास और लाहोर में कलकत्ता में मुझफर एहमत ने ठीक है बंबई में स्रीपाद अमरिट डांगे ने ठीक है ऐसे डांगे और मदरास में सिंगार वेलू चेट्टियार ने ठीक ह प्रयास किया गया और आधुनी कुद्योग धंदों में काम कर रहे मजदूर वर्ग सर्भारा वर्ग को अपना प्रतनीद्रत्र प्राप्त हो सका इन लोगों के निद्रत्तों में ठीक है। Corn configurations international के सात puppies 1921 में भारत की Communist Party का सम्मंद। इस पस्टता स्थापित हो गया। आगे चलकर ये Communist International के साथ मद्भेद होने पर वर्ष 29 में M.N. Roy को communist international के उचपत से हटा दिया गया। कि कम्या C International के उचपत पर आसीन थे भारति M.N.راu कि यानि मानमे दरणाध रहाऊ एक इयुक्र कि एक कि कि कमनेस्ट इंटरनेशनल की विचारधाराओं से मेल न खाता देख उनके सिधानतों को जो है इसिदानतों से भटकता देख जो है दोनों के बीच में मत्वेद हुआ और परणाम सुरूप जो है उन्नीस सोंतिस में एमन राय को कुम्मिनिस्ट इंटरनेशनल के उच्छ पत से हटा दिया गया ठीक है और इसी स्रिंखला में स्थापित होगी भारत में भारतिय सामयवादी दल या जिसे आप कह सकते हैं कॉम्मिनिस्ट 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 कॉमिनिस्ट कॉमिनिस्ट कॉम आईए देखें जराब, कत्यभक्त ने 1 सितंबर 1924 इसवी को कानपूर में भारती सामयवादी दल या भारती कम्मिनिस्ट पार्टी के अस्थापना की घोशड़ा कर दी, पार्टी के स्थापना के समय उपस्तित प्रमुक्स अदस्यों में मौलाना हसरत मोहानी वी एम जोसी म इंडिया की स्थापना के पीछे उद्देश क्या है, तरसल इनके तीन प्रमुक्स अदस्यों में पहला उत्पादन एवं वितरण के साधनों पर सामोहिक स्वामित्त की स्थापना हो, क्यानि उत्पादन के साधन जो है या वितरण की प्रक्रिया जो है वो किसी वर्ग वि ये सामयवादी दल ने अपने लक्ष के तौर पर घोसित किया यानि स्वराज से कम किसी बात पर समझोता करने को ये दल तयार नहीं है ठीक है इसके साथ ही राष्टवादी विचारधारा का विचार और राष्टवादी विचारधारा का प्रसार जो है कि विचार का प्रसार इनका एक अलग प्रुमुख उद्देश से था तो भारती सामयवादी दल अपने उद्देश्यों के संदर में देखेंगे तो जादा भारती हितों के प्रत सजग नजगर आ रही है ये किसी तरीके से जो है किसी अंतरराश्ट्रिय सामयवादी संगठन के प्रभाव में नही करना आम जन्मानस जन्साधारण के लिए उत्पादन और वितरण के साधनों का केंद्री करन रोकना साथी स्वराज प्राप्त के तर लिए प्रयास करना ठीक है भारतिय सामयवादी दल या कम्मिनिस्ट पार्टी आफ इंडिया ने घोशडा की कि उसका कम्मिनिस्ट इंट कि ऑक्सर हम कन्फि़ेंग से भारत की का सनस्थापक कौन था या भारति कम्मिनिस्ट पार्टी का संस्थापक कौन था तो लोई एक मान लेते हैं ऐसका आप क्योवादि में जिसका मुख्याल है जिसका ऊध्रम कहा है रूस में है लेकिन जब भारती कर्मिनिस्ट पार्टी कहते हैं तो भारती आम चन्मानस की विचारधारा का प्रतित्व करने वाली भारती उद्देशों और परिस्तितियों भारती चुनोतियों को ध्यान में रख करके जो है भारतीयों के हग की लड़ाई को आगे बढ़ाने बाली पार्टी जिसे भारती कर्मिनिस्ट पार्टी बहा जाता है। आगे चलते हैं। तो आपने देखा कि किस तरीके से सत्यभक्त ने कानपूर में जो है भारती साम्मेवादी दल की इस्थापना कर दी। एक दिसंबर 1925 हिस्थी को कानपूर में पहला साम्मेवादी कॉन्फरेंस बुलाया गया। बड़ा दुर्भाग का विशह है कि पहले ही साम्मेवादी कॉन्फरेंस में जो कानपूर में आउजित हो रहा है पार्टी की इस्थापना के बाद। इसमें राष्ट्रवादी कम्मिनिस्टों और कम्मिनिस्ट इंटरनेशनल से प्रेरित कम्मिनिस्ट जो हैं कम्मिनिस्टों के बीच में मत्भेद हो जाएगा और कौमिन्टर्न के लोग जो है इसमें बहुमत में आएंगे और वो सत्भग सरीके लोगों को जो है सरेंडर करने पर विवश्च करेंगे और इस तरीके से भारती कोमेनिस्ट पाटी पर भी वर्चस्व किसका ओ जाएगा अंतर रास्टी कोमेंट संगठन का आएए देखें जरा पहले सामेवाधी कौनफ्रेंस में ही कोमिनिस्ट राष्टवाधियू एवश्ट इंटर्नेश्टल के समर्थ को में मतभेद उभर कर सामने आये और राश्ठवादी कमनिष्ट के लोग अल्प मत में हो गए यहां बहुमत में कॉमींटर्ण के समर्थक हैं इसलिए इस पर भी किसका वर्चस्व स्थापित होने वाला है कॉमिंटर्ण सबर्थक सामने वादियों का अंतता विभिन कम्मुनिस्ट समूहों को संगठित कर 26 दिसंबर 1925 इसवी को भारती कम्मुनिस्ट पार्टी की पुनरस्थापना की गई और उसका मुख्याले कानपूर के अस्थ ठीके से जो भारती सामयवादी राष्टवादी सामयवादियों का जो लक्ष था कि भारती जन्मानस के कल्याण के लिए सुराज प्राप्ति के लिए ठीक है संगर्स करना वो लक्ष जो है एक बार फिर से विदेशी सक्ता के हातों में खेलता नजर आएगा और इस क्यों देश निर्धारित किये गए ठीक है पहला भारत को पूर्ण रूप से सोतंतरता दिलाना ठीक है तो अभी तक तो भारती कर्मिनिस्ट पार्टी ने क्या लक्ष रखा था सुराज प्राप्ति सुराज से कमपर समझोता नहीं लेकिन अब क्या लक्ष निर्धारित हो भारत को पूर्ण रूप से सोतंतरता दिलाना ठीक है लेकिन इन निर्धारित लक्षों से आपको खुश होने की जरूरत नहीं भारत की आजादी की लड़ाई के लिए इनका योगदान जो है इसलिए जादा हास्यास्पद हो जाता है इसलिए जादा संदेहास्पद हो जा बिटेन की अपनेवेसिक नीतियों के मुखालफत नहीं करेंगे उसके खिलाफ आवाज नहीं उठाएंगे और अगर पता चला कि रूस और बिटेन के ही तलग अलग है तो ये बड़ी ही ताकत के साथ पूरी उर्जा के साथ भारत में बिटेस अपनेवेसिक सत्ता का विरो में होगा इसलिए इनके दोरा निर्धारित लक्षों में पूरी तरह से इमानदारी को और समर्पन आपको नहीं दिखेगा फिलाल इन्होंने तीन मुख उद्देश सुरवाती दोर में अपने निर्धारित की पहला भारत को पूर्ण रूप से स्वतंत्ता दिलाना दूसर भारत में सोवियत संग जैसी सरकार की अस्थापना करना था तो अपने इस उद्देश के लिए वो जीजान से जुटे रहेंगे और इसी उद्देश को केंद्र में रखकर बाकी गद्विधियों का संपादन भी करेंगे ठीक है आईए देखे भारत में सामयबादी यांदोलन किन-किन चर्णों से घुजरे ठीक है और इस संदर में जब हम कॉम्मिनिस्ट मूमेंट देखना चाते हैं सामयबादी यांदोलन देखना चाते हैं तो तीन सडियंत्र हमारे लिए आवश्यक हो जाते हैं तीन सडियं सद्रों का काल कहते हैं इनके बारे में हमें डिटेल से पता होना चाहिए जिससे हम भारत में सामनेवादी आंधुलन और उसके जो है कारिशायली को समझ सके देखें तीन सद्रों का काल मास्कों से प्रसिक्षन और वित्तिय सहायता लेकर मास्कों से प्रसिक्षन और वित्तिय सहायता लेकर भारतिय सामयवादी क्रांतिकारियों का पहला दल जब भारत आया तो उस पर भारत में ब्रिटिस समराट के विरुद्ध सडियंत रचने का आरूप लगने लगा अताह इस दल को निर्देशित करने हे इंग्लैंड के सामयवादी दल ने एक प्रतिनिधी फिलिप इस प्रैट को दिसंबर 1926 में भारत भेजा ऐसा नहीं कि सामयवादी विचारधारा का प्रसार केवल रूस में चाइना में ही है बलकि यह सामयवादी विचारधारा जो है इंग्लैंड में भी पैरलर चल रही है और इंग्लैं सामयवादी दल ने जब यह महसूस किया कि भारतिय सामयवादी करांतिकारी जो कि रूस से प्रसिक्षित होकर आए हैं और भारत में सामयवादी गत्विधियों के संपाधन के लिए प्रयास कर रहे हैं सामयवादी का आंदोलन को आगे बढ़ाने का आधार बना रहे हैं ऐ सामयवादी आंदोलन को कुचलने का मन बना चुकी है ऐसा लगा इंग्लेंड के सामयवादी दल को और इंग्लेंड के सामयवादी दल ने इस समस्या के निप्टारे के लिए और रहते भारती सामयवादी दल को बिटेन के दमनात्मक कारवाहियों से बचाने के लिए अपने एक प्रतनिधी फिलिप इस्प्रैट को दिसंबर 1926 में भारत भेजा है फिलिप के नेत्रत्त में भारत में कई संगों का गठन समाचार पत्रों का संपाधन और कुछ उत्साही कारकरताओं को तयार किया गया इसके प्रणाम सुरूप बंगाल बंबई पंजाब एवं उत्तर प्रदेश में चार कामगार यों क्रिशक दलों की अस्थापना हुई किसके प्रयासों के परणाम सुरूप जो है इन जगों पर कामगार और क्रिशक दलों की अस्थापना हो रही है फिलिप इस्प्रैड के फिलिप इस्प्रैट के फिलिप इस्प्रैट के फिलिप इस्प आने वाले साम्मेवादी नेता हैं सरकार ने देश में बढ़ती कम्मिनिस्ट गत्विदियों को दमित करने के लिए इन पर तीन सड्यंत्रों में समलित होने का आरोप लगा कर मुकत्मा चलाया और वही तीन सड्यंत्र हमें वन बाई वन देखने हैं ठीक है पहला सड्यंत्र जिसे हम पेशावर शड्यंत्र केस कहते हैं दुवर्स 1922 से 1923 के मत हुआ आए जाने पेशावर सड्यंत्र केस के दौरान क्या हुआ और किस तरीके से अंग्रेजों ने जो है यह मुकत्मा चलाकर सामयवादी गद्विधियों को नियंट्रित करने का प्रयास किया देखे मन रॉय मानमेन नाथ रॉय और कुछ मुस्लिम सहयोगी युवक मास्कों की कमनिस्ट इन्वस्टी में प्रसिच्छन लेकर खारत में कमनिस्ट आंदोलन को संगठित करने के लिए विभिन अर्गों से भारत पहुँचे थे मानमेन नाथ रॉय और उनके कुछ मुस्लिम सहयोगी जो है वो मास्कों में कमनिस्ट विचारधारा का अगमें देख्चीत हो करके उससे परचीत हो करके वहां से प्रसेक्चीत हो करके इनफेक्ट वित्तिय सहयता प्राप्त करके भारत में कमनिस्ट आंदोलन को इस्थापित करने के लिए आ रहे हैं और जब ये भारत पहुँच रहे हैं तो इसकी सूचना प्रिटिस गुप्तचर विभाग को पहले से ही लग चुकी थी ऐसे में इनके भारत पहुचने के समय ही इनको जगे जगे गिरफ्तार किया जाएगा और इन्हें गिरफ्तार कर पेशावर लाया जाएगा पेशावर जहां पर 1922 से 23 इसवी में इन पर बिटिस समराथ के विरुद सडियंत करने का आरोप लगा करके मुकदमा चलाया जाएगा और ये मुकदमा पेशावर सडियंत केस नाम से जाना जाता है तो सामवादियों के जो है पर को सामवादी आंदोलन को प्रतिपंधित करने के लिए सामवादी विचारधारा को नियंतरित करने के लिए जो पहला जो है कदम उठाया बिटिस सरका जो है सडियंत करने का मुकदमा चलाया ठीक है नेक्स्ट है कानपूर सडियंत केस का संबंध है वर्स 1924 सी से तेके हिंसात्मक तरीके से ब्रिटिस सरकार को उखाड फेकने का आरूप लगा कर कानपूर में एक सडियंत के तहट कुछ कमनिस्टों पर मुकदमा चलाया गया जिसे कानपूर सडियंत केस की संग्या दी गई दरसल कानपूर के सामेबादी विचारधारा का नित्र तो कर रहे नेताओं पर यह आरूप लगा रही है बिटिस सरकार की वह सात्मा गद्विदियों के जरिये भारतीय जन्मानस को बिटिस सामराज के खिलाब विद्रों के लिए उकसा करके और उनका समर्थन पा करके बिटि सत्था को चुनोती देना चाहते हैं, बिटिस सरकार के खिलाफ अभियान चलाना चाहते हैं, ऐसा आरोप लगा करके जो है कानपूर सड्यन्द केस नाम से उन पर मुकदमा चलाया गया, इस केस में मानवे इंद्रनाथ रॉय, स्री अमरिट डांगे, स्री पाद अमरिट डांगे, नलिन सड्यन्द केस में भी जो है मन रॉय को टार्गेट किया गया है, और नसर मानवे नाथ रॉय, बलकि अमरिट डांगे, नलिन गुप्त, अवन मुखर जी, मुझफर अहमद, गुलाम हुसेन और सिंगार वेलू चट्यार, यानि उस वक्त के सभी प्रमुख साम्मेवादी न लोगु, नलिन गुप्त, शौकत उस्मानी, रिपाद अमरिट डांगे, और मुझफर अहमद को चार-चार वर्स की सजा सुनाई जा सकी, कोई ठोस आधार नहीं था साम्मेवादियों के खिलाब, कहने सिर्फ इस बात की आशंका विक्त की गई थी, कि साम्मेवादी जो है कानपूर सडेंद केस नाम से मुकदमा चलाया गया, उन पर उन्होंने गिरफतार किया गया, मजबूत आधार नहोने के बावजू सरकार ने अपने प्रयासों से गुलाम हुसेन को जो है अपना सरकारी गवाह बना लिया, और उसकी गवाही को आधार बना करके, चार साम्म अगला केस है आपके सामने, तीन सडेंद्रों का काल हमने कहा था, हम दो देख चुके हैं, एक पेशावर और एक जो है कानपूर, अब आपके सामने मेरट सडेंद्र केस, जिसका संबन्द वर्स 1929 से 1933 के मत्व से है, आईए देखे, कमिनिस्टों के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए, प्रिटिस सरकार ने 20 मार्च 1929 को 33 कमिनिस्टों को गिरफतार कर, उन पर मेरट सडेंद्र केस का मुकदमा चलाया, ठीक है, कमिनिस्ट विचारधारा का तीजी से प्रसार हो रहा था, लोग इस से जुड़ रहे थे, खास करके, जो है, मजदोरवर्ग और क इस तरीके से इस प्रचारधारा के दमन के लिए 33 कमिनिस्टों पर जो है, मेरट सडेंद्र केस चलाया जाएगा, और उनको गिरफतार किया जाएगा, इन 33 कमिनिस्टों में से तीन अंग्रेज थे, एक फिलिप स्प्रेट, वही फिलिप स्प्रेट, जो इंग्लेंड से साम अधि विचारधारों को रूस के प्रभाल से बचाने के उद्दिस से भारत आये थे, ठीक है, दूसरे हैं बेन ब्रैडले और तीसरे हैं लेस्टर हचिंशन, प्याद रखेंगे, कि मेरट सडेंद्र केस के 33 गिरफतार कमिनिस्टों में से जिन पर मुकदमा चला, तीन प्रभरी 1933 को इस मुकदमे का फैसला आया, जिसमें मुझफर एहमद को आजीवन काले पानी की सजा सुना दी गई, और 27 अभ्युक्तों को सस्रम कठोर कारावास की सजा भी सुनाई गई, इस केस में फसे अभ्युक्तों को बचाने के लिए पंडित जवाहरलाल नहरू तथ प्रश्ण बन सकता है कि निमलिखित में से किस केस में जो है सामवादी नितरत्युक को बचाने के लिए पंडित जवाहरलाल नहरू और कैलाशनात कार्जू ने जो है अभ्युक्तों की तरब से पैर भी की तो आपको जवाब होगा मेरे अपसर यंद केस में, ठीक है, आग केंद्रिय विधान सभा में काम रूतो प्रस्ताव पेश किया, कॉंग्रिसी सदस्यों ने स्तामवादियों के विरुद सरकार दोरा लाए गए सारुजनिक सुरच्छा विधेयक जिसे पब्लिक सेफ्टी बिल का नाम दिया गया था, तो केंद्रिय विधान सभा में पारित नहीं होने दिया तो आप देख रहें कि किस तरीके से मोतिलाल नेरु जुनका व्यक्तिकत रुजान सामयवादी या समाधवादी विचारधारा की तरफ नहीं हाला कि पंडित जवालाल नेरु जो है समाधवादी विचारधारा की ओर जुकाओ रखते थे लेकिन मोतिलाल ने देयक को केंद्रे विधान सभा में पारित नहीं होने देंगे। इस केस के अभियुक्तों को मुक्त करने के लिए तुप्रसिद वैग्यानिक आइंस्टीन ने प्रिटेन के ततकालीन प्रधानमंत्री मैक डोनल्ड को पत्र लिखकर गुहार लगाई। तो बहुत ही इंपॉर जुलाई 1934 में अंग्रेश सरकार ने भारतिय सामयबादी दल या कॉम्रिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया या भारती कॉम्रिस्ट पार्टी पर पूर्टा प्रतिबंद लगा दिया और उसे अवायद घोसित कर दिया। इस तरीके से भारत भी तीजी से प्रसार जिस सामयदी ी जाँचपर्ताल करें इनकी वज़े से सामयदी आंदोलन या सामयवादी कार्षैली हमेशा विवातों के कहने में रही क्या कारण था कि भारती आम जन्मानस का जो है सामयबादी जो है भरोसा नहीं जीट सके इस उस कारण की जाँच परताल हम करते हैं देकें अगस्ट 1949 1939 तक भारत के सामयवादी स्टालिन के अधीन रूस की प्रशंसा और हिटलर की निंदा करते थे। और इंग्लेंड युद्ध चाहने वाला सामराजिवादी बन गया। तो इस तरीके से देख रहें कि कितना इनका खुद में ही दुन्द है। यह बात डिसाइडी नहीं कर पा रहें कि इनको अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या रखना है। यह जिस तरीके से सामयवाद रूस में सभी गत्विडियों का संपादन करते हैं। जब तक स्टालिन और हिटलर के बीच में मन मुटाव है, दोनों एक दूसरे के विरोध में हैं, तब तक यह स्टालिन की प्रशंसा करते हैं, उसकी कारसेलियों की प्रसंसा करते हैं, रूस में उसके द्वारा समासुधार के कारियों को जो है सराकों पर रखते हैं और स्टालिन के समय में सर्वहारावर के कल्यान को जो है आदर्श के तोर पर देखते हैं लेकिन जैसे ही और दूसी तरफ हिटलर की निंदा करते हैं लेकिन जैसे ही हिटलर और जो है स्टालिन साथ आ जाते हैं बिटेन के विरुद शांतिदूद मानने में इनको कोई गुरेश नहीं होगा यानि बेशन में की हद तक जाकर के ये जो है रूस से प्रेरित हैं और रूस के निर्देशों पर भारत में अपनी गत्विधियों का संपाधन कर रहे हैं तो ये पहला जो है एक पहला और अंतिम एहम कारण है जिसकी वज़े से भारतिय जन्मानस का वरोसा जितने में भारतिय सामयबादी सभल नहीं हो पाएंगे 22 जो 1941 को हिटलर ने जब रूस पर आक्रमण किया तथा अंग्रेज और रूस मिलकर उसका प्रतिरोध करने लगे तो भारतिय सामयबादियों का रुख बदल गया जिया हिटलर हिटलर ने जब रूस पर दोबारा आक्रमण कर धिया पहले वो हिटलर का विरोध करते थे फिर हिटलर और स्टॉलिन के बीच में एक दुसरे पर आक्रमण ना करने की संद्धी हुई तो हिटलर कोनों ने हीरो बना दिया और फिर आगे चल करके जब हिटलर रूस पर अकमण कर देगा तो अंग्रेज और रूस एक टीम में आ जाएंगे ऐसी इस्तिती में जो है वो भारत में अंग्रेजों का जो है विरोध करना उनके खिलाफ आंद पर किसको लेकर बढ़ रहा है अंग्रेजों को बिट्षर्स को वो भारत में जो है उपने बेसिक सत्ता के रूप में शासन स्थापित करते हैं ठीक है सामराजवादी युद्ध जनता का युद्ध कहलाने लगा ठीक है तो अभी तक जो सामराजवादी युद्ध था जो जिसकी आलोषणा किया करते थे भारतीय सामरादी की बिटेन जो है अपने सामराज के विस्तार के लिए अनदेशों पर आकमड कर रहा है अब उसी युद्ध को वो क्या कहेंगे जनता का युद्ध कहेंगे तो यह कारण है जिसके चलते सामवादियों ने भारत सरकार के य प्रिट्शर्स ने अवैधिता हटा कर उसे कानूनी मानिता भी प्रदान कर दी जब रूस और ब्रिटेन एक दूसरे के साथ आ जाएंगे तो ब्रिटेन की सभी गत्विधियों का समर्तन भारतिय सामेवादी दल करने लगेगा ऐसी इस्तिती में सामेवादी दल पर से जो है अंग्रेज़ों के द्वारा पतिबंध हटा लिये जाएंगे जो उसे जो है अब इलीगल संस्था घोसित कर दिया गया था वो भी उसे फिर से कानूनी मानिता प्रदान कर दी जाएगी सामेवादियों ने सिफारिश भी की कि क्रिप्स के प्रस्ताओं को स्विकार कर लिया जाए और कॉंग्रेस के भारत छोड़ों प्रस्ताओं पास होने और नेताओं के कैद किये जाने के बाद सामेवादियों ने अंग्रेजी सरकार की सहायता के लिए प्रैत्न भी की तो इस तरीके से आप देखिए कि जब 1942 में क्रिप्स आते हैं स्टैफोर्ड क्रिप्स जो भारत में समयधानी गतिरोत को दूर करने की दिशा में सुझाव देने आए हैं कि उन्होंने कहा कि दुती विश्युत के उपरांत भारत में समयधान सभा का गठन किया जाएगा ठीक है साथी ये भी कह डाला उन्होंने कि भारतिय समयधान सभा निर्वाची सदस्यों द्वारा गठित होगी ठीक है ये पोस्डेटेट चेक अपाउन अ क्रैशिंग बैंक है यानि टूटती वी बैंक के नाम जारी किया गया चेक है उसका समर्थन कौन करेंगी सामयधी क्यों क्योंकि उनके आका रूस और प्रिटेन अब एक उसरे के जो है साथ मित्रवत संबंद रखने लगें ठीक है यही नहीं बलकि जब 1942 में कॉंग्रेस भारत छोड़ो प्रस्ताव पारिद करें तो ऐसे में अंग्रेजी सरकार के समर्थन में कौन खड़ा होगा तो यही सामयधी दल अंग्रेजी सरकार का समर्थन कर रहा हो जो हमने देखा उनकी कारशयली कारशयली में हमने इस पस्टता यह देखा कि उनकी डूएल परसनाल्टी जो है बाधक बन रही है वो कभी इस तरफ तो कभी उस तरफ किसी एक विचारधारा पर कायम नहीं रह पा रहे है जिससे उन्होंने भारती आम जन्मानस का भरोसा वो नहीं जीत सके ठीक है इसके अलामा साम्मेवादियों की बहुराश्टवादी नीत भी जो है वो आलोशना के गेरे में आती है क्यों क्योंकि भारत में शक्ती हस्तांतरण हे दू होने वाली बाचीत के दौरान साम्मेवादियों ने बहुराश्टवादी नीत का पालन किया था क्या है ये बहुराष्टवादी नीत इनका कहना था कि भारत की प्रतेग भासाई इकाई को हक है कि वह भारत से अलग होकर अपना एक स्वतंत राज जिपनाए ठीक है तो अगर सामेवादियों कई चली होती तो भारत आज चुकड़े चुकड़े में विभक्त भारत के तौर पर होता यानि जो है उस वक्त भासाई आधार पर अगर इकाईू का पुनरगठन किया जाता और उन्हें स्वायत रास्ट बनने का उसर दिया जाता तो भारत का नक्षा ही जो है कुछ और होता है जिस समय प्रतेग भारतिये का मुख लक्ष अंग्रेजी सामराज जिवाद से किसी भी कीमत पर मुक्ति प्राप्त करना था उसी समय भारतिये सामयवादी दल विदेशी निर्देशन पर भारत को सत्रा प्रथक प्रभुसक्ता पूर्ण राज्यों में विभक्त कर देना चाहता था ठीक है परदाम सुरूप यह दल जनता की द्रिष्ट में एक संदि विधियां किस तरीके से आगे बढ़ती हैं इसकी शुरुवात कैसे होती हैं इस तरीके से कॉमिण्टर्न के प्रभाव में कॉमिण्टर्ण के निर्देशों पर परामल करते उए भारत की कमिनिष्ट पार्टी का गठन किया जाता है मैं रोई के जरिये फृए आगे चलकर के भारती Communist Party का concept आता है जिसके इस्थापना 1924 में की जाती है कानपूर में सक्तेबग के द्वारा लेकिन बहुत जल्द भारती Communist Party जो भारती आम जन्मानस का नित्रत तो कर रही थी जिसने इस बात का दावा किया था कि वो Communist International से किसी अस्तर पर संबंधित नहीं है उसको भी उ मॉमेंटन उस पर हाभी हो जाएगे एक बार इसका फिर से पुनर गठन हो गगा पुनर के बाद वंबदी को इसका केंद्र बनाया जाएगा और फिर से भारत में सामयवादी जाडविशों की सरकार के नेत्रति के निर्देश पर आगे बढ़ने लगे उनके निर्देशों उनका विरोध नहीं करते दिखेंगे और जब अंगरेजों से उनका विरोध है तब अपने विश्टिक सत्त है पुराई यह उनको नजर आएंगी और उनके विरोध में आवास बलंद करेंगे इसलिए आम जन्मानस इसका इन पर भरोसा कायम नहीं हो सका और इनकी परणिती जो है सुमें तिद्ध हो गई ठीक है तो दिस इस यूर अनगेट भी सब्सक्राइब नाओ टैंक यू सो मच आज के लिए सिर्फ इतना ही फिलाल मुझे इसाज़त दीजिए फिर हाजिर होंगे हम कल किसी नए टॉप यूज करते ही आप 10% छूट के हगदार हो जाते हैं और यह 10% छूट आप यूज करके जो है सब्सक्रिप्शन ले सकेंगे ठीक है सो यूज माई रेफरल कोड एंड गेट डिसकाउंट थैंक यू सो मच आल दबैग